हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज होने वाली है हमारी जो संपूर्ण सीरीज चलने वाली है उसकी आज आपकी पहली क्लास, यानी जो आपकी संपूर्ण Pedagogy के नाम से आपको दिखने वाली है। देखिए जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं उनकी संपूर्ण नाम से एक एक आपके सामने क्लास आती जाएगी। आप लोग देखोगे जो संपूर्ण के नाम से जो आपके सामने क्लास आ रही है, कितने सारे कंसेप्ट वहां से आपके क्लियर होंगे और एक एक क्लास से आपके एग्जाम में कई कई क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अगर आप लोग पहले से तैयारी करते आ रहे हो तो आपको बहुत हद तक आ, मतलब जो क्वेश्चन की जो क्वांटिटी है वो काफी अच्छी खासी आपको अपने पेपर में देखने को मिलेगी। आज आपके सामने पहली संपूर्ण वाली क्लास आ गई है। उसके बाद जो अगली संपूर्ण वाली क्लास मैं लूंगा वो मैं लूंगा आपके लिए हिंदी की लूंगा, और उसके अंदर मैं कोई आसान चीज नहीं कराऊंगा, जितनी भी चीजें रहेगी मॉडरेट टू आपकी हाई रहेगी, ठीक है। आज जो आपकी ये वाली संपूर्ण जो क्लास है Pedagogy वाली, इसके अंदर जितने मैंने क्वेश्चन लिए हुए यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। बस आप लोग जो जो चीज आपको बता रहा हूं उसका इंप्लीमेंटेशन कर लेना। आज की संपूर्ण वाली क्लास सबसे आसान आप लोगों के लिए लगने वाली है। क्वेश्चन का लेवल भी इसके अंदर आपका ज्यादा हार्ड लेवल नहीं है, क्योंकि ये वाली जो Pedagogy के नाम से क्लास होती है इसके अंदर सिर्फ हमें टीचर और स्टूडेंट का जो रिलेशन होता है वो देखना पड़ता है। बाकी जो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो Pedagogy होती है जो आपकी एनसीईआरटी पर आधारित होती है वो मैं इसके बाद आपके सामने क्लास आती जाएगी मेरे यूट्यूब चैनल पर, तो आप लोग उसको यहाँ पर देखते रहना, ठीक है। और जो बच्चे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि डेली मेरे यूट्यूब चैनल पर आठ बजे क्लास स्टार्ट होती है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसके बाद आपकी और संपूर्ण क्लास आने वाली है, ठीक है। और उसके बाद सात तारीख को हमारी मैराथन क्लास होगी, जो सीडीपी की मैराथन क्लास होगी, चाहे जिसके अंदर कोई टॉपिक बच गया हो, छूट गया हो, नए टॉपिक हो, वो सब इस मैराथन क्लास के अंदर मैं कंप्लीट करा दूंगा, जो आपकी सात जनवरी को मैं लेने वाला हूं आठ बजे आपकी, ठीक है। तो चलिए भाई इसकी शुरुआत कर लेते हैं। कुछ बच्चे अगर कोर्स लेना चाहते हो तो SACHIN ACADEMY official application के ऊपर कोर्स मिल जाएगा। जैसे उनको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की जरूरत होती है, नोट्स की जरूरत होती है, मॉक टेस्ट की जरूरत होती है और अलग अलग सब्जेक्ट उनको पढ़ने होते हैं, तो आप लोग मेरे बैच से पढ़ सकते हो। अभी भी आप लोग अपनी तैयारी कर सकते हो, ठीक है, अगर आप लोगों ने अच्छे तरीके से यहाँ पर पढ़ा तो, ठीक है। चलिए भाई शुरुआत कर लेते हैं और कुछ जरूरी बातों के ऊपर मैं आपसे डिस्कशन कर लेता हूं, उसके बाद आपकी यहाँ पर क्लास को मैं शुरुआत कर लेता हूं, ठीक है। गुड इवनिंग भाई, मैं ठीक हूं, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। तो चलिए, जो रिलेशन आपका और हमारा बना हुआ है वही रिलेशन आज की मैराथन क्लास के अंदर हमको यहाँ पर रखना है। मैराथन क्लास मैंने कहा सिर्फ आपके टीचर और स्टूडेंट के रिलेशन के ऊपर आज आपकी मैराथन क्लास बनी हुई है, यानी बच्चों पर आधारित आपकी मैराथन क्लास बनी हुई है, जिसका जो आधार है, जो बेस है आपका एनसीएफ है। हालांकि यहाँ पर एनसीएफ 2005 लिखा हुआ है, जो आपका नए वाला एनसीएफ भी आया है 2022 के अंदर, जो आपका ड्राफ्ट आया है, ठीक है, वो किस आधार पर दिया गया है वो मैं अपने अनुभव के आधार पर आपको बताऊंगा, क्योंकि एग्जाम में जो आपका आना है वो एनसीएफ 2005 आना है। बट अगर हमें Pedagogy सोल्व करनी है तो एक टीचर के अनुभव के आधार पर आपको सोल्व करनी है। जो अनुभव का आधार एनसीएफ 2005 नहीं 2022 वाला भी हमारा रहेगा और 5 वाला भी रहेगा। उसके अलावा दूसरे अनुभव का आधार रहेगा आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020।
हमें 68, 86 और जो अमेंडमेंट हुआ था 92 के अंदर उनसे मतलब नहीं है। जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 वाली नहीं आई है उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे कि वहां पर किस प्रकार से बच्चों को शिक्षण देने की बात यहां पर कही गई है। और उसके अलावा कुछ मेरे टैग वर्ड्स होते हैं जिसको आप लोग जानते होंगे पॉजिटिव और नेगेटिव के नाम से, ठीक है, जो आपको क्वेश्चन को समझने में, पहचान करने में बहुत हेल्प आपकी करते हैं, जिसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है। मैंने एनईपी 2020 के ऊपर भी पूरी वीडियो बनाई हुई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो जाकर देख लेना, यूट्यूब पर सर्च मार लिया करो। ये भी मैंने बनाई हुई है टैग वर्ड्स के नाम से। हालांकि इनसे 2005 भी हर सीटेट के अंदर मैं आपको अच्छी तरीके से पढ़ा चुका हूं, अगर आप लोग कहोगे तो इस बार भी मैं आपके लिए पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो ये तीन चीजें होने वाली है जिसके आधार पर आज ये संपूर्ण Pedagogy वाली हमारी ये क्लास होने वाली है। तो चलिए भाई इसके यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं। और भाई वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर कर देना, क्योंकि ये लास्ट के वो दिन बचे हैं जिसमें बच्चा लास्ट के दिनों में भी पढ़कर बहुत अच्छे नंबर लेकर आ जाता है, ठीक है, ताकि उनका भी भला कुछ यहाँ पर हो जाए। चलिए भाई एक एक करके हम लोग देखते हैं क्या क्या बातें आज की वीडियो के अंदर आने वाली है। पहले आज की वीडियो से पहले जो संपूर्ण Pedagogy की वाली वीडियो है उससे पहले कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है। अगर आपने इन बातों का ध्यान रखा तो आप लोग किसी भी एग्जाम में, मैं सिर्फ आपके सीटेट की बात नहीं कर रहा, जिस एग्जाम में आपकी पेडागोजिकल क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वहां पर आप लोग किसी भी आंसर को, मतलब क्वेश्चन को गलत नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो देखिए आपको हमेशा जो सेंटर में मानना है, बच्चों को सेंटर में मानना है। किसको मानना है? जो बच्चा रहेगा, बच्चा हमेशा आपका सेंटर में यानी कि आपका केंद्र में रहेगा। और सबसे बड़ी जो सुप्रीम पावर यहां पर लिखा हुआ है, यानी एक इसको उपाधि दी जाती है बच्चों को कि भगवान, बच्चों को भगवान की तरह मानना है, ठीक है। अब कोई अपने भगवान के खिलाफ तो कुछ बोल नहीं सकता, भगवान की इग्नोर नहीं कर सकता या भगवान से जुड़ी किसी चीज को कम नहीं आंक सकता। उसी प्रकार की उपाधि उपाधि आपके पेडागोजिकल अप्रोच के जो क्वेश्चन आती है उनके अंदर आपको यूज करनी है। और यह मानना है कि जो बच्चा है ये हमारा बच्चा है, ये मेरा मेरी स्टाइल है पढ़ाने की। आप लोग हमेशा ये मानना कि जो बच्चे से संबंधित क्वेश्चन आ रहा है वो मेरा खुद का बच्चा है, ठीक है। हालांकि मेरा बच्चा नहीं है अभी तक कोई भी, आप लोग भी मेरे बच्चे हो, लेकिन क्वेश्चन के अंदर जो भी आपके सामने है उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि ये बच्चा मेरा बच्चा है और मेरे बच्चे से कभी गलती नहीं हो सकती। अगर मेरा बच्चा फेल होगा तो फेल होने के लिए जिम्मेदार टीचर है, प्रिंसिपल है, स्कूल है या फिर आपकी पूरी शिक्षण व्यवस्था है। मेरा बच्चा फेल नहीं हो सकता। मेरे बच्चे का अगर कोई अनुभव है, मेरे बच्चे के लिए अगर कोई सोच रहा है, चिंतन कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, वो ठीक है। मेरे बच्चों को कोई पनिशमेंट नहीं कर सकता, दुनिया के अंदर कोई ऐसी ताकत नहीं जो मेरे बच्चों को सजा दे दे, ठीक है। तो जितनी भी चीजें माननी है बच्चों को अपना बच्चा समझकर करना, आज की संपूर्ण Pedagogy के अंदर भी यही मानकर करना है और आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए इन सभी के ऊपर एक एक करके हम लोग बात करते हैं और आपके सामने एक एक करके यहां पर मैं क्वेश्चन को सोल्व करता जाता हूं। और ध्यान रखना, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद सिर्फ आंसर मत दिया करो, पूरे क्वेश्चन को अच्छी तरीके से उधेड़ दिया करो कि भाई क्या कह रहा है, कौन कौन से ऑप्शन के अंदर नेगेटिव बात है, कौन से ऑप्शन के अंदर आपकी पॉजिटिव बात कही गई है। तो इन सभी के माध्यम से आज हम अपनी ये संपूर्ण Pedagogy जो हमारी टीचर और स्टूडेंट के रिलेशन के ऊपर होने वाली है, इसको यहां पर स्टार्ट करने वाला है, ठीक है। चलो भाई, अभी तो शादी भी नहीं हुई। हाँ भाई <laughs> आ जाओ। अरे भाई आप लोग भी तो हो। <laughs> ये भी तो हो, आप लोग भी तो अपने बच्चे हो, चाहे उम्र में मेरे से बड़े हो छोटे हो, ठीक है, टीचर स्टूडेंट का रिलेशन तो है और वही रिलेशन आज की वीडियो के अंदर देखना है, ठीक है। अब देखो, अगर जिस भी क्वेश्चन में एग्जामिनर बच्चे के खिलाफ कुछ बोल जाए तो उस ऑप्शन को हमें गलत काट देना है कि इसकी कैसे हिम्मत होगी हमारे बच्चे के खिलाफ बोली गया। जैसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। अभी करते हैं, यहां पर अभिकथन यानी कि अजर्शन आपको दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है भाई, बोल देता रहे इनको साथ के साथ। अजर्शन आपको दिया हुआ है कि शिक्षार्थियों के बीच समालोचनात्मक चिंतन को सुगम बनाने के लिए शिक्षकों को उन्हें विविध परिस्थितियों और विभिन्न दृष्टिकोण से अवगत कराना चाहिए। देखिए यहां पर हमारे बच्चे की बात हो रही है, तो हमारे बच्चों की अगर सोच की बात होती है तो हमारे बच्चों की सोच के लिए जो यूज करा जाता है वो आज की डेट के अंदर सबसे बेस्ट तरीका होता है क्रिटिकल थिंकिंग का। कौन सा मेथड होता है? आपके क्रिटिकल थिंकिंग का मेथड होता है, जहां पर हमारा बच्चा, ठीक है, अब मैं सारी वीडियो के अंदर आज अपना बच्चा अपना बच्चा कहूंगा, जहां पर हमारा बच्चा खुद अपना तर्क वितर्क करके किसी बात का डिसीजन लेता है, ये बात सही है, वाली बात गलत है, ठीक है। अगर आप बच्चे से कोई भी बात कहेंगे कि बेटा ये चीज ऐसे कर लो, तो बच्चा वहां पर तर्क वितर्क करेगा, क्यों कर ले इसे, क्या ये सही है, क्या चीज गलत है। तो जहां पर बच्चा चीजों का विश्लेषण करता है उसके बाद एक डिसीजन लेता है, वो आपकी क्रिटिकल थिंकिंग होती है। शिक्षा नीति 2020 ने इसको ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा देने की बात करी है। और यहां पर जो टीचर का दायित्व होता है, वो टीचर का दायित्व होता है कि इस क्रिटिकल थिंकिंग को सुगम बनाने के लिए उन्हें अलग-अलग प्रकार की परिस्थितियां दे सके, ताकि बच्चा और ज्यादा तर्क वितर्क यहां पर कर सके और अलग-अलग दृष्टिकोण से अवगत करा सके, ठीक है, कि बेटा आप जो ये सोच रहे हो इससे जुड़ा एक कंसेप्ट ये भी है, तो ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आप लोग बताइए। दूसरा इसमें कारण दिया है, रीजन दिया है, जब विद्यार्थी विविध मतभेदों के बीच बातचीत में एंगेज होते हैं, जैसे आप लोग अलग-अलग विविधताओं से भरे रहते हो, आपस में एंगेज करते हो, और रीमा जी आज कौन सी क्लास है सचिन सर की, उधर से रीमा बोलती है आज संपूर्ण Pedagogy की क्लास है, अच्छा रीमा जी ठीक है, अगर आपको नोट्स चाहिए तो मुझे बता देना, मैं दे दूंगा आपको, चाहे सचिन सर मुझे बाद में तोड़े, ठीक है। तो इस प्रकार से आपस में आप एंगेज रहते हो अलग-अलग मतभेद होने के बावजूद, तो वे समालोचनात्मक और रचनात्मक रूप से सोचने की अपनी क्षमताओं को सीखते और समृद्ध करते हैं। तो आप लोग यार क्रिटिकल थिंकिंग से सोचते हो, रीमा जी सोचेगी यार सचिन सर के तो नोट्स एप्लीकेशन के ऊपर है, यहां से कहां पर मिल रहे, अच्छा यानी ये कभी मुझे फेक ना दे दे, परेशान ना करे, तो क्रिटिकल थिंकिंग का यूज करके उसने कहा कि नहीं तुम दूर रहो, तुम मेरे भाई हो, <laughs> ठीक है। तो इस प्रकार की क्षमता को सीखते और समृद्ध करते हैं। तो क्या एज ए टीचर ये इस चीज का इंप्लीमेंटेशन आपको करना है? जी हाँ, एज ए टीचर आपको बच्चों की क्रिटिकल थिंकिंग को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना है और उनके बीच में जो व्यक्तिगत विभिन्नताएं रहती है उसको आपको समृद्ध करना है, उसको कभी भी प्रॉब्लम नहीं मानना है, ठीक है। बात समझ गए? तो क्या हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या करता है, तो आंसर इसका सेकंड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। बीबी के साथ आप लोग जा रहे हो, बिल्कुल ठीक क्वेश्चन की बीबी के साथ जा रही हो। आगे देखते हैं, अगला आपके सामने दिया हुआ है, ये दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा अधिगम यानी कि जो लर्निंग होती है उसमें बाधा उत्पन्न होती है। बताओ बच, हमारे बच्चे की जो लर्निंग होती है उसमें कौन प्रॉब्लम डालेगा? पहले पढ़ाए गए विषय से ज्ञान को संबंध करना। देखो जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो पढ़ाने से पहले बच्चे की जो प्रीवियस नॉलेज है उसको हम क्लासरूम के अंदर लेकर आते हैं। मैं जैसे मैंने कहा भाई आज मैं आपको संपूर्ण Pedagogy पढ़ाऊंगा, तो इस संपूर्ण Pedagogy का आधार एनसीएफ 2005 एनईपी 2020 होने वाला है। तो थोड़ा बहुत आपको पता है कुछ ना कुछ एनसीएफ 2005 और 2020 के बारे में, थोड़ा बहुत नहीं बहुत ज्यादा आपको पता है, गधो बोल दिया करो इसके अंदर। तो मैं आपके प्रीवियस नॉलेज को पहले अपनी क्लासरूम के अंदर लेकर आया और उसके बाद संपूर्ण Pedagogy वाली क्लास आपको स्टार्ट करी। तो भाई इससे तो कोई उत्पन्न नहीं होती, ये तो आपको हेल्प करता है। विद्यालय संस्कृति से विमुखता का भाव, देखो यार जो स्कूल का जो कल्चर होता है ना उससे आपको अलग नहीं रहना, ठीक है। उसका जो स्कूल का कल्चर है, हर स्कूल का अपना अलग अलग कल्चर है। जैसा आप लोग केवी कल्चर देखते होंगे, केवी के अंदर अपना अलग कल्चर है, स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल के अंदर अपना अलग कल्चर होता है, ठीक है। तो उससे आपको अलग नहीं रहना, ये विमुखता का भाव नहीं रखना। बहुसंवेदी उपागम का क्रियान्वयन करना, यानी अलग अलग प्रकार की मल्टी सेंसरी अप्रोच का यूज करना और उसका इंप्लीमेंटेशन करना, ताकि बच्चों को नई नई माध्यम से हम ये लोग यहां पर सिखा सके, बच्चा अधिगम यहां पर कर सके। रचनावाद पर आधारित शिक्षण शास्त्रीय प्रविधि अपनाना बिल्कुल ठीक बात है। एनसीएफ 2005 हो, चाहे आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 हो, चाहे आपका नए वाला एनसीएफ हो, वो बात करता है रचनावाद के ऊपर, जहां पर जो बच्चा होता है, बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण खुद करता है। क्या काम करता है बच्चा? अपने ज्ञान का निर्माण खुद करता है, एक्टिव होकर करता है। क्या काम करता है? एक्टिव होकर, यानी कि सक्रिय होकर करता है। इसी कंस्ट्रक्टिविज्म पर, इसी रचनावाद पर आपका आधारित है ये जो आपका एनसीएफ 2005 है, इसी पर आधारित है। तो इस प्रकार की हमें Pedagogy चीजों का, यानी पेडागोजिकल अपनी प्रविधियों का आधारित जो आपका रचनावाद है, ये आपको बाधा नहीं डालेगा, हेल्प करेगा। बाधा क्या डालेगा? सेकंड बाधा डालेगा, बी भी बाधा डालेगा कि जो स्कूल का जो कल्चर है उससे हमें बच्चे को अलग नहीं करना। तो आंसर यहां पर आपका सेकंड आंसर यानी बी आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके सामने अगले क्वेश्चन की ओर, ये रहा स्क्रीन पर। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि प्रबल रूप से डैश शिक्षा शास्त्र विद्यार्थियों द्वारा ज्ञान के डैश में सहायक होता है। अब आपको बताना है कि क्या रहता है, प्रबल रूप से कैसा शिक्षा शास्त्र आपको अपनाना चाहिए, कैसे कैसी Pedagogy आपको अपनानी चाहिए, क्या वो बाल केंद्रित होनी चाहिए, क्या वो अध्यापक केंद्रित होनी चाहिए, या वो बाल केंद्रित, ये दोनों इसमें ही दिए हुए। आपको ध्यान रखना है जब भी आपके रचनावाद की बात आती है, जहां पर बच्चा ज्ञान का निर्माण खुद करता है, तो सेंटर में जो रहता है वो सेंटर में रहता है बच्चा, जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया। तो आप कभी भी अध्यापक केंद्रित नहीं कर सकते, आपको हमेशा रखनी है बाल केंद्रित रखनी है। क्या रखनी है? बाल केंद्रित रखनी है। लेकिन यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पर आपका बाल केंद्रित हो जाएगा। तो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र विद्यार्थियों द्वारा ज्ञान के डैश में सहायक है। क्या ज्ञान के यहां पर इसको केवल पुनरुत्पादन की बात हो रही है, यानी इसको रिप्रोडक्शन की बात हो रही है, रटने की बात हो रही है, समझ, समझने की जगह नहीं, यहां पर उसके सर्जन की बात हो रही है, कंस्ट्रक्शन की बात हो रही है। तो चाइल्ड सेंट्रिक और आपका कंस्ट्रक्शन आंसर है यहां पर आपका पहला सही हो जाएगा। ठीक है, हम लोग पहुंच गए तीस पर। आज का हमारा टारगेट रहेगा, आज की ये जो संपूर्ण Pedagogy वाली क्लास है, आज हम इसको चालीस हजार प्लस पर लेकर जाए। ठीक है, तो चलिए भाई लेकर जाते हैं, एप्लीकेशन वालों को भी डलवा दियो। ठीक है, डलवा दिया लिंक उनको। चलिए अगला देखते हैं, आपके सामने ये रहा अभिकथन, यहां पर आपके सामने दिया हुआ है क्या कि विद्यालय आने से पूर्व जो छोटे बच्चों में अपने परिवेश की समझ बनाने की सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं। देखिए ये चीज आपको ध्यान रखनी है। जैसे पहले आपका व्यवहारवाद था, उसके अंदर कहा जाता था कि बच्चा जो होता है ना खाली बर्तन के समान होता था। क्या बोलते थे? वो बच्चा होता था, बच्चे बच्चे को बोलते थे बच्चा खाली बर्तन के समान है, या बच्चे को बोलते थे ब्लैंक पेपर है, यानी बच्चे कोरे कागज के समान है। जैसे जैसे टीचर अपना ज्ञान इसके अंदर डालता रहता है, बर्तन के अंदर बर्तन भरता जाता है, या जो आपका जो ब्लैंक पेपर है ये आपका भरता जाता है। तो यहां पर जो सेंटर में था, यहां पर सेंटर में टीचर था और यहां पर बच्चा उस पर आधारित था। लेकिन जब आपका ये रचनावाद है, रचनावाद के अंदर कहा गया कि बच्चा कोई ब्लैंक पेपर नहीं है, खाली बर्तन के समान नहीं है। जब बच्चा पहली बार स्कूल के अंदर आता है तो बच्चा स्कूल के अंदर जब पहली बार आता है तो अपनी मातृभाषा लेकर बच्चा आता है। क्या लेकर आता है बच्चा? अपनी मातृभाषा यानी मदर टंग लेकर आता है। जब बच्चा स्कूल में पहली बार आएगा तो बच्चा अपने साथ में अपने अनुभव लेकर आएगा, चाहे वो उसके छोटे अनुभव हो, ठीक है, चाहे उसके छोटे अनुभव हो या उसके अलग अलग प्रकार की भ्रांतियां हो, तो उनको लेकर बच्चा स्कूल के अंदर आता है। बच्चा जब स्कूल में आता है तो अपना जीवन के प्रति जो उसने दृष्टिकोण बनाए रहते हैं, अपने स्कूल के बारे में, घर वालों के बारे में, उनको लेकर बच्चा आता है। तो हम कैसे कह सकते हैं कि बच्चा एक ब्लैंक पेपर है, बच्चा खाली बर्तन के समान है, कोई खाली समा, समान नहीं है बच्चा यहाँ पर, ठीक है। तो जब स्कूल आने से पहले छोटे बच्चों में अपने परिवेश की समझ बनाने के लिए सहज सिद्धांत मौजूद होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। बच्चा अपनी पूंजी से लैस होकर आता है। क्या आता है? बच्चा अपनी पूंजी से लैस होकर आता है। और कौन सी पूंजी है? ये उसकी पूंजी है कुछ जो मैंने यहां पर सामने स्क्रीन पर लिखी हुई है। अब इसमें तर्क ये दिया है कि इस प्रकार की समझ पूरी तरीके से अतार्किक है। देखिए अतार्किक नहीं होती है और इसकी अनदेखी करनी चाहिए। ये कह रहा है कि हमारा बच्चे जो इस प्रकार से कर रहा है वो अतार्किक है और हमारे बच्चों को इग्नोर कर दो। देखो क्या कह रहा है, हम अपने बच्चों को इग्नोर कर देंगे, हम कुछ इसे ही इग्नोर कर देंगे तर्क को। तो हमें बच्चों का जो ये जितनी भी चीजें है वो ये जब स्कूल के अंदर लेकर आ रहा है तो अतार्किक नहीं है, तार्किक है। तभी तो बच्चा ये काम कर रहा है, अपने अनुभव लेकर आ रहा है, जीवन के प्रति दृष्टिकोण देख रहा है, और इसको इग्नोर अनदेखी हमको नहीं करनी चाहिए। तो एक ठीक है लेकिन आर गलत है, तो आंसर यहां पर आपका थर्ड सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? थर्ड के साथ यहां पर जा रहे हो, बिल्कुल ठीक यहां पर आप लोग दे रहे हो, ठीक है। चलिए भाई अगला देखते हैं, अगला आपके सामने क्या दिया हुआ है, जरा उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। अगला आपके सामने फिर अगेन दिया हुआ है अभिकथन यानी कि अजर्शन आपके सामने दिया हुआ है। विद्यालय को अधिगम के संवेगात्मक पहलू को अनदेखा कर देना चाहिए, यानी बच्चों के जो इमोशनल साइड होती है उसको अनदेखा करना चाहिए। स्कूल वाले मान लीजिए घर के अंदर किसी बच्चे को कोई दिक्कत हो गई, परेशानी हो गई, कोई हादसा हो गया, या बच्चा गरीब घर से बच्चा आ रहा है, ठीक है, पैसों की समस्या उसके साथ है, तो स्कूल वालों को क्या बता हुआ है कि उसको इग्नोर करना चाहिए। भाई तेरे घर के अंदर दिक्कत है, हम क्या कर सकते हैं, हमारे स्कूल में टाइम से आओ, टाइम से ड्रेस पहन कर आओ। जैसा आपने देखा होगा कुछ वीडियो देखते होंगे, कुछ गरीब बच्चे होते हैं, तो गरीब बच्चों के पास पैसे नहीं है, बेचारे फटी हुई ड्रेस में आ जाते हैं, तो वहां पर टीचर उनको पनिशमेंट देता है, स्कूल से निकाल देता है। तो वहां पर ऐसे इमोशनल साइड को उसको आप इग्नोर करोगे, इसकी ठीक है, आगे जो भी कुछ आप लोग डेड डैश लगाओ, हमारे बच्चों के इमोशनल साइड को इग्नोर करेगा, इतनी हिम्मत स्कूल वाले की, तो हम इसको इग्नोर कर देंगे, हम इसको संवेगात्मक पहलू को अनदेखा नहीं कर सकते, हमारे बच्चे के इमोशनल साइड को अनदेखा करने की बात कह रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं, तर्क इसमें दिया है कि जो संवेग और संज्ञान होते हैं वो एक दूसरे से संबंधित नहीं होते। गलत, आपके सीटेट के सिलेबस में दिया हुआ है इमोशन और आपके कोग्निशन के बारे में, तो आपको ध्यान रखना है कि जो आपका इमोशन और जो कोग्निशन होता है वो एक दूसरे से संबंधित होते हैं। कोग्निशन के माध्यम से क्या काम करते हो आप, चीजों को जानते हो, ठीक है, अपना कोग्निटिव डेवलपमेंट जो आप करते हो, ठीक है, उसके अंदर आपका कोग्निशन आता है जिसके बारे में चीजें जानते हो। तो जब तक आपको पता नहीं रहेगा कि किस इमोशन का मुझे कहां पर यूज करना है, तो आपके वो इमोशन किसी काम के नहीं है। पता चला भाई आपके स्कूल में टीचर जो है उनके इमोशनल को इस प्रकार से इग्नोर कर रहा है, तो बच्चे ने क्या काम करा, फटी ड्रेस के अंदर आ गया और वहां पर हंस हंस के बात कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर सही इमोशन को उसने नहीं दिखाया। टीचर वाला कहे, स्कूल कहेंगे एक तो तुम पहले से गरीब हो और इस प्रकार से मेरा मजाक उड़ा रहे हो, तो वहां पर उसको कैसा इमोशन दिखाना चाहिए बच्चों को, दुखी वाला, कि भाई मेरे कपड़े मतलब फटे हुए, मेरे घर वालों ने ऐसे नहीं करा, तो इस प्रकार से आप मुझे कुछ मत कहिए। तो यहां पर जो आपको समझना है इमोशन और जो कोग्निशन होते हैं वो रिलेटेड होते हैं। इसने लिखा है आर नॉट रिलेटेड, तो आंसर क्या हो जाएगा इसके अंदर, आंसर आपका फोर्थ डीडी आंसर आपका सही हो जाएगा कि ए और आर दोनों ही भाई आपके गलत है। हमारे बच्चे के इमोशनल साइड को इग्नोर करेगा, हमने तुझे कर दिया, और ये दोनों एक होते हैं, एक दूसरे से संबंधित होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, ना कि अलग अलग होते हैं। तो इस बार आप दीदी के साथ गए, बिल्कुल ठीक गए। अगला आपके सामने दिया हुआ है, एक कंसेप्ट को पढ़ाने के लिए एक टीचर को निम्नलिखित में से किसके प्रयोग से बचना चाहिए। कोई भी कंसेप्ट टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है, किससे बचना चाहिए? उस कंसेप्ट से संबंधित उदाहरण, एग्जाम्पल। यार अगर एग्जाम्पल नहीं देंगे तो फिर बात कैसे बनेगी? देखो मैं कितने सारे एग्जाम्पल आपको देता हूं, कितने खतरनाक खतरनाक देता हूं, ठीक है। उसका अलावा उसके अलावा उस कंसेप्ट के लिए आज सतत उदाहरण देने चाहिए, ये आप लोग मुझे बताओगे। कंसेप्ट संबंधित गैर उदाहरण यानी कि जो आपके नॉन एग्जाम्पलर्स होते हैं वो करनी चाहिए। देखो एक टीचर को उदाहरण के साथ साथ में गैर उदाहरण भी बच्चों को यहां पर देने चाहिए। कोई चीज बच्चों को आप डायरेक्ट किसी एग्जाम्पल के माध्यम से समझा सकते हो, लेकिन बच्चों को किसी कंसेप्ट के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, उस कंसेप्ट को अगर डिफाइन करना है तो डिफाइन करने के लिए जिस भी चीजों को आप यूज कर रहे हो, गुणों का यूज कर रहे हो, ठीक है, यानी एग्जाम्पल के अलावा आप लोग कर रहे हो, तो आपको इस प्रकार के नॉन एग्जाम्पलर यानी गैर उदाहरणों की भी एक टीचर को आ, मदद लेनी चाहिए। तो आ, आपके एग्जाम्पल यानी उदाहरण और आपके गैर उदाहरण दोनों ही आपके क्या होते हैं, कंसेप्ट से संबंधित होते हैं। उनकी संस्कृत में प्रचलित आद्य रूप यानी जो प्रोटोटाइप्स होते हैं उनके कल्चर के अंदर, तो उन प्रोटोटाइप्स को एक टीचर को अपना यूज करना चाहिए। भाई कोई भी कंसेप्ट पढ़ा रहे हो तो उनकी कल्चर से जोड़ दो उस प्रोटोटाइप को। एनसीएफ 2005 का कहता है कि बच्चों को जो भी आप पढ़ा रहे हो, जो भी शिक्षण करा रहे हो, वो उनकी वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके कराइए और उनकी डेली लाइफ से कनेक्ट करके आप लोग उसको कराइए। लेकिन उस कंसेप्ट के लिए असतत उदाहरण नहीं दे सकते आप लोग, ठीक है, आप लोग नहीं दे सकते, असतत उदाहरण यहां पर नहीं दे सकते उन बच्चों को, यानी जो उस कंसेप्ट से बिल्कुल ही अलग हटके हो। तो आंसर आपका ये नेगेटिव है, और नेगेटिव का भाई किससे बचना चाहिए, सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, बीबी के साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। कोई बीबी के साथ, कोई डीडी के साथ, आज देखते हैं भाई कितने जाओगे, और ईमानदारी से लास्ट में अपना स्कोर बता देना कितना आपका स्कोर हुआ है, आपको पता लग जाएगा किस प्रकार के पेडागोजिकल क्वेश्चन के अंदर आपकी कितनी बढ़िया कमांड बन गई है, ठीक है। एक समावेशी कक्षा यानी इंक्लूसिव क्लासरूम में विशेष बच्चों की किस प्रकार सहायता मिल सकती है, बताओ। इंक्लूसिव एजुकेशन, देखिए बात चाहे आपका एनसीएफ हो, चाहे आपका एनईपी हो, चाहे एक्सवाईजेड कुछ भी हो, सभी ने एक कंसेप्ट को फॉलो किया हुआ है इंक्लूसिव क्लासरूम को, जहां पर हमें सभी बच्चों को समान रूप से समान शिक्षा देनी है। चाहे उस इंक्लूसिव क्लासरूम में सामान्य बच्चे हो, चाहे उस क्लासरूम में आपके दिव्यांग बच्चे हो, उस क्लासरूम में अमीर गरीब किसी भी आधार पर हो, सामाजिक स्तर पर चाहे किसी भी प्रकार के बच्चे हो, हमें सभी को समान शिक्षा यहाँ पर देनी है, ठीक है। सभी बच्चों को अपना बच्चा मानना है। अब मैंने कहा जैसा आप लोग सभी मेरे बच्चे हो, तो मैंने ये थोड़ी कहा जो उम्र में है वो मेरे से, मेरे बच्चा उम्र में ज्यादा है, सभी हो भाई जो भी आप लोग हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या काम कर रहा हूँ, इंक्लूसिव एजुकेशन का काम यहाँ पर कर रहा हूँ, ठीक है। तो किसमें सहायता मिलती है, व्यक्ति लक्ष्यों का निर्धारण करने के लिए मिलती है सहायता या नहीं लिखती है। जो यहाँ पर आपके गोल होते हैं बच्चे के, जैसे व्यक्ति के लक्ष्य होते हैं, आपका गोल क्या है कि आपको अपने सीटेट का एग्जाम पास करना है, तो उसमें आपको हेल्प मिलेगी या नहीं मिलेगी। उसके अलावा कंपटीशन का जो कल्चर होता है उसके लिए कि यार सीटेट वाली वीडियो मैं अपने दोस्त को नहीं बताऊंगा वरना ये भी पास हो जाएगा और ये तो फेल हो जाए चलेगा, ठीक है, मैं पास होऊंगा, ये वाली कंपटीशन की भावना मत रखना। और ये वाला आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम है भी नहीं, इसमें सिर्फ आपका एलिजिबिलिटी वाला पेपर होता है, पास हो जाओगे। तो बेचारे दूसरों की भी मदद कर दिया करो, ठीक है। या फिर आपकी सहयोगात्मक अधिगम, यानी कि यहाँ पर दी हुआ कोऑपरेटिव लर्निंग, चाहे इसकी बहन आए कोलेबरेटिव, चाहे इसका भाई आए कोऑपरेटिव, ये दोनों प्रकार के भाई बहन आपको बताने हैं। और मानकीकृत निर्देश बताओ किसमें सहायता मिल सकती है वो आपको बताना है इंक्लूसिव क्लासरूम के अंदर। सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ जा रहे हो, सीसी के साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। सीसी, सीसी क्या है भाई आपका थर्ड, पहला और तीसरा, यानी कि आपने दूसरे को, यानी जो आपका कॉम्पिटी-, कॉम्पिटिशन का जो कल्चर था वो घटा दिया, बिल्कुल ठीक बात है। अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो, वीडियो को ग्रुप में भी शेयर कर दो, ठीक है। और उसके बाद आपने मानक, ये मानक जहां पर भी दिख जाए समझ जाना क्या आपका नेगेटिव टैग वर्ड है, इसको काट देना। स्टैंडर्ड इंस्ट्रक्शन नहीं रखने, मैं हमेशा बताता हूं आपको रखने डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन रखने, जो बच्चे की आवश्यकता, बच्चे की क्षमताओं के अकॉर्डिंग हमें उसको इंस्ट्रक्शन देने, उसको सहायक सामग्रियां देनी है, क्योंकि यहां पर बात आपकी इंक्लूसिव क्लासरूम की बात हो रही है जहां पर अलग अलग प्रकार के बच्चे मिलेंगे, तो उन्हीं प्रकार के जो अलग अलग प्रकार के बच्चे उनके अकॉर्डिंग आपको उनको शिक्षण देना है, ठीक है, ना कि एक जैसा निर्देशन उनके लिए देना है। तो ये आंसर बिल्कुल सी सी आपने यहां पर सही लगाया। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आ गया। अभिकथन आपके सामने दिया हुआ है, अजर्शन आपके सामने दिया हुआ है कि विविध सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि वाले विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक टीचर को मानकीकृत पाठ्यचर्या अपनानी चाहिए। यार ये फिल्म मानक आ गया, कितनी बार पिटेगा मानक, एक बार और पीट देते हैं। हमें मानकीकृत पाठ्यचर्या नहीं अपनानी चाहिए, हमें ऐसी पाठ्यचर्या, ऐसे करिकुलम को अपनाना चाहिए जो बच्चों की क्षमता के अकॉर्डिंग हो और जिसमें चेंज किया जा सके, जिसको संशोधित किया जा सके, मॉडिफाई जिसको किया जा सके। तो हमें मॉडिफाई यानी कि फ्लेक्सिबल यानी कि लचीलेपन वाली आपकी करिकुलम रखना चाहिए जो बच्चों की जरूरत के अकॉर्डिंग हम उसमें संशोधन कर सके, ठीक है। तो ये तो आपका वैसे ही गलत हो गया, जाओ मैंने एक नंबर मेरी तरफ से मान लो।
दूसरा इसमें तर्क दिया है कि जो मानकीकृत जो पाठ्यचर्या होती है, यानी जो आपके सामने स्टैंडर्डाइज आपकी करिकुलम होती है, जहां पर भी मानक दिख जाए ना आपको, बस मानक देखना है, चाहे मानक पाठ्यचर्या हो, चाहे मानक पेपर हो, मानक टेस्ट हो, मानक आकलन हो, बस मानक दिख जाए तो मानक पाठ्यचर्या सभी प्रकार की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखती है, सभी की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में नहीं रखती है। जो मानकों के अकॉर्डिंग बच्चा उसमें उत्तीर्ण हो जाता है या नहीं होता, उनके क्षमताओं के आधार पर उनको ध्यान में रखती है, ठीक है। तो हमें बच्चों की आ, सभी की क्षमता को ध्यान में रखना है, ना कि अलग अलग प्रकार से उनको कैटेगराइज करके ध्यान देना है। तो दोनों इसके अंदर गलत हो जाएंगे, ए और आर दोनों गलत है। तो इस बार आप लोग किसके साथ जा रहे हो? डीडी के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक बात है भाई। चालीस हजार में हमारे चार चार हजार कम बचे हैं, तो इसको शेयर कर दीजिए। आज हमारा इसके अंदर टारगेट है कि चालीस हजार इस बार हम लोग लेकर आएंगे, ठीक है। ये पिछले सीजन के अंदर ही हम लोगों ने पार करे थे। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया। निम्न में से कौन सी शिक्षा प्रणाली कक्षा में सृजनात्मकता में सहायक होगी? ठीक है, बताओ क्रिएटिविटी में कौन सी सहायक होगी? आपको ध्यान रखना है, यहां पर बात हो रही है हमारे बच्चे की, तो बच्चों को कैसा रखना है? बच्चों को आपको क्रिएटिव नेचर का रखना है, जहां पर बच्चा क्रिएटिविटी के माध्यम से सीखे, ठीक है। यहां पर आपका कोई रिगिड तरीका नहीं अपनाया जाएगा कि एक ही तरीके से बच्चा सीख रहा है, कुछ नया तरीका नहीं अपना रहा। बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी आपको लानी पड़ेगी यहां पर। तो आपको बताना है कि कौन सी शिक्षा प्रणाली क्लासरूम में क्रिएटिविटी में सहायक होगी। पहला आपके सामने दिया हुआ है कि कल्पनाशील उत्तरों को स्वीकारना, यहां पर जो आपके इमेजिनरी जो आपके आंसर होते हैं उनको यहां पर स्वीकारना। आपकी क्लास में बच्चे ने से आपने क्वेश्चन पूछा और उस क्वेश्चन के बाद बच्चे ने अलग अलग प्रकार के कल्पनाशीलता वाले आंसर दे दिए। मान लीजिए आप बात करो, यहाँ पर बारिश की बात कर रहे हो और बारिश से संबंधित यहाँ पर बच्चे ने एग्जाम्पल दे दिए कि बारिश तो वो ऊपर से परी बारिश करती है, ठीक है, ऊपर एक आदमी बैठा रहता है वो बारिश कर देता है। इस प्रकार के इमेजिनरी जो आपके आंसर होते हैं वो बच्चा देता है। आपको ध्यान रखना है वो जिस प्रकार के भी आंसर दे वो हमारा बच्चा है, हम उसको गलत नहीं कर सकते। तू जाकर अपना तरीका सुधार। कौन सुधारेगा अपना तरीका? क्लासरूम में जो टीचर रहेगा हम उसको स्वीकारेंगे, बच्चे के जिस प्रकार के भी आंसर रहेंगे, ठीक है। तुम कुछ भी गलत आंसर मत दे देना क्योंकि तुम छोटे बच्चे नहीं हो, तुम बड़े हो, ठीक है, तो मैं नहीं स्वीकारूंगा। <laughs> आप कहोगे हमें तो अपना बच्चा मान लिया तो सारे थोड़ी स्वीकारूंगा। अगला है विचार मंथन पर बल देना, बिल्कुल ठीक बात है। देखो ब्रेन स्टॉर्मिंग सबसे बढ़िया तरीका माना जाता है आपका। जैसी क्रिएटिविटी आ जाएगी, जैसे मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछने लग जाऊं कि बताओ भाई आप लोग सीटेट के एग्जाम को कैसे पास करोगे, तो आप क्रिएटिविटी दिखाओगे, आपके ब्रेन के अंदर स्टॉर्म आ जाएगा। ब्रेन ब्रेन स्टॉर्मिंग मेथड यही तो है ना कि जब मस्तिष्क के अंदर आपके विचारों की उथल पुथल हो जाए, और सीटेट का एग्जाम कैसे पास करेंगे सर, आपकी ये संपूर्ण क्लास देखेंगे, मैराथन क्लास देखेंगे, एनसीईआरटी पढ़ेंगे, पीवाईक्यू पढ़ेंगे, अलग अलग आंसर आप लोग दोगे। तो जो ब्रेन स्टॉर्मिंग होता है उस पर आपको बल देना है, जहां पर बच्चा हमारा अलग अलग प्रकार से सोचे। अभी सारी चिंतन पर आपको बल नहीं देना, कन्वर्जेंट थिंकिंग पर आपको जो बल देना है वो देना है डाइवर्जेंट थिंकिंग पर, जहां पर एक समस्या के एक से ज्यादा समाधान हो, यानी कि एक क्वेश्चन के एक से ज्यादा आंसर हो, वो आपकी डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है, जिसमें बच्चा आउट ऑफ द बॉक्स जाकर सोचता है। और जो आपकी कन्वर्जेंट थिंकिंग होती है, इसमें बच्चा इनसाइड द बॉक्स जाकर सोचता है। लेकिन हमको अपना बच्चा कैसे करना है, जहां पर बच्चा आउट ऑफ द बॉक्स जाकर सोचे, ठीक है, यानी ज्यादा से ज्यादा बच्चा क्रिएटिविटी कर सके, तो जहां पर भी आपकी डाइवर्जेंट आ जाएगी वहां पर आपका रचनात्मकता तो देखने को मिलेगी। असहमति के प्रति सहनशीलता यानी टॉलरेंस रखनी है। अगर बच्चा आपसे सहमत नहीं हो रहा तो ये वाला काम नहीं करना, अच्छा तू मेरे से सहमत नहीं है, आ जा आ जा, चल मुर्गा बन जा, तुझे बताओ बहुत बड़ा मास्टर बनना है, ठीक है। तो आपको सहनशील रहना है, टॉलरेंस रहना है। अच्छा बच्चा समझ में नहीं आया, चलो मैं दोबारा पूछता हूँ, बताओ, इस वाले तरीके से आपको पढ़ाता हूँ। तो एक टीचर के अंदर टॉलरेंस का गुण होना चाहिए। तो अब बताओ आपके आंसर क्या हो जाएंगे, क्या क्या आपका गलत है। एक यहाँ पर आपका गलत दिख रहा है, तो आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो एक बार आपका देख लो। आप लोग यहाँ पर डी डी के साथ आप लोग जा रहे हो, यानी कि पहला, दूसरा और चौथा बिल्कुल सही जा रहे हो, क्योंकि सिर्फ आपका तीसरा गलत था। इसमें अभिसारी नहीं, इसमें आपका अपसारी चिंतन यानी कि आपकी डाइवर्जेंट थिंकिंग आएगा। तो आप लोग डी डी के साथ बिल्कुल सही जा रहे हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि वास्तविक दुनिया के संदर्भों से सीखने के लिए जो मस्तिष्क है, वो माइंड है, वो डैश है, इसलिए विद्यालय को डैश अधिगम पर जोर देना चाहिए। वास्तविक दुनिया के संदर्भों से सीखना कौन करता है, इसकी बात सभी बात करते हैं। जो आपके एनसीएफ 2005 के पांच प्रिंसिपल है, जो कहते हैं कि बच्चों को आपको वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके पढ़ाना है, ठीक है। तो सीखने के लिए जो माइंड रहता है वो माइंड कैपेबल होता है, इनकैपेबल होता है। भाई अगर ये वाली बात आपके एनसीएफ के अंदर, शिक्षा नीति के अंदर कही जा रही है कि बच्चों के वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके उसको पढ़ाइए, तो इसलिए तो कही जा रही है क्योंकि बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण फिर खुद करता है, तो उसका माइंड कैपेबल है, ना कि इनकैपेबल है, ठीक है। तो इनकैपेबल को तो काट दो, तो बच्चे का माइंड कैसा है, कैपेबल है, यानी कि सक्षम है चीजों को सीखने के लिए, जो अपने वास्तविक दुनिया से कनेक्ट करके सीखता है। इसलिए विद्यालयों को कैसे अधिगम पर, कैसे लर्निंग पर जोर देना चाहिए, क्या उनको पाठ्य पुस्तक आधारित? जी नहीं, ना टेक्स्ट बुक आधारित, ना टीचर सेंटर्ड आधारित, उनको यहां पर सिर्फ आपके बाल केंद्रित अपना, ठीक है, यानी बाल आधारित आपके चीजों पर ध्यान देना चाहिए, या फिर इसमें लिख लीजिए रचनात्मक अधिगम पर ध्यान देना चाहिए, जहां पर बच्चा अलग अलग प्रकार से सोच सके, क्रिएटिविटी कर सके। तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर यहां पर सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? ए ए के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर क्या कहता है, ये रहा अगला क्वेश्चन। शिक्षक जो समावेशी कक्षाओं यानी इंक्लूसिव क्लासरूम की दिशा में काम कर रहे हैं, जैसे कि मैं, ठीक है, जैसे मैं <laughs> तो उन्हें चाहिए कि वे क्या काम कर सके, पाठ्यचर्या में अनुकूलन कर सके, बिल्कुल ठीक बात है। करिकुलम के अंदर उनको चेंज करना चाहिए, ठीक है, कि भाई मेरे बच्चे समझ नहीं पा रहे हैं तो मैं क्या काम करूंगा, अपने करिकुलम के अंदर चेंज करूंगा, अपने टीचिंग मेथड के अंदर चेंज करूंगा। जो मेरे लिए यहां पर सिलेबस दिया हुआ है साल भर के अंदर, उस सिलेबस को मैं इस प्रकार से सेट करूंगा ताकि बच्चे के अकॉर्डिंग अगर उसमें मुझे संशोधन करना हुआ पूरे साल भर के अंदर तो मैं करूंगा, ठीक है, लेकिन मेरा बच्चा परेशान नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो ये तो मैं करूंगा।
विविध दृष्टिकोण को शामिल करना करना चाहिए, बिल्कुल करूंगा। क्यों? क्योंकि बच्चा ही सब कुछ है, मेरा बच्चा है भाई, सारे दृष्टिकोण को शामिल करूंगा। टीचर की तो कोई औकात नहीं आज की डेट के अंदर, सब सुप्रीम पावर कौन है, बच्चा है, तो भाई मैं शामिल करूंगा। अपने स्वयं के अंतर्निहित पूर्वाग्रह की जांच करूंगा, बिल्कुल ठीक बात है यार, कभी मेरे माइंड के अंदर से कुछ ऐसी बात ना निकल जाए, ये तो गरीब बच्चा है, ये तो अमीर बच्चा है, ठीक है, अगर कुछ ऐसी बात निकल गई या उनके सामाजिक स्तर के आधार पर मैंने कह दिया तुम तो पिछले समाज से आते हो, हाशिए पर जाने वाले समूह से आते हो, तो भाई मेरी तो जबान टूट जाएगी, ठीक है, वहां पर टीचर के बच्चे जो बच्चा है वो मुझे खा जाएगा। यही वाली अप्रोच आपको रखनी है। टीचर के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि वो किसी प्रकार के पूर्वाग्रह रख सके बच्चे के बारे में। लड़के को आ रही है लड़कियां नहीं पढ़ सकती, तुम तो पिछले समुदाय के हो, तुम तो गरीब बच्चे हो, एक बार जांच लेना वरना तो तुम्हारी जांच हो जाएगी। विविधता को एक बाधा के रूप में देखो, विविधता को एक बाधा के रूप में नहीं, एक संसाधन के रूप में देखना है, ठीक है भाई। अलग अलग प्रकार के बच्चे आ रहे हैं, कोई दिल्ली का आ रहा है, यूपी का आ रहा है, बिहार का आ रहा है, अलग अलग भाषाओं के बच्चे आ रहे हैं, कोई अमीर घर से गरीब घर से आ रहा है, कोई इंटेलिजेंट आईक्यू लेवल ज्यादा है, किसी का कम है, तो इसको मुझे बाधा नहीं देखनी, इसको मुझे क्या देखनी है, संसाधन में देखना है। सारे अपने बच्चे हैं, टीचर की इतनी हिम्मत नहीं है कि उनको बाधा के रूप में दे सके, ठीक है। तो ये आपका गलत है, पहला दूसरा तीसरा यहां पर आंसर आपका सही हो जाएगा, पहला दूसरा तीसरा यानी कि आंसर आपका सेकंड यहां पर सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, सेकंड के साथ जा रहे हो। अब हमारे 2000 बचे हैं, 40,000 लाइव होने में, ठीक है। चलो भाई बना दो इस बार रिकॉर्ड आप लोग हमारी पहली संपूर्ण वाली क्लास का, इसको शेयर कर दो ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास, ठीक है। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से टीचर द्वारा अपनाई गई कौन सा मेथड है जो आपके अधिगम यानी लर्निंग प्रक्रिया में विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका को कम महत्व देता है। यहां पर बात कही हुई है कि कौन सा मेथड है जो हमारे बच्चा जो एक्टिव रहता है ना उसको कम कर देता है, तो हमारे बच्चों की सक्रियता को कम करने की बात कर दी। तो मैंने बताया ना तो अध्यापक केंद्रित होगा, ना ही आपका सब्जेक्ट केंद्रित होगा, आपका सिर्फ और सिर्फ बाल केंद्रित होगा। तो हमारे बच्चों की सक्रियता को कम कर दिया। तो ये आपका लेक्चर मेथड होता है जो आपका कैसा रहता है, ये आपका टीचर सेंटर्ड रहता है। क्या रहता है, ये रहता है आपका टीचर सेंटर्ड रह रहा है। जबकि हमें जितने भी मेथड अपनाने हैं, हमें मेथड जो अपनाने हैं वो मेथड अपनाने चाइल्ड सेंटर्ड अपनाने हैं। तो चाइल्ड सेंटर्ड मेथड के अंदर आपका इंक्वायरी मेथड हो जाएगा, डिस्कशन हो जाएगा, डिस्कवरी मेथड हो जाएगा, जिनके बारे में आपके एनईपी 2020 ने यहां पर बात कही गई है, ठीक है। या उसके अलावा आप लोग लिख सकते हो प्लेवे मेथड हो जाएगा, क्या हो जाएगा आप लोगों का हो जाएगा प्लेवे मेथड हो जाएगा, या एक और लिख सकते हो, लिख सकते हो आपका प्रोजेक्ट मेथड हो जाएगा। ये सभी आपके क्या होते हैं, चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होते हैं, जिसमें बच्चा अपना समस्या का समाधान खुद एक्टिव होकर करता है, अपने ज्ञान का निर्माण खुद यहां पर करता है, ठीक है। तो ये टीचर सेंटर्ड वाला टीचर अपने पास रख के हमें अपने बच्चों के लिए ये वाला रखना है। तो बच्चों की सक्रियता को कौन कम महत्व देता है, लेक्चर मेथड देता है। आंसर आपका यही हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला देखिए क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन करिए। अभी करते हैं अभिकथन यानी कि अजर्शन आपके सामने दिया हुआ है कि शिक्षकों और साथियों जैसे अधिक जानकार अन्य लोगों के साथ बातचीत शिक्षार्थियों को उनकी समझ और कौशल विकसित करने में मदद करने के लिए आवश्यक समर्थन और मार्गदर्शन प्रदान करती है। शिक्षक और साथियों, साथी का तो मुझे पता नहीं आप लोगों के कैसे होंगे, शिक्षकों के साथ रहोगे तो कैसा रहेगा, आपकी समझ बढ़ेगी या घटेगी, ठीक है, ध्यान रखिए, अगर कोई कमेंट करे ना घटेगी तो ब्लॉक मार दो। कैसी बढ़ेगी आपकी, जब आप शिक्षक के संपर्क में रहोगे, कहते हैं ना संगति का असर होता है, तो आपकी समझ बढ़ेगी, ठीक है, क्या बढ़ेगी, आपकी समझ बढ़ेगी। और अगर आपके दोस्त यार अच्छे हुए, साथी अच्छे हुए, तो भी आपकी समझ अच्छी करेंगे, अच्छी चीजों में, नेगेटिव चीजों में नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो रही है आपके सामाजिक संपर्क की बात हो रही है कि जो बच्चा सीखता है ना अपने समाज से जब संपर्क में आता है, समाज के अंदर जैसे पहले अपनी फैमिली के अंदर आता है, सोशलाइजेशन की जो प्राथमिक एजेंसी होती है उसका परिवार होती है, उसके बाद बच्चा स्कूल के अंदर जाता है जो उसकी सेकेंडरी एजेंसी होती है, आस पड़ोस का माहौल रहता है, तो बच्चा इनके माध्यम से संपर्क करके सीखता है। तो ये वाली बात तो बिल्कुल ठीक है ना कि चाहे टीचर हो चाहे उसके साथी हो, घर परिवार के लोग हो गए, वो उनके कौशल विकसित करने में मदद करते हैं, उनकी समझ को यहां पर बढ़ाते हैं और मार्गदर्शन यहां पर प्रदान करते हैं। तो ये क्या हो गया, ये बिल्कुल ठीक यहां पर हो गया, ठीक है। अगला इसमें कारण दिया हुआ है, रीजन दिया हुआ है, जो सामाजिक संपर्क है वो सीखने और विकास का एक प्रमुख घटक है। बिल्कुल ठीक बात है, जैसा आपके वाइगोत्स्की ने कहा था, जैसे जैसे बच्चा अपना चीजें सीखता जाता है वैसे वैसे उसका विकास होता जाता है, यानी उन्होंने पहले सीखने को महत्वपूर्ण माना, उसके बाद आपके विकास यानी डेवलपमेंट को महत्वपूर्ण माना। तो ये क्या है आपका, दोनों सही है और इसकी आर ए की सही व्याख्या करता कौन है इनमें से, ठीक है, यानी आपका बीबी सेकंड आंसर सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, बीबी के साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या दिया हुआ है भाई, इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं अगले के ऊपर। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार एक शिक्षक को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया यानी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसके दौरान प्राइमरी स्कूल के बच्चों से संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेट करने के लिए किस भाषा का प्रयोग करना चाहिए। पहली बात, चाहे बच्चा आपका प्राइमरी का हो चाहे बच्चा आपका अपर प्राइमरी का बच्चा हो, आपको बच्चों से वो भाषा यूज करनी पड़ेगी जिसमें बच्चा सबसे ज्यादा कंफर्टेबल हो। अगर मैं बात करूं आपके प्राइमरी क्लास के बच्चों की बात करूं, जिसके बारे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कहती है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने कहा है कि बच्चों का जो शिक्षण का माध्यम होगा यानी जो बच्चों को आप टीच करोगे वो उनकी मातृभाषा में कम से कम आपको एट क्लास तक करना है, ठीक है। क्या काम करना है कि उनकी एट क्लास तक जो शिक्षा का जो माध्यम होगा वो उनकी मातृभाषा होगा, यानी कि उनकी मदर टंग यहां पर होगा। उसके बाद जब आपने देखा होगा लैंग्वेज के अंदर एक क्वेश्चन आता है, मातृभाषा आधारित बहुभाषिकतावाद की बात होती है होती है कि बच्चा जब पहली बार प्राइमरी स्कूल के अंदर आता है तो अपनी मातृभाषा लेकर आता है, मातृभाषा के माध्यम से सीखता है, लेकिन उसके बाद जैसे ही बच्चा दूसरी क्लास आगे की क्लासों के ऊपर जाता है तो अनेक भाषाएं सीखता है अपनी मातृभाषा के आधार पर। तो इसलिए इतना महत्वपूर्ण माना गया अपनी मातृभाषा को। तो किसके ऊपर बल दिया जाता है, केवल बच्चों की मातृभाषा पर, ठीक है। तो किसका प्रयोग करना चाहिए, बच्चों की मातृभाषा का। तो डीडी यानी कि फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं भाई हम आगे क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखते हैं वो आपको क्या दिया हुआ है, उसके ऊपर यहां पर नजर डाल लेते हैं। अगला आपके सामने आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन।
कि कक्षा में विभिन्न योग्यताओं वाले शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे की जा सकती है। इनकी पूर्ति की जा सकती है, आप लोगों की नहीं की जा सकती, ठीक है। आप लोगों को कितना ही करा ले लेकिन पूर्ति नहीं की जा सकती है। तो आप लोग भी कैसे हो, अलग अलग योग्यता वाले हो, ठीक है। किसी की योग्यता कम है, किसी का ज्यादा है, किसी का मोटिवेशन कम है, किसी का ज्यादा है, किसी का आईक्यू लेवल कम है, किसी का ज्यादा है। तो आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति करनी है, तो मैं तो नहीं कर रहा भाई पूर्ति, बच्चों के अनुरूप आपको बताना है। ये बच्चे हमारे बच्चे हैं, ठीक है, और ये बागड़ बिल्ले मेरे बिल्ले हैं, ठीक है। <laughs> तो कैसे कर सकते हैं, श्रेणीबद्ध कठिनाई के कार्य देकर। आप लोगों को क्या काम करना है, जो उनको टास्क देने हैं उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग उनको टास्क देने हैं। अच्छा तुम यहाँ कम आ, समझ में आ रहा, चलो तुम्हें दूसरा आसान काम दे देता हूं। अच्छा तुमको ज्यादा समझ में आ रहा, अच्छा चलो तुम्हें थोड़ा ऐसा काम देता हूं जो थोड़ा चैलेंजिंग हो, ठीक है, जिसमें तुम्हें टाइम लगे और तुम्हें थोड़ा सा हिंट देकर आगे मैं बढ़ा सकूं। या फिर उनको मानकीकृत निर्देश देकर, ये मानक आगे इसको तो देखते काट दो। केवल सामान्य शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को संबोधित करके, अगर सामान्य शिक्षार्थी की आवश्यकता को संबोधित करा, बाकी के शिक्षार्थी कहाँ जाएंगे, बाकी के शिक्षार्थी आप में से मुझे कुछ गाली देंगे, तुम तो सामान्य सामान्य को करा रहे हो, हमारा क्या होगा जो हम गिफ्टेड है, हमारा क्या होगा जो हम बिल्कुल नीचे है, मंदबुद्धि का तो खैर कोई होगा नहीं। विभिन्न आवश्यकताओं वाले शिक्षार्थियों की उपेक्षा करके, इग्नोर करके, क्या बात कही जा रही है, हमारे बच्चों को इग्नोर करने की बात कही जा रही है। इसमें तो मैं बागड़ बिल्ले के भी साथ हूं, हमारे बच्चों को कोई कैसे इग्नोर कर सकता है, ठीक है। अच्छा मैंने कर दिया शुरू में, अच्छा भाई ये मेरी मेरे से गलती हो गया था, मैंने इग्नोर करा, आपको इग्नोर नहीं करना बच्चा बच्चे से किसी भी चीज को, ठीक है। तो आप लोग समझ गए आंसर क्या हो जाएगा, आंसर इसके अंदर आपका हो जाएगा फर्स्ट सही हो जाएगा। उनको उनकी अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग या उनकी क्षमता के अकॉर्डिंग अलग अलग टास्क देकर उनकी क्षमता के अनुरूप, ठीक है, ना ही उनको इग्नोर कर सकते हैं, ना केवल सामान्य के लिए और ना ही मानकीकृत के लिए। तो आंसर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो, आप लोग यहां पर फर्स्ट के साथ जा रहे हो, ठीक है। भाई ये अड़तीस हजार पर कैसे रोक दिए, खाली दो हजार की कमी बन रही है चालीस हजार में, इसको आप लोग कराइए, ठीक है। और हाँ ये बिल्कुल है, आज की जो ये संपूर्ण Pedagogy वाली क्लास है ना, ये सिर्फ टीचर स्टूडेंट के रिलेशन के ऊपर है। तो आज की क्लास आपकी इजी और मॉडरेट है, इसमें हार्ड आपको बिल्कुल नहीं लगेगा, हार्ड तो इसके बाद आएगी जो आपके लिए आने वाली है, ठीक है। तो ये आज की क्लास के अंदर भी अगर आपने ज्यादा आंसर गलत करे ना, तो समझ लेना आपकी तैयारी बहुत कम हो गई है, क्योंकि आज का जो संपूर्ण Pedagogy का लेवल है वो इजी टू मॉडरेट है, ठीक है, हार्ड लेवल इसके अंदर नहीं है। अगला है बच्चों का नामीकरण व उन्हें वर्गों में बांटना, यानी यहां पर बात कही जा रही है कि बच्चों को हमें कोई लेबल देना है और उनको कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहां पर करना है, ठीक है। जैसे मैं कहूं तुम में से कुछ बेवकूफ है, कुछ बहुत टैलेंटेड है, ठीक है, तो इस प्रकार से लेबलिंग दी जाती है। जैसे आपने देखा होगा स्कूल के अंदर हमें लेबल मिलते थे, ठीक है। कुछ लोग तो बहुत खतरनाक होते हैं गवर्नमेंट स्कूल के जो टीचर है, ठीक है, एक दो मैंने देखा हुआ है, वो पिताजी के नाम से बच्चों को बुला देते हैं, ठीक है, हाँ भाई पप्पू राम तू आ जा, ठीक है, हाँ भाई कमला के तू आ जा, इस प्रकार से मतलब बुला देते हैं, हाँ भाई ओ ओ बेकार है, वो अनपढ़, ऐसे ऐसे शब्दों का यूज करते हैं। तो ध्यान रखना, जो लेबलिंग हमारे और हमारे टीचरों ने हमें बचपन के अंदर दी थी, हमें कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया था कि जो पढ़ने वाले वो सिर्फ आगे बैठेंगे और बिना पढ़ने वाले पीछे बैठेंगे। अब हमें बच्चों को इनके किसी भी आधार पर उनको नहीं करना है, ठीक है, ये बात समझ गए। तो आपको समझना है कि उन्हें वर्गों में बांटना, उनका नामीकरण करने से क्या होगा, अर्थपूर्ण सीखने को बढ़ावा देगा वह सुसाधित करेगा। अगर आप लोग कहते हो कि मीनिंगफुल लर्निंग को बढ़ावा देगा तो मैं फिर आपको लेबलिंग दे देता हूं और आपको कैटेगरी के अंदर यहां पर बांट देता हूं। या फिर बच्चों के समूह में हीनता और सीखने की लाचारी को जन्म देगा, बिल्कुल ठीक बात है, बच्चों के अंदर यहां पर हीनता आ जाएगी, यार बार बार मुझे बेवकूफ बेवकूफ क्यों कह रहे हैं, ठीक है, यानी मैं बेवकूफ हूं क्या, मुझे सही से पढ़ना नहीं आ रहा है क्या, तो बच्चों के अंदर हीन भावना आती है। आपने देखा होगा जब हमारे स्कूल के अंदर जो टीचर रहते थे, मैडम रहते थे, सर रहती थी, कैसे कैसे खतरनाक नामों से हमें बुलाते थे वो, ठीक है, और हमें कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ पर बांट देते थे, ठीक है, कि तेरा कुछ नहीं होगा, और जो दो चार बच्चे रहते थे फेवरेट से, ये टॉप करेंगे इस बार, ठीक है, तो हीनता की भावना आ जाती है। सभी बच्चों के अधिगम की जरूरतों को पूरा करने के लिए एक सकारात्मक रणनीति है, ठीक है। अगर आपको लगता है ये पॉजिटिव स्ट्रेटेजी है तो मैं आपको दे दूं लेबलिंग। <laughs> बच्चों के आत्मसम्मान और प्रदर्शन पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा। ये कह रहा है कि आपके आत्मसम्मान पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा, इसका मतलब है कि आपका कोई आत्मसम्मान है ही नहीं, ठीक है, ये कह रहा है इस वाली बात को, तो ये मान लू इसको बात को या नहीं मानू? <laughs> तो इसमें क्या हो जाएगा, हीन भावना आ जाएगी, और हमें बच्चों के अंदर हीन भावना नहीं उत्पन्न करनी है, ठीक है। तो आंसर आपका सेकंड हो जाएगा क्योंकि आपका नेगेटिव है। चलिए बढ़ते भैया आपके नेक्स्ट की ओर, देखिए अगला क्या कहता है, जरा उसके ऊपर हम लोग नजर डालते हैं। नेक्स्ट आपके सामने दिया हुआ है, प्रभावी शिक्षक जो होता है वो क्लासरूम में टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में अक्सर जांच करने वाले प्रश्नों का प्रयोग करता है। जैसे मैं पूछता रहता हूं आपसे, ठीक है, बीच बीच में क्वेश्चन पूछता रहता हूं, तो मैं कैसा शिक्षक हूं, मैं प्रभावी शिक्षक हूं या नहीं हूं, ठीक है, बताओ। <laughs> तो यहां पर आपके सामने दिया हुआ है, इससे टीचर को किस प्रकार का मूल्यांकन करने में मदद मिलेगी। जो मैं यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछता हूं या इस प्रकार आपने देखा होगा टीचर भी स्कूल के में कुछ ना कुछ बीच में पूछते रहते थे, ठीक है, तो किस प्रकार के मूल्यांकन में मदद मिलेगी। क्या यहां पर आपके समेटिव असेसमेंट की बात हो रही है, फॉर्मेटिव असेसमेंट, स्टैंडर्डाइज, अरे यार स्टैंडर्डाइज कहां से आ गया, या नॉन रिफॉर्म की बात हो रही है, मानक मानक, तो ये दो आपके कट गए, ये तो वैसी नेगेटिव है। अब आपके सामने दो बचे। देखिए मैंने आपसे कहा हुआ है कि जो आपकी जैसे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आई है, जो आपका एनसीएफ 2022 वाला भी जो आपका ड्राफ्ट आया है, इन्होंने कहा है कि जो आपका सबसे बढ़िया असेसमेंट होता है जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान चलता रहता है, जो जैसा हमारा भी चल रहा है। मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आप लोग सही गलत कुछ भी दे दो, ठीक है। अगर आप लोग गलत देते हो तो मैं अभी आपका सुधार कर दूंगा उसके अंदर। लेकिन अगर एक ऐसा असेसमेंट हो जब आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस खत्म हो जाए, जब बच्चों के पूरे जैसे वार्षिक अर्धवार्षिक पेपर खत्म हो जाए, उसके बाद अब आप आकलन करोगे तो फिर सुधार कैसे करोगे, सुधार के लिए मौका नहीं मिलेगा। तो शिक्षा नीति 2020 ने कहा कि जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है उसको ज्यादा से ज्यादा आपको बढ़ाना है और समेटिव असेसमेंट को आपको कम करना है, ठीक है। तो किसमें मदद करता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट में करता है। सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो, बीबी के साथ यहां पर जा रहे हो, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर यह रहा एक और शिक्षा नीति से जुड़ा हुआ क्वेश्चन। समकालीन शिक्षा नीति जैसे कि नई शिक्षा नीति 2020 का प्रस्ताव है कि जो सीखना होना चाहिए, यानी आज की डेट के अंदर जो हमारा बच्चा चीजें सीखेगा वो कैसे सीखेगा, जिसके बारे में शिक्षा नीति ने कहा हुआ है। क्या बच्चा यहाँ पर स्मरण आधारित सीखेगा? हमारा बच्चा क्यों सीखेगा? हमारा बच्चा रट कर नहीं सीखता, हमारा बच्चा समझ कर सीखता है, तो ये आपका स्मरण आधारित गलत हो जाएगा। क्या बच्चा पाठ्य पुस्तक रहेगा? जी नहीं। केंद्र में कौन रहेगा? केंद्र में सिर्फ और सिर्फ हमारा बालक रहेगा, ना पाठ्य पुस्तक ना टीचर पुस्तक एक्स वाई जेड कुछ भी नहीं, ठीक है। क्या वो अनुभवात्मक रहेगा? बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। कैसा होगा आपका अनुभवात्मक, यानी कि आपका एक्सपीरियंशियल रहेगा। आपकी शिक्षा नीति 2020 में कही गई है कि जो बच्चों को आपको लर्निंग करानी है वो करानी है एक्सपीरियंशियल लर्निंग करानी है, जहां पर बच्चा अपने एक्सपीरियंस के आधार पर लर्न करेगा, अपने बच्चा अनुभव के आधार पर सीखेगा, खुद करके यहां पर बच्चा सीखेगा। तो सबसे बढ़िया तरीका ये है ना, हम बच्चों को अगर कोई चीज सिखा रहे हैं और सिखाने से पहले उनके अनुभव को शामिल कर रहे हैं या सिखाने के दौरान उनके अनुभव को शामिल कर रहे हैं, इस सिखाने की बात यहां पर शिक्षा नीति 2020 में कही गई है। ना परीक्षा सेंटर्ड होगा ना पाठ्य पुस्तक सेंटर्ड होगा, तो आंसर इसमें आपका एक्सपीरियंशियल लर्निंग हो जाएगा, जिसके बारे में कहा हुआ है हम अपने बच्चों को इस प्रकार से सिखाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमारे बच्चे के अनुभव भी महत्वपूर्ण होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, अर्थपूर्ण अधिगम। हमें अपने बच्चों को कैसी लर्निंग करानी है? हमें अपने बच्चों को करानी है मीनिंगफुल लर्निंग करानी है, ठीक है, ये बात ध्यान रख लेना। तो अगर हमें अपने बच्चों को मीनिंगफुल लर्निंग करानी है तो उसको फैसिलिटेट करने के लिए, सुसाध्य करने के लिए एक टीचर को क्या करना चाहिए? क्या छात्रों के बीच जो सहयोग होता है, ठीक है, जैसा आप लोगों के बीच में सहयोग होता है, जब हम छोटे बच्चे स्कूल में पढ़ते थे हमारे बीच में सहयोग होता था, चाहे आप लोग इसको कोऑपरेशन यहां पर दिया हुआ है, चाहे आपके कोलेबरेटिव की भी बात यहां की जाती, तो आप इसको एनकरेज करोगे, इसको डिस्करेज करोगे? भाई इसको एनकरेज करोगे, ठीक है। जब आपस में एक दूसरे के माध्यम से बच्चे सीखते हैं ना, पीयर ग्रुप में सीखते हैं, जिसके बाद आपके जैसे वाइगोत्स्की ने कहा कि बच्चे जो होते हैं अपने समाज से, संस्कृति से इंटरेक्ट करके सीखते हैं, तो इसके माध्यम से बच्चा लर्निंग करता है, तो इसी को हमको बढ़ावा देना है, यानी उसके साथ में हमें उसके दोस्तों को भी महत्वपूर्ण माना है ताकि बच्चा अपने अच्छे दोस्तों के साथ इंटरेक्ट करके सीख सके। ये नहीं कि कोई उसका गलत दोस्त है, गलत आदत सिखा रहा है, उसको आपको बढ़ावा देना है। लेकिन इसमें क्या है, उसको हतोत्साहित करना चाहिए, डिस्करेज करना चाहिए। डिस्करेज नहीं भाई, उसको हम लोग एनकरेज यहां पर करेंगे। छात्रों के बीच कंपटीशन को प्रोत्साहित करना चाहिए, छात्रों के बीच प्रोत्साहित करना चाहिए और बड़ी पॉजिटिव चीजों को, कंपटीशन को प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। जैसे मैं आपको प्रोत्साहित कर दूं कि जो इस बार सीटेट के एग्जाम में 140 प्लस लेकर आएगा ना, ठीक है, तो उसको मैं अपना क्या काम करूंगा, उसको मैं बहुत बड़ा गिफ्ट दूंगा, ठीक है, इतना बड़ा गिफ्ट दूंगा। तो आपके बीच में मैंने कॉम्पिटिशन कर दिया तो कुछ फायदा ही नहीं है। 140 भी लेकर आ जाओगे तब भी वही बात है, नब्बे नब्बे ले आओगे तब भी वही बात है, ठीक है। तो कंपटीशन की भावना आपको नहीं रखनी। कंटेंट को रटने पर बढ़ावा देना, हमारा बच्चा रटेगा नहीं, हमारा बच्चा समझेगा। हमारा बच्चा क्या काम करेगा, समझेगा। कंसेप्ट की समझ को महत्व देना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। अगर मीनिंगफुल लर्निंग करानी है तो जो भी बच्चा यहां पर लर्न कर रहा है, जिस कंसेप्ट के बारे में बच्चा यहां पर लर्न कर रहा है, उसकी समझ को महत्व देना है ताकि बच्चा मीनिंगफुल लर्निंग पर कर पाए, उस कंसेप्ट के बारे में सारी चीजें समझ पाए। तो आंसर आपका यहां पर फोर्थ यानी कि डी डी आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट की ओर। अगला क्या कहता है इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। नेक्स्ट आपके सामने दिया हुआ है कि विद्यार्थियों को नए कंसेप्ट पढ़ाते समय शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए। नेगेटिव आपके सामने पूछा हुआ है। जो भी कुछ नया कंसेप्ट बच्चों को पढ़ा रहा है, ठीक है, जैसे अभी आप लोग देखोगे आज आपकी ये वाली संपूर्ण Pedagogy मैराथन क्लास है, जो मैराथन नहीं है, संपूर्ण क्लास आपकी, जिसमें सिर्फ टीचर और स्टूडेंट के रिलेशन की बात की जा रही है कि बच्चों को आपको कैसे शिक्षण देना है।
उसके बाद मैं आपको कराऊंगा एक हिंदी की आपकी आएगी जो संपूर्ण क्लास आएगी जिसमें डिफिकल्ट आपकी सारी चीजें होंगी, तो उसके अंदर मैं कुछ आपको नए कंसेप्ट सिखाऊंगा। तो नए कंसेप्ट सिखाते समय टीचर को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए, और सीडीपी के अंदर भी आपको ऐसे करूंगा जो मैराथन क्लास आपके आने वाली है, ठीक है। तो उन्हें दिए गए उदाहरणों में से सामान्य गुण खोजने के लिए कहना चाहिए। देखिए आप लोगों ने कभी देखा होगा, मैं बहुत सारे एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाता हूं। जब उन एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग सम, समझते हैं तो जो भाव रहता है, जो कंसेप्ट मुझे सिखाना होता है एग्जाम्पल के माध्यम से, वो आप लोग यहां पर सीख जाते हो। तो एग्जाम्पल में से जो सामान्य गुण होता है वो खोजने के लिए बच्चों से कहते हैं, ठीक है। तो ये तो बात बिल्कुल ठीक है, पॉजिटिव है, हमें ढूंढना है नेगेटिव। उस कंसेप्ट से संबंधित गैर उदाहरण प्रस्तुत करने चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। टीचर को अपने उदाहरण और गैर उदाहरण दोनों ही प्रस्तुत करने चाहिए कंसेप्ट सिखाने के लिए। ये इससे पहले वाले क्वेश्चन के अंदर मैंने आपको बता दिया था, ठीक है, पॉजिटिव है। पहले जटिल अवधारणाओं को प्रस्तुत करे और फिर सरल की ओर बढ़े, यानी कि इसने कहा है जटिल से सरल की ओर बात कही गई है, ठीक है, जटिल से सरल की ओर बात कही गई है। या नई जानकारी को पिछले ज्ञान से जोड़ना, यानी कि जो आ, बच्चा यहां पर नई जानकारी लेकर आ रहा है उसको प्रीवियस नॉलेज से कनेक्ट करके पढ़ाओ, यानी कि उसके जो एक्सपीरियंस है बच्चे के उनको लेकर आओ क्लासरूम में और फिर उसके बाद उस चैप्टर उसको समझाओ, ठीक है। तो यहां पर किसकी बात हो रही है, थर्ड यहां पर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हमें बच्चों को यहां पर पहले आपका आसान चीजें समझानी होती है। मैं भी आपको जो चीजें करा रहा हूं शुरुआत में, जो क्लास आपके लिए पहले आपकी स्टार्टिंग कराए, बेस से आपको बिल्कुल शुरू करा, धीरे धीरे करके अब हम लोग मॉडरेट पर आ गए और उसके बाद हमारा हार्ड लेवल चलेगा। तो अगर बच्चों के परिप्रेक्ष्य में बात करी जा रही है, बच्चा सबसे पहले आसान चीजें सीखता है, इजी सीखता है, उसके बाद कॉम्प्लेक्स चीजों की ओर बढ़ता है, ठीक है। तो आपका जटिल से सरल नहीं होगा, या आपका सरल से जटिल की ओर अगर लिखा होता, अगर ये आपका सरल से जटिल की ओर लिखा होता है, यानी कि आपका इजी टू कॉम्प्लेक्स होता तो आपका सही हो जाता, वरना आपका नेगेटिव है और ये नेगेटिव का भाई ये रहा आपका नेगेटिव। थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है कि सुविधा वंचित समूह से, जो सुविधा से वंचित बच्चे होते हैं तो उनसे संबंध रखने वाले विद्यार्थियों के समावेशन में, अब उन बच्चों का समावेशन आपको अपनी क्लासरूम में करना है। निम्नलिखित में से किसके द्वारा अवरोध उत्पन्न होता है, वो आपको बताना है कि किसके द्वारा आपको बाधा होती है, अवरोध उत्पन्न होता है, उसके बारे में बताना है, ठीक है। चलिए देखते हैं भाई किसके द्वारा उत्पन्न होता है। भाई हम लोग आगे चालीस हजार पर, तो चालीस हजार कंप्लीट आप लोगों ने करा दिए और आज तो संपूर्ण क्लास है, तो मुझे शायद ऐसा उम्मीद है जो मैराथन क्लास में आप लोगों के लिए सात जनवरी को लेकर आने वाला हूँ सीडीपी की, उसमें हम लोग जरूर एक लाख मतलब पार कर जाएंगे और पूरे इंडिया के अंदर इस बार ऐसा ही रिकॉर्ड बन जाएगा जो शायद कई सालों तक ना टूटे, क्योंकि पिछले जितने भी रिकॉर्ड है अपने रिकॉर्ड मैं खुद ही तोड़ता आ रहा हूँ, ठीक है। तो thank you भाई आप सभी लोगों का, इस सेशन का पहला चालीस हजार आप लोगों ने यहाँ पर करा दिया, ठीक है। चलिए भाई बढ़ जाते हैं अब आपके किसके ओर बात कर रहा है कि किसके किसमें अवरोध उत्पन्न होता है। पहला रूढ़िबद्ध और आपकी स्थापित धारणा है। देखिए अगर आपने किसी प्रकार के स्टीरियोटाइप बनाए हुए हैं ना, ठीक है, कि यार अरे यार ये तो आपका बहुत गरीब घर से बच्चा आ रहा है, वही आपके जैसे मैं पिछड़े घर से बच्चा आ रहा है, अरे ये तो निचली जात का है, ऐसा भी बोल देते हैं बहुत सारे टीचर।
ये आपके स्टीरियोटाइप रहते हैं, बच्चे के आत्मसम्मान को खत्म कर देंगे, हीन भावना को खत्म कर देंगे और ना ही आप एक आदर्श शिक्षक यहाँ पर बन पाएंगे, ठीक है। तो किसी प्रकार के स्टीरियोटाइप आपको बच्चे के अंदर नहीं रखने, ना उसके समाज से, ना संस्कृति से, ना उसकी भाषा से, ना ही उसके सामाजिक और आर्थिक स्तर के आधार पर, ठीक है। और किसी प्रकार के बिलीफ उसको नहीं रखनी है। तो ये आपका क्या होता है, ये आपका नेगेटिव होता है। तो इसमें पूछा हुआ है कि कौन अवरोध करेंगे, तो अभी तक तो यही करेंगे। बाल केंद्रित उपागम, जहां पर हमारा बच्चा सेंटर में रहेगा, ये पॉजिटिव है। रचनात्मक आकलन जो रहेगा, फॉर्मेटिव असेसमेंट, अभी मैंने बताया पॉजिटिव है, जिसको बढ़ाने की बात कही जा रही है। और व्यक्तिगत विभिन्नताओं का जिसमें ध्यान रखने की बात कही जा रही है, उसमें वो इंक्लूजन में यानी कि उनके समावेशन करने में हेल्प करेगा, तो ये भी पॉजिटिव है। नेगेटिव आपका यही है, तो नेगेटिव का भाई आंसर यही आपका नेगेटिव ठीक हो जाएगा, ठीक है। ठीक है भाई, चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर जो आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। यार टेंशन मत लो, आप लोग कह रहे हो ना सर सीडीपी वाली कंप्लीट करवा देना, हिंदी Pedagogy कंप्लीट करा देना, एक बार इनकी मैराथन क्लास आने दो। और देखो मैराथन से पहले आपको आज तो ये आपका लेवल नॉर्मल है, ये आपका इजी टू मॉडरेट है, ठीक है, हार्ड नहीं है आज के अंदर, क्योंकि बच्चों टीचर के रिलेशन के ऊपर है। अब जो इसके बाद संपूर्ण क्लास आने वाली है ना, तो आपको ट्रेलर में पता लग जाएगा कि भाई कैसी मतलब जो मैराथन क्लास होने वाली है वो आपके लिए होगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसलिए मैंने कहा आज की मैराथन क्लास से मुझे भी असेसमेंट करने का पूरा मौका मिलेगा, ताकि आपकी तैयारी कितनी हो रखी है, ठीक है। तो इसलिए आज ज्यादा गलत आंसर मत देना। अगला आपके सामने दिया हुआ है, एक समावेशी कक्षा में शिक्षक की क्या भूमिका होती है, बताओ क्या भूमिका होती है। बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना वह उनका ख्याल रखना बिल्कुल रखेगा। हमारे बच्चों की जरूरत का पता लगाए, ख्याल रखे, अगर नहीं रखेगा तो हम इस ऑप्शन को सही नहीं मानेंगे। अपना बच्चा समझकर आंसर देना है। केवल कुछ खास विद्यार्थियों पर ध्यान देना, क्यों भाई केवल कुछ खास पर क्यों, सभी बच्चों पर ध्यान देना है, सभी बच्चे अपने बच्चे हैं, ठीक है। तो ये तो आपका नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। बच्चों को उनकी एकेडमिक क्षमता के आधार पर पहचानना हुआ, उनका पृथक्करण करना, मैंने आपको बताया हुआ है बच्चों का आपको किसी भी प्रकार से सेग्रेशन नहीं करना है। ये तेज बच्चा पढ़ने वाला है, ये कमजोर बच्चा पढ़ने वाला है, ठीक है, इस पर मतलब किसी भी आधार पर उसको सेग्रेशन यानी कि अलगाव नहीं करना, ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। खास जरूरतों वाले बच्चों को विशेषज्ञ के पास भेजना अच्छा, वह सुनिश्चित करना कि उन्हें अलग संकाय में पढ़ा दिया जाए, ठीक है। ऐसा नहीं करना है भाई, अगर जाएंगे तो सभी बच्चे जाएंगे, अगर जाएगा तो हमारा भी बच्चा जाएगा, चाहे वो मंदबुद्धि वाला है, ठीक है, हम उसको भी भेजेंगे। तो आंसर जो इसमें सिर्फ पॉजिटिव निकला था वो क्या निकला था, पता लगाने पर किसका ध्यान देना चाहिए, बच्चों की विविध जरूरतों का पता लगाना, उनका ख्याल रखना चाहिए, जो शिक्षक की भूमिका होती है एक इंक्लूसिव क्लासरूम में। फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, जिसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो। चलिए बढ़ते भाई आपके एक और क्वेश्चन की ओर। ये रहा सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि विविध समूह के विद्यार्थियों के शिक्षण के दौरान एक शिक्षिका को क्या ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। बताओ भाई क्या ध्यान में रखना चाहिए, शिक्षिका है, शिक्षक होता तो मैं अपना एग्जाम्पल लेता।
हर विद्यार्थियों को स्वीकारना व उनको सम्मान देना। देखो मैं कितना आपको स्वीकारता हूँ, कितना सम्मान देता हूँ, कितने बढ़िया बढ़िया नाम आपके लिए मैं देता हूँ, ठीक है। तो ये आपके लिए कितना बढ़िया नाम होता है, बागड़ बिल्ला, गधे, ठीक है। तो मैं आपको सम्मान देता हूँ ना, प्यार से देता हूँ, लेकिन ठीक है, गुस्से में नहीं देता। वरना अगर रियल लाइफ में कोई आपको नहीं कहता ना, ओए गधे इधर आ, ओए बागड़ बिल्ले इधर आ, भाई वही बच जाए मुक्के, वही लड़कियां उसके दो तीन चप्पल उतार के मार देगी, ठीक है। तो भाई मैं आपको प्यार से सम्मान देता हूं। तो ये जो हमारे विविध समूह के विद्यार्थी जो आप लोग हो, तो मैं यहाँ पर आपको देता हूं, सम्मान देता हूं, ठीक है। अगला है सांस्कृतिक विभिन्नताओं को अनदेखा करना नहीं करता। भाई आप लोग का कल्चर कुछ भी हो, रिलीजन कुछ भी हो, मुझे क्या मतलब उससे। एक टीचर का ना तो कोई अपना रिलीजन होता ना कास्ट होती, तो मेरे बच्चों का क्यों होगा? मेरे बच्चे सभी समान है, चाहे वो किसी रिलीजन से हो, चाहे किसी कल्चर से हो, चाहे किसी भी अपना जगह से वो आते हो, ठीक है। तो उसको अनदेखा मैं नहीं कर सकता। हमारे बच्चों को अनदेखा करने की बात की जा रही है। सुसंगत संप्रेषण बनाए रखना बिल्कुल ठीक बात है, उनसे ऐसा कम्युनिकेशन मेंटेन करना है ताकि हम उस बच्चे के विचारों को जान पाए और अपने विचारों को अच्छी प्रकार से उसके सामने व्यक्त कर पाए, ये आपका ठीक है। अप्रत्यक्ष निर्देश देना, क्यों देगा अप्रत्यक्ष निर्देश? हम उसको डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन देंगे, ना कि इनडायरेक्ट इंस्ट्रक्शन देंगे, ठीक है। यानी बच्चों की क्षमताओं के अकॉर्डिंग उसको देंगे, ठीक है। ऐसे इंस्ट्रक्शन दे दिए जो इनडायरेक्ट है, जो आपके संदर्भ से अलग हटके है, तो ऐसे हम उसको नहीं देंगे। विद्यार्थियों को स्वायत्तता व लचीलापन देना बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ पर उनको स्वायत्तता देने की बात कही जा रही है कि बेटा अपने आप भी कुछ करो, yes you can do it do it. यहां पर एक बात कही जाती है जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको एक बात ध्यान रखनी है, प्रत्येक बच्चे में सीखने की क्षमता है, ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। और ये क्यों ध्यान रखनी है? क्योंकि आपके सर ने कहा है हमारा बच्चा सबसे अलग है, हमारे बच्चे के अंदर क्षमता होती है, ठीक है। हालांकि स्टेटमेंट कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने दिया हुआ है, बट सीटेट के अंदर इतना डिटेल में नहीं आता, ठीक है। तो हर बच्चे की आपको स्वायत्तता को सम्मान देना है, लचीलापन देना है। अब बताओ भाई सारा क्या होगा? सारे मैंने आपके सामने बता दिया किसके साथ जा रहे हो, ठीक है। थर्ड थर्ड के साथ आप लोग जा रहे हो, यानी कि पहला, तीसरा और पांचवा। तो दूसरा भाई अनदेखा हम उसको नहीं कर सकते, और चौथा अप्रत्यक्ष निर्देश की जगह हम उसको डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन देना है। तो थर्ड आंसर यहां पर आपने बिल्कुल सही लगाया है। अगला देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि विद्यार्थियों के अधिगम को सहज और सुगम बनाने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए। बताओ क्या करना चाहिए? क्या विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान की अनदेखी करनी चाहिए? अजी हमारे बच्चे या बच्चे से जुड़ी किसी भी चीज की अनदेखी नहीं हो सकती। वाक्य विन्यास और संरचना स्पष्ट नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए? कौन काम करेगा, ठीक है, तुम नहीं करोगे मतलब टीचर के लिए बोला है, टीचर नहीं करेगा तो और कौन करेगा, ठीक है। अधिगम के अति सामान्यकरण और निस्तारण को कम करना चाहिए। क्यों कम करना चाहिए? ज्यादा करना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा हमारे बच्चों को समझाओ, ज्यादा से ज्यादा लर्निंग के कंसेप्ट बताओ ताकि बच्चा अपने कंसेप्ट का जनरलाइजेशन कर सके, विस्तारित उसको कर सके। कम नहीं करना चाहिए। विषय से संबंधित शब्द जाल के प्रयोग से बचाना चाहिए। हाँ, हमारे बच्चों को बचाओ, ठीक है, हर प्रकार के जाल से हमारे बच्चों को बताओ बचाओ, चाहे आपका शब्द जाल हो जहां पर बच्चा शब्दों के अंदर फंस जाता है, समझ ही नहीं पाता किस शब्द का अर्थ क्या निकल रहा है, तो ये आपका क्या है, ये आपका ठीक है पॉजिटिव। और यहाँ पर किसके अनदेखी नहीं करनी चाहिए, इसके अनदेखी नहीं करनी चाहिए, हमें अपने बच्चों को बताना है। तो आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ आंसर सही हो जाएगा, ठीक है।
आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहां पर दिया हुआ है, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि शिक्षक बच्चों को विभिन्न रंगों वाली चिकनी मिट्टी देकर कहती है कि उनके मन में जो आता है वह बनाए। इसके माध्यम से वह बच्चों में डैश को बढ़ावा देती है। किसको बढ़ावा देती है? सृजनात्मकता को बढ़ावा देती है, क्रिएटिविटी को, रटना को, असहयोग को या फिर अनुशासनहीनता को, ठीक है। हमारे हाथ में चिकनी मिट्टी हो जाएगी तो आप लोग क्या बनाओगे? तो चिकनी मिट्टी से हम पता है क्या कोशिश करते थे, बॉल बनाते थे, बॉल, कोई पिस्टल बनाता था जो बंदूक होती कोई वो बनाता था, कोई घोड़े बनाता था, ठीक है। एक लड़की घर बनाती थी, मैंने उसमें पत्थर देकर मार दिया, ठीक है। तो मतलब इस प्रकार की क्रिएटिविटी कुछ ना कुछ बच्चा करता था। तो यहाँ पर जो टीचर करा रही है वो उनकी क्रिएटिविटी यहाँ पर करा रही है, उनको रोट मेमोराइजेशन नहीं करानी जो आपका नेगेटिव होता है। बच्चों को चीजें रटानी नहीं है, समझानी जिसमें बच्चा क्रिएटिविटी कर सके। बच्चों के नॉन कोऑपरेशन नहीं, कोऑपरेशन की बात होती है आपके, और बच्चों को यहाँ पर अनुशासनहीनता नहीं, इनडिसिप्लिन की यहाँ पर बात नहीं कर रही है वो आपकी। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका क्रिएटिव हो जाएगा। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है, क्या आपको बच्चों को डिसिप्लिन में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए? कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ। बच्चों को यहाँ पर डिसिप्लिन में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए? और अगर बच्चा डिसिप्लिन में नहीं रहता तो क्या आप उसको यहाँ पर पनिशमेंट यानी कि सजा उनको देनी चाहिए? ये जरा कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर बताइए, फिर चेक करता हूं आप लोग क्या क्या दे रहे हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 निम्न में से कौन सी शिक्षा शास्त्रीय रणनीति को बढ़ावा देती है? वही तो आज लोग हम पढ़ रहे हैं। कौन कौन सी वो पेडागोजिकल स्ट्रेटेजी है जिनके बारे में आपको जानना है ताकि आप लोग अपने एग्जाम के अंदर क्वेश्चन का सही आंसर दे सको। तो जिनके बारे में शिक्षा नीति भी कहते हैं, क्योंकि आज की हमारी संपूर्ण क्लास का आधार ही आपकी शिक्षा नीति और एनसीएफ है। यहां पर पहला दिया हुआ है ड्रिल एंड प्रैक्टिस। मैंने कहा था जहां भी ड्रिल एंड प्रैक्टिस दिखे इसके अंदर ड्रिल कर देना, ये आपका नेगेटिव है। दूसरा है रोट मेमोराइजेशन, यानी चीजों को रटाना नहीं है, चीजों को समझाना है, ये भी आपका नेगेटिव है। इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग और आपका डिस्कशन मेथड जिनके बारे में बात की गई है, या जहां पर बच्चा अपना क्वेश्चन पुटअप करे, जहां पर बच्चा आपस में चर्चाओं के माध्यम से सीखे, इन चीजों को यहां पर ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा देने की बात कही जा रही है। तो आंसर आपका थर्ड और फोर्थ आंसर यहां पर सही हो जाएगा, केवल थर्ड और फोर्थ यानी कि थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल ठीक बात जा रहे हो, ठीक है। चलिए, ये जो कह रहे हो ना कि आज सारे सर, आज सर सही जा रहे हैं सारे, आगे आगे देखना संपूर्ण के अंदर ना तेल निकाला। आज तो मैंने खुद ही कहा है आपका इजी टू मॉडरेट है, आज आपको हार्ड क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि टीचर स्टूडेंट के रिलेशन की बात करी जा रही है आज की क्लास के अंदर, ठीक है। आने तो अगली वाली संपूर्ण, फिर बताते हैं कितना आसान लगेगा आपको। बच्चों में समस्या समाधान कौशल को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी तरीका है? बताओ, समस्या आपके सामने क्या है? समस्या है सीटेट का एग्जाम, तो इसके समाधान कौशल को बढ़ाने के लिए कौन सा तरीका इफेक्टिव रहेगा? स्वतंत्र चिंतन को हतोत्साहित करना है। यार यहां पर हमारा बच्चा अगर खुद सोच रहा है, अपने आप सोच रहा है और तुम उसको डिस्करेज कर रहे हो, आपको उसको एनकरेज करना है, क्यों? हमारा बच्चा है। <laughs> ये वाली बात भी है। और दूसरी बात, आपकी शिक्षा नीति भी इसके बारे में कहती है कि अगर बच्चा कुछ भी स्वतंत्र चिंतन कर रहा है या क्रिटिकल थिंकिंग कर रहा है तो उसको ज्यादा से ज्यादा आपको एनकरेज करना है, प्रोत्साहित करना है, ना कि हतोत्साहित करना है, ठीक है।
और घोषणात्मक ज्ञान पर ध्यान केंद्रित करना। देखो ये ठीक है आपका, डिक्लेरेटिव नॉलेज पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। डिक्लेरेटिव नॉलेज का मतलब है वो नॉलेज जो किसी कंसेप्ट से जुड़े हुए सारे पहलुओं के बारे में ज्ञान आपको अर्जित कराती हो, ठीक है। मान लीजिए आप कोई कंसेप्ट समझ रहे हो, मान लीजिए एनईपी 2020 समझ रहे हो, तो इसके सारे पहलू के बारे में आपको जो ज्ञान अर्जित कराए वो आपका डिक्लेरेटिव नॉलेज यानी कि घोषणात्मक ज्ञान होता है। बट इसने कह दिया कि हमारे बच्चा जो सोच रहा है उसको डिस्करेज करना है। अब चाहे डिक्लेरेटिव हो, फिक्लेरेटिव हो, डिक्लेरेटिव हो, हमारे बच्चे की किसी भी चीज को हमको हतोत्साहित नहीं करना, तो आपका नेगेटिव है। दूसरा है कठिन समस्याओं से बचने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करना। क्यों भाई कठिन समस्याओं से क्यों बचा जाए? जब तक हमारा बच्चा कठिन समस्याओं में नहीं पड़ेगा, उनके अंदर गलतियां नहीं करेगा, उनको सीखेगा नहीं, उनका समाधान नहीं करेगा, तो तब तक कैसे करेगा? तो उनको प्रोत्साहित करना कठिन समस्याओं से बचने के लिए नहीं, कुदा दो अपने बच्चों को इसके अंदर, ठीक है। उन्हें समस्याओं का तैयार समाधान उपलब्ध कराना, ये वाला काम नहीं कराना। ये परमिसिव टाइप का आपके पेरेंट्स होते हैं, पता है कैसे पेरेंट्स होते हैं? इनका बच्चा अगर थोड़ा सा भी गिर जाता है ना, हल्की सी भी खरोच लग जाती है, अरे मेरे बेटे को चोट लग गई, ठीक है, तुरंत उसको हॉस्पिटल में लेकर जाएगा। गांव देहात के अंदर इतना इतना खून निकल जाता है, मिट्टी लगाकर उसके ऊपर खेल खत्म, या वो हल्दी लगा लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे परमिसिव टाइप का आपको पेरेंट्स नहीं बनने, ना ही अपने बच्चों को बनाना, ठीक है। तो उन्हें समस्याओं का तैयार समाधान उपलब्ध नहीं कराना, जब वो खुद अपना सोच विचार करके मेहनत करके समस्या का समाधान करे, वो आपके लिए बढ़िया है। उन्हें बुद्धि मंथन करने और सहज अनुमान लगाने के लिए अवसर देना बिल्कुल ठीक बात है। यहां पर वर्ड आ गया ब्रेन स्टॉर्मिंग, जहां पर बच्चा खुद अपने आप दिमाग के अंदर तर्क विचारों, तर्क वितर्क का अपना विचारों का तूफान लेकर आए और फिर समस्या का समाधान करे, तो ये आपका सबसे बढ़िया मेथड है। तो राइट आंसर आपका फोर्थ यानी कि डीडी राइट आंसर आपके सामने हो जाएगा, जिसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। ठीक है भाई, आगे देखते हैं, अगला देखते हैं, अगला आपके सामने क्या दिया हुआ है, जरा इसके ऊपर नजर डालते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, ठीक है। तीस क्वेश्चन में समझना कि आज की वीडियो के अंदर बस तीस क्वेश्चन का काम खत्म, ठीक है। संपूर्ण क्लास चल रही है, बड़ी बड़ी क्लास चलेगी आपकी, ठीक। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही का विकल्प का चयन करिए। अभी करते हैं। अभिकथन अजर्शन आपको दिया है कि शिक्षकों को सार्थक वातावरण बनाना चाहिए, बिल्कुल बता बनाना चाहिए। क्यों? हमारा बच्चा है भाई, सार्थक वातावरण बनाएगा यानी ऐसा कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाएगा जो हमारे बच्चों के अनुरूप हो, जिसमें सभी बच्चों की सक्रिय भागीदारी और इंगेजमेंट यानी संलग्नता हो, बिल्कुल करेगा भाई आपका, ये टीचर को करना ही पड़ेगा, ठीक है। आपका अजर्शन ठीक दे दिया। अब इसमें रीजन यानी कारण दिया हुआ है, सभी बच्चे आंतरिक रूप से सीखने के लिए प्रेरित होते हैं और सीखने में सक्षम होते हैं। क्यों भाई, आप लोग सभी आंतरिक रूप से सीखने के लिए सक्षम हो? ज्यादातर बच्चे जो है इंटरनली रूप से सीखने के लिए अपना प्रेरित होते हैं, ठीक है। अगर सभी बच्चों की जगह ये ज्यादातर कहता तो ज्यादा वो अप्रोप्रिएट यहां पर बन जाता। और यहां पर इसीलिए हमें बच्चों को एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट यानी कि सार्थक वातावरण उनको देना चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, दोनों ठीक कर सकते हो और इसकी आर ए की सही व्याख्या भी है, तो आप लोग सेकंड के साथ जा सकते हो, जो कि ऑलरेडी आप लोग यहां पर सेकंड के साथ जा रहे हो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं भाई आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर क्या दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसे प्रश्न का उदाहरण है जिसमें विद्यार्थियों को अपनी सोच पर विचार करने की आवश्यकता होती है।
पहला, वाक्य में संज्ञा और क्रिया के बीच क्या संबंध है, क्रिया की डेफिनेशन क्या है, आप वर्ब को वर्तमान काल से कैसे बदल सकते हैं, या कक्षा की शुरुआत से क्रियाओं के उपयोग के बारे में आपकी समझ कैसे बदलती है। देखिए, एक आपके सामने एक महत्वपूर्ण कंसेप्ट आता है जब आपके कॉग्निटिव डेवलपमेंट की आप बात करते हो, जिसमें आपका मानसिक विकास होता है। तो मानसिक विकास के लिए आप लोग मेंटल प्रोसेस करते हो, यानी ये अपना मस्तिष्क से जुड़ी प्रक्रिया करते हो। तो जब आप मस्तिष्क से जुड़ी प्रक्रिया करते हो, मान लीजिए आप लोग तर्क करते हो, चिंतन करते हो, तो जब आप लोग चिंतन करते हो और चिंतन के अंदर इतने खो जाते हो, इसके अंदर इतना डीपली पढ़ना पड़ जाते हो, इस किसी भी टॉपिक के ऊपर चिंतन करते करते उसके सभी पहलू के बारे में आप सोचना शुरू कर देते हो, यानी अपने चिंतन के बारे में चिंतन करना शुरू कर देते हो, अपनी सोच के बारे में सोचना शुरू कर देते हो, तो इसको कहा जाता है आपका मेटाकॉग्निशन। इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है इसका मेटाकॉग्निशन, इसको यहां पर कहा जाता है। जैसे अभी हम लोग चिंतन कर रहे हैं, भैया आज आपकी संपूर्ण क्लास है जिसके अंदर टीचर स्टूडेंट का रिलेशन होगा, और उसके बाद आपकी और संपूर्ण क्लास आएगी, फिर मैराथन क्लास आएगी। तो आप सिर्फ एक चीज के ऊपर चिंतन ना करके उससे जुड़े सभी चीजों के ऊपर चिंतन करना शुरू कर दिया। यही बात यह कह रही है कि कौन से पर्सन का एग्जाम्पल है जिसमें विद्यार्थी को अपनी सोच पर विचार करने की आवश्यकता है, अपनी सोच पर सोचने की आवश्यकता है। ठीक है, तो आपका फोर्थ आंसर यहां पर सही हो जाएगा, डीडी यहां पर आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। देखिए अब यहां पर क्वेश्चन एनसीएफ से लिया हुआ है, चाहे आपके पास ईवीएस हो, सोशल साइंस हो या साइंस हो, तो उस पर आधारित एनसीएफ क्या कहता है जरा उनके ऊपर नजर डालते हैं। एनसीएफ 2009 के पांच के अनुसार प्राइमरी लेवल पर ईवीएस के शिक्षण के क्या उद्देश्य है। एक नंबर का उद्देश्य आपका जरूर आएगा, ईवीएस का पूछ लेगा, मैथमेटिक्स पूछ लेगा, सोशल साइंस पूछ लेगा और साइंस पूछ लेगा। आपकी सभी प्रकार के सब्जेक्ट के अंदर एक नंबर का ऑब्जेक्टिव जरूर देखने को मिलता है। जैसे इसने ईवीएस का उद्देश्य पूछ लिया तो क्या होता है, पर्यावरणीय विषयों के संबंध में जानकारी का विकास करना, बिल्कुल ठीक बात है। चाहे आप ईवीएस पढ़ा रहे हो, सोशल साइंस पढ़ा रहे हो, साइंस पढ़ा रहे हो या मैथमेटिक्स भी उसको पढ़ा रहे हो, तो जो भी पर्यावरणीय विषय है उसके संबंध में बच्चों का क्या काम करना है, जानकारी देनी है, उसका विकास करना है। ठीक है, बच्चों की जिज्ञासा और सृजनात्मकता को पोषित करना है, बिल्कुल ठीक बात है। बच्चों को अपने एनवायरनमेंट से संबंधित बहुत चीजों के बारे में क्यूरियोसिटी रहती है, ठीक है, चाहे साइंस हो, सोशल साइंस हो, ईवीएस हो, यार ये चीज ऐसे क्यों है, ये ऐसे क्यों होती है, ठीक है, तो उसको आपको सृजनात्मकता को पोषित करना है, उसको बढ़ावा देना है। अगला है कि बच्चों की अधिगम अक्षमताओं को विशेषकर एक मूर्त अधिगम अनुभव द्वारा यहां पर बढ़ाना है। क्या ये बात यहां पर ठीक हो जाएगी? बिल्कुल ठीक हो जाएगी। देखिए अगर मैं बात करूं इसकी प्राइमरी की बात हो रही है, अगर अपर प्राइमरी की हो जाती तो थोड़ा ऑप्शन आपका बदल जाता। हमें बच्चों को कैसे समझाना है, अधिगम क्षमताओं को एक मूर्त अधिगम अनुभव द्वारा उसको बढ़ाना है, क्योंकि जो छोटा बच्चा चीजें सीखता है वो कंक्रीट वे में सीखता है, यानी जो चीज उसको दिख दिख रही है, जो उसको पकड़ पा रहा है। तो आपने देखा होगा जो बच्चा प्राइमरी लेवल पर सीखता है आपका मूर्त से अमूर्त की ओर सीखता है, यानी कंक्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट होता है। तो ये भी आपका ठीक है। विद्यार्थियों को एक रेखीय अभिज्ञता देना, देखिए जो बच्चा यहाँ पर जैसे उसकी लर्निंग की बात कही जाती है ना, तो उसको कोई चीज सिखानी है, लर्न करानी है, तो एक लीनियर में नहीं होती, एक रेखीय नहीं होती, उसके अंदर आपका उतार चढ़ाव होते रहते हैं। या आपने देखा होगा जो आपका डेवलपमेंट मैंने पढ़ाया था, जो आपका क्या होता है स्पायरल होता है, यानी कि आपका अनुभव पर आधारित होता है। डी गलत है और आपका ए बी सी यहां पर सही है। तो ए बी सी कहां पे है, ए बी सी, यानी फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं भाई आपके नेक्स्ट की ओर। अगला देखते हैं क्या आपके सामने दिया हुआ है। ये रहा नेक्स्ट। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है अभिकथन आपके सामने है जर्सन, एक शिक्षिका कक्षा को संवादात्मक बनाने के लिए, ठीक है, कैसी बात हो रही है, उसको संवादात्मक बनाने के लिए, ठीक है, इंटरेक्टिव बनाने के लिए बच्चों के आसपास के पर्यावरण से उदाहरण शामिल कर रही है। बिल्कुल ठीक बात है, बच्चों के आसपास से एग्जाम्पल उठानी चाहिए, मैं भी देता हूं ना, आपके आसपास से एग्जाम्पल आपको देता हूं। तो इसमें तर्क दिया हुआ है कि जो सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ की जो भूमिका होती है वो सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बिल्कुल ठीक बात है, तभी तो देखिए आप लोगों को जो एग्जाम्पल दिए जाते हैं या जो जिसके बारे में आपकी नीतियां या आपके करिकुलम कहते हैं नेशनल, तो ये कहते हैं कि बच्चों के वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके पढ़ाइए। जो आप बच्चों का एग्जाम्पल भी दे रहे हो वो उसके डेली लाइफ से कनेक्ट करने वाला चाहिए। तो सामाजिक सांस्कृतिक संपर्क सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, तो दोनों सही है और आर ए की सही <coughs> व्याख्या यहाँ पर कर रहा है। यहाँ पर आंसर आपका पहला आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर ए ए के साथ जा रहे हो, ठीक है। चलिए भाई, ये कह रहे हैं कि सर कब तक आएगी? अरे भाई अभी तो शुरू हुई है, ठीक है, अभी तो थर्टी वन है, अभी तो पिक्चर बाकी है दोस्त, ठीक है। <laughs> अगला क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पर आ गया, निम्न में से क्या बच्चे के समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करेगा? बताओ क्या काम करेगा? समस्या को सही पहचानना, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम. अगर समस्या को पहचान जाएगा तो बच्चा समस्या का समाधान कर लेगा, नहीं कर लेगा? कर लेगा, तो ये तो बाधा उत्पन्न नहीं करेगा, ठीक है, ये तो आपका पॉजिटिव है। समस्या को स्पष्टता से परिभाषित करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग का पहला स्टेप होता है आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, और प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के बाद दूसरा स्टेप होता है define the problem. Define the problem होने के बाद तीसरा स्टेप होता है जो बच्चा हाइपोथेसिस बनाता है, यानी कि फैक्ट ढूंढता है। उसके बाद जो चौथा स्टेप होता है वो बच्चा करता है अपना विश्लेषण करता है, एनालिसिस करता है। उसके बाद जो बच्चा काम करता है वो करता है अपना संश्लेषण करता है, सिंथेसिस करता है। और उसके बाद लास्ट में जब समस्या का समाधान होता है तो जो रिजल्ट आता है उस रिजल्ट का मूल्यांकन करता है। ये एक एक करके समस्या समाधान के मेथड मैंने आपको बताए हुए। तो यहां पर अगर समस्या को डिफाइन किया जा रहा है, परिभाषित किया जा रहा है, ये भी बिल्कुल ठीक है, यानी आपका पॉजिटिव है। पहले सुलझाई गई जो समस्या उससे मिलती जुलती समस्याओं के बारे में सोचना। यहां पर बात हो रही है आपके एनालॉजिकल थिंकिंग की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? यहां पर बात हो रही है भाई आपके एनालॉजिकल थिंकिंग की बात हो रही है। एक समस्या से मिलती जुलती समस्या का समाधान करना। जैसा आपके सामने एक समस्या सीटेट है, इससे मिलती जुलती समस्या, यानी आप लोगों ने मॉक टेस्ट लगा ली, एनालॉजिकल थिंकिंग कर रहे हो, तो ये भी हेल्प करता है, ये भी आपका पॉजिटिव है। ये भाई साहब बच्चा कि वस्तुओं के इस्तेमाल के पारंपरिक तरीके पर स्थिर रहना। क्यों भाई हमारा बच्चा क्यों काम करेगा? जब हमारे बच्चे को हमने रचनात्मक रूप से उसको पढ़ा रहे, क्रिएटिविटी को उसको बढ़ा रहे, तो समस्या के सिर्फ एक समाधान पर वो क्यों ध्यान केंद्रित करेगा? जो आपका एक वर्ड दिखा जाता है फिक्शनल फिक्सनेस, कार्यात्मक स्थिरता या प्रकार्यात्मक स्थिरता जिसको जाना जाता है, रिस्पॉन्स सेट की बात करते हो, तो यही आपका नेगेटिव हो जाएगा। और नेगेटिव का भाई जो बाधा उत्पन्न करेगा, ये बाधा उत्पन्न करेंगे, बाकी बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे।
अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट क्लास में सवाल पूछने के संदर्भ में सही नहीं है? चलिए देखते हैं भाई। विद्यार्थियों से प्रश्न के उत्तर पूछने का मुख्य उद्देश्य उनका परीक्षण करना होता है, इसलिए हम क्वेश्चन पूछते हैं, मैं आप लोगों से इसलिए क्वेश्चन पूछता हूं। या फिर विश्लेषणात्मक प्रश्न पूछने से विद्यार्थियों को समालोचनात्मक चिंतन में मदद मिलती है, या विद्यार्थियों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए कि बेटा और पूछ, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन मेरे से पूछ, ठीक है। या फिर वह प्रश्न जो विवेचन और आपके अनुप्रयोग पर आधारित होते हैं, उच्चतर श्रेणी के चिंतन कौशल को बढ़ावा देते हैं, यानी H O T S HOTS, higher order thinking skill, यानी उन कौशलों को यहाँ पर बढ़ावा देते हैं। तो यहाँ पर कौन सा सही नहीं है, नेगेटिव पूछा है, तो हम उनसे प्रश्न इसलिए नहीं पूछते ताकि हम बच्चों का यहाँ पर परीक्षण कर सके कि उनको कितना आया कितना नहीं आया। हम इनसे प्रश्न इसलिए पूछते हैं ताकि बच्चा अपने क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ा सके, उसमें हेल्प उसको मिल सके, ताकि हम बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए एनकरेज कर सके कि बेटा और पूछ, जैसा हमारे टीचर बोलते थे एक बार समझ में नहीं आया तो दस बार पूछना हमसे, ठीक है, ये वाली मेरे से मत कहना क्योंकि ऑनलाइन में नहीं करा पाऊंगा। और उनके जो हॉट्स होते हैं, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल होती है, उसको बढ़ावा दिया जाता है। तो ये आपका नेगेटिव है और नेगेटिव का भाई आंसर यही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, एक प्राथमिक विद्यालय की यानी प्राइमरी स्कूल की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनाने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित करती है? चाहे प्राथमिक लिख लीजिए चाहे उच्च प्राथमिक लिख लीजिए, तो किस प्रकार से हेल्प कर सकती है टीचर उनको एक अच्छा प्रॉब्लम सोल्वर बनाने में? प्रत्येक छोटे काम के लिए उसको भौतिक पुरस्कार देना। देखिए मैंने आपको बताई हुई है, जब आपके सामने पुरस्कार यानी रिवॉर्ड की बात आती है तो जो आपको पुरस्कार देनी चाहिए वो पार्शली देनी चाहिए, यानी बच्चे के किसी खास अचीवमेंट पर उसको पुरस्कार देनी चाहिए। मान लीजिए आपके सीटेट के एग्जाम के अंदर 140 नंबर आ गए तो मैं आपको पुरस्कार दूंगा, आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराऊंगा, कुछ आपको गिफ्ट दे दूंगा, शाबाशी आपको दे दूंगा। इस प्रकार से एक खास अचीवमेंट पर जो दिया हुआ पुरस्कार होता है वो आपका बेस्ट होता है, बजाय आप निरंतर रूप से जो उसको पुरस्कार देते हो। मान लीजिए आप हर क्वेश्चन के बाद आप आंसर दे रहे हो और मैं उसको हर बार कह रहा हूँ वाह बहुत बढ़िया, जियो जियो राजा जियो रानी, वो आपका रिवार्ड अच्छा नहीं माना जाएगा। पार्शली रिवार्ड जो दिए जाते हैं वो अच्छा माने जाते हैं। तो प्रत्येक छोटे कार्य के लिए उसको भौतिक पुरस्कार नहीं दूंगा। भौतिक पुरस्कार पैसा दे दिया, पेन दे दिया, ठीक है, ये बात कही जा रही है। आपको देते देते मैं लुट जाऊंगा, ठीक है। चालीस हजार बच्चे के करीब लाइव देख रहे हैं अभी। <laughs> अगला है केवल प्रक्रियात्मक ज्ञान पर बल देना। देखो यहां पर बात करी जा रही है आपके प्रोसीजरल नॉलेज की, वो नॉलेज जिसको एक प्रोसीजर के थ्रू सीखा जाता है। जैसे हम लोग अपने सीटेट के एग्जाम को कैसे उड़ाते हैं, एक प्रोसीजर के थ्रू उड़ाते हैं। पहले सिंपल क्लास चलती है, इजी क्लास चलती है, मॉडरेट चलती है। अब जैसा आपके सामने संपूर्ण क्लास आ गई, उसके बाद सभी सब्जेक्ट की संपूर्ण क्लास और बाद में मैराथन क्लास, ठीक है। ऐसे ही हम क्या काम करते हैं, अगर नॉलेज ग्रहण कर रहे हैं एक प्रोसीजर के थ्रू कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई इसने कहा केवल सिर्फ इसी पर महत्व देना चाहिए। अच्छा और कहा जाएंगे, गलत उत्तरों को अस्वीकार करके एवं दंडित करके, ये हमारे बच्चों को पनिशमेंट दे रहा है। चाहे अगर हमारे बच्चे ने गलत आंसर भी दे दिया ना, हम उसको पनिशमेंट नहीं दे सकते। अगर गलत दे दिया तो ठीक करा, तो हमारे बच्चे का ठीक करा, ठीक है। बच्चों को सहजना बच्चों को सहजनाभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके, बिल्कुल ठीक बात है। बच्चों से कहो कि बेटा खुद अनुमान लगा और खुद अनुमान लगाकर इस समस्या का समाधान कर, तभी तू अच्छा समस्या समाधान करता बन पाएगा, ना कि उसको पुरस्कार देकर, ना उसको पनिशमेंट करके और ना ही उसको सिर्फ प्रोसीजरल नॉलेज पर फोकस करके। प्रोसीजरल नॉलेज आपकी अच्छी होती है बट केवल इस पर ध्यान केंद्रित करने की बात है, तो ये भी आपके गलत है। तो आंसर इसमें डी डी यानी फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन कि विद्यार्थियों की सीखने की शैलियों में विविधता होती है, बिल्कुल ठीक बात है। आप सभी लोगों की जो लर्निंग स्टाइल्स होते हैं सभी के अलग अलग है। किसी को लेट कर पढ़ना पसंद है, किसी को कम आवाज में जो पढ़ना पसंद है, कोई तेज आवाज में जिसको पढ़ना पसंद है, किसी को लाइब्रेरी में पढ़ना पसंद है, ठीक है, कोई यहाँ पर बोल बोल के पढ़ता है। अच्छा, आप लोगों की लर्निंग स्टाइल क्या क्या है जरा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। जैसे मैं अपनी बताऊं, जो मैं मेरी लर्निंग स्टाइल है, मैं एकांत में पढ़ना पसंद करता हूँ जहां पर शोर ज्यादा ना हो, ठीक है, एकांत में पढ़ना पसंद करता हूँ, ज्यादातर रात में पढ़ना पसंद करता हूँ, ठीक है। आप लोग बताओ आपकी कैसी लर्निंग स्टाइल है। तो जो हमारी लर्निंग स्टाइल्स में जो विविधता होती है तो इसको महत्व दिया जाना चाहिए और मानव विविधता के प्रतिबिंब के रूप में देखना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, ये हमारे बच्चे की लर्निंग स्टाइल है तो उसको क्या काम करना चाहिए, उसको महत्व देना चाहिए और उसके आधार पर जो बच्चा यहाँ पर रिफ्लेक्शन कर रहा है ना, ठीक है, अपने अनुभव के आधार पर जो यहाँ पर चीजें सीख रहा है उसको भी यहाँ पर बढ़ाना चाहिए, ठीक है, उसको महत्व यहाँ पर देना चाहिए, उसको कभी उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, ठीक है, उसको शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान ध्यान में नहीं रखना चाहिए, गलत, उसको ध्यान में रखा जाना चाहिए कि हमारे बच्चे की लर्निंग स्टाइल कैसी है। कभी यार ऐसा तो नहीं सीख रहा कि अगर मैं, कुछ बच्चे कहते हैं सर आप तेज तेज पढ़ाइए, कुछ बच्चे कहते हैं सर आप बहुत आराम से पढ़ाइए, ठीक है, तो सभी की आपकी लर्निंग स्टाइल अलग है, तो मैं बीच का तरीका अपनाता हूं, ना ज्यादा तेज ना ज्यादा आराम से, ठीक है। उसको शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में बाधा और अवरोध के रूप में नहीं मानना चाहिए भाई, उसको एक संसाधन के रूप में मानना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे बच्चों की बात हो रही है लर्निंग स्टाइल की, तो आंसर यहां पर आपका फर्स्ट आंसर यहां पर सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया। एक प्रश्न उत्तर सत्र के दौरान एक टीचर केवल लड़कों को ही अपने भ्रम व प्रश्न पूछने के लिए अवसर दे रहा है, तो वह प्रत्यक्ष रूप से किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? उसने कह दिया सिर्फ लड़के क्वेश्चन पूछेंगे, लड़कियां क्वेश्चन नहीं पूछेगी, जबकि यहां पर टीचर स्टूडेंट के रिलेशन की आज इसके अंदर बात करी जा रही है। तो भाई आपको दोनों को महत्वपूर्ण मानना है, तो यहाँ पर लड़कियों को महत्वपूर्ण क्यों मान रहे हो भैया आप, ठीक है। तो यहाँ पर ये किस चीज को दर्शाता है? जेंडर इंपावरमेंट की बात हो रही है। जेंडर इंपावरमेंट की बात तब होती जब इनको कुछ बढ़ावा देने दिया जाता, दोनों जेंडर मेल और फीमेल को बढ़ावा देने की बात कही जाती है। ये तो एक तरीके से आपका जेंडर इक्वलिटी की बात नहीं हो रही है, ठीक है, दोनों जेंडर को यहाँ पर समान अधिकार नहीं दिए जा रहे, समान संसाधन नहीं दिए जा रहे, ये सीधी बात आपके जेंडर बाइस की हो रही है। तो आंसर इसके अंदर आपका जेंडर बाइस हो जाएगा, पेयर तो आपका बन ही नहीं रहा, तो थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। और एक टीचर को ध्यान रखना है, उसको किसी भी प्रकार से जेंडर बाइस नहीं करना। जैसा आपके एग्जाम में काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एनसीईआरटी किताबों में जो आपने कुछ पर्सनैलिटीज के बारे में पढ़ा होगा, तो वो पर्सनैलिटीज इसलिए दी जाती है, जैसा कल्पना चावला हो गई, सुनीता विलियम्स हो गई, विद्या प्रिज्म होगी, ताकि जो यहाँ पर स्कूल में आने वाली बच्चियां होती है उनसे मोटिवेट हो सके और वो जेंडर स्टीरियोटाइप को खत्म कर सके, जेंडर बायस को खत्म कर सके कि जो काम लड़कियां होकर ये कोई आसमान में जा रही है, कोई पहाड़ों पर जा रही है, माउंट एवरेस्ट पर जा रही है, हम क्यों नहीं जा सकती, ठीक है।
अब लड़के कहेंगे सर हमारा, भाई तुम तो पहले चढ़ाई कर देते हो, ठीक है, आसमान हो चाहे आपका आ, किसी पहाड़ पर जाने की बात हो, लेकिन एक जो जेंडर है फीमेल उसको इग्नोर शुरू से किया जाता है, ठीक है, तो वहां से बच्चा मोटिवेट हो सके, इसलिए ऐसे कैरेक्टर के बारे में एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है। जैसे राकेश शर्मा, लड़के उससे सीख सकते हैं। निम्नलिखित में से क्या एक प्रगतिशील कक्षा की विशेषता होती है? हमें बच्चों के लिए कैसी क्लासरूम की बात होती है? प्रोग्रेसिव क्लासरूम की बात होनी है, जहां पर बच्चे की मोटिवेशन उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, उसकी क्षमताओं के अकॉर्डिंग उसको शिक्षण दे रहे हैं, और जहां पर आपके चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की जो बात करती है। तो प्रोग्रेसिव क्लासरूम की क्या विशेषता होती है? शिक्षिका पूरी तरीके से कक्षा को कंट्रोल करती है। ये हमारे बच्चों को कंट्रोल कर ही नहीं सकती, हमारे बच्चों को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, दुनिया के अंदर कोई ताकत नहीं है जो हमारे बच्चों को कंट्रोल कर सके। बच्चों की भागीदारी न्यूनतम है, गलत। बच्चों की जो भागीदारी वो मिनिमम नहीं होती, ठीक है, न्यूनतम नहीं होती। प्रगतिशील एजुकेशन के अंदर बच्चों की भागीदारी ज्यादा से ज्यादा आपको देखने को मिलती है। गतिविधियां या कार्य करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है, बिल्कुल ठीक बात है। यानी आपके बात हो रही है फॉर्मेटिव असेसमेंट की बात हो रही है कि एक्टिविटीज के दौरान, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान ही हम उनका मूल्यांकन करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। समय सारणी यानी जो आपका टाइम टेबल होता है और जो आपका सीटिंग अरेंजमेंट होता है वो आपका फिक्स नहीं होता, वो आपका फ्लेक्सिबल होता है। वो क्या होता है? वो आपका रहता है फ्लेक्सिबल होता है, जहां पर हम बच्चे की क्षमता के अकॉर्डिंग टाइम टेबल और जो आपकी सीटिंग अरेंजमेंट होता है उसमें बदलाव कर सके। अगर कोई मान लीजिए बच्चे बहुत दूर से आ रहे हैं तो इस प्रकार का टाइम टेबल होना चाहिए, उनके लिए अवस्था होनी चाहिए ताकि उनको सहूलियत दे सके। अगर कोई बच्चों को दिखने के अंदर, सुनने के अंदर दिक्कत है और वो पीछे बैठ रहा है तो उनको आगे बैठा लीजिए, ठीक है। तो ये सिटिंग अरेंजमेंट या टाइम टेबल आपका फ्लेक्सिबल होना चाहिए, ना कि आपका रिगिड होना चाहिए, यानी कि आपका कठोर नहीं होना चाहिए। तो आंसर क्या होगा इसके अंदर भाई आपका? कौन सी विशेषता होती है? थर्ड विशेषता होती है, आंसर आपका थर्ड से हो जाएगा। मेरी बात ध्यान से पढ़िए, सिर्फ क्वेश्चन के आंसर देके मत खत्म करिए। क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शन दिए हुए ना, उन ऑप्शन को भी अच्छे तरीके से चीर फाड़ कर दो, तो आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा Pedagogy का। अगर सिर्फ क्वेश्चन पढ़ रहे हो, आंसर दे रहे हो, ऐसा तो पता नहीं दुनिया भर के क्वेश्चन बन जाएंगे। लेकिन अगर आप एक बार कंसेप्ट समझ गए कि यार किस कंसेप्ट के माध्यम से हमें देना है, कौन सी अप्रोच यूज करनी है, मैं कहता हूं दुनिया भर के कितने भी क्वेश्चन आपसे पूछ ले, आप आंसर गलत नहीं देने के, ठीक है। तो हो सके जितना भी क्वेश्चन को डिटेल में समझिए, ऑप्शन को सभी को आप लोग समझिए। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि विद्यार्थियों द्वारा ग्रहण की गई वैकल्पिक धारणाएं, जो अलग-अलग प्रकार के बिलीफ्स होते हैं, बच्चे के अल्टरनेटिव बिलीफ की बात हो रही है, उसको संबोधित करने के लिए निम्नलिखित में से क्या महत्वपूर्ण है। जैसा आप लोगों की अलग-अलग धारणा है कि क्या सर जी सिर्फ मैराथन क्लास करने से पास हो जाएंगे, सर सिर्फ आपके बैच लेने से हमारे 140 आ जाएंगे, आप लोगों की अलग-अलग वैकल्पिक धारणा है। तो ये पूछा है उसके लिए क्या महत्वपूर्ण है। ऐसी परिस्थितियां बनाना जहां विद्यार्थी अपने विचार व्यक्त करने के लिए प्रतिबंधित महसूस कर सके। हम अपने बच्चा बच्चे से जुड़ी किसी भी चीज को प्रतिबंधित महसूस नहीं करा सकते। अगला है कंटेंट को शिक्षक केंद्रित शिक्षा शास्त्र के माध्यम से पढ़ाना, शिक्षक केंद्रित नहीं बाल केंद्रित के माध्यम से पढ़ाना, ठीक है, गलत।
ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न करना जहां विद्यार्थी वैकल्पिक धारणाओं को व्यक्त कर सके, बिल्कुल ठीक बात है। अगर उसके पास में कुछ वैकल्पिक धारणाएं आ रही है तो उनको यहां पर बच्चा एक्सप्रेस कर सके, तो ये आपका ठीक है, पॉजिटिव है। अधिगम प्रक्रिया में विद्यार्थियों के सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ की भूमिका की उपेक्षा करना, उनको इग्नोर करना, हम उनको किसी भी चीज को सामाजिक सांस्कृतिक कैसे भी परिप्रेक्ष्य को उसको इग्नोर नहीं कर सकते। तो आंसर इसके अंदर आपका थर्ड यहां पर आंसर सही हो जाएगा। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहां पर जा रहे हो थर्ड के साथ, ठीक है। वेरी गुड भाई, सी सी आप लोग यहां पर लगा रहे हो, ठीक है। सर छह हजार कम हो गए, कोई बात नहीं भाई <laughs> चौंतीस हजार आप लोग हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। लास्ट तक बने रहते हो। आप लोगों ने देखा हो जो बड़ी बड़ी मैराथन क्लास चलती है, सात सात, पिछली बार मैंने सात घंटे की मैराथन क्लास ली, तो रात के मुझे लग रहा है शायद दो बजे के आसपास हुई होगी, तब तक बच्चे जगे हुए थे। कुछ बच्चे ऐसे थे कि सर मैं खेत में बैठा हूँ, <laughs> मैंने कहा क्यों बैठा है? कह रहा सर यहाँ पर नेट आते इसलिए बैठा हूँ और लास्ट तक रहूंगा जब तक आप मैराथन क्लास खत्म नहीं करते। जब हम मेहनत कर सकते तो आप क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। तो बड़ा अच्छा लगता है मतलब ये देख के इतने पढ़ने वाले बच्चे। और इस साल बहुत बच्चों का मतलब सिलेक्शन हुआ है, बीपीएससी दो फेज के अंदर हुआ है, केवीएस के अंदर हुआ है। अभी आप लोग देखना, अभी मैंने चैनल पर उनके डालने शुरू नहीं करे इंटरव्यू, ठीक है। दो चार डाल के क्या काम करूंगा, अभी जब आपको देखेंगे ना अच्छे खासे, जब आपको पता लगेगा, आप उनसे मोटिवेट होंगे, ठीक है। एनईपी 2020 प्रस्तावित करती है कि जो मूल्यांकन होता है, अब देखें एनईपी 2020 में बच्चों के मूल्यांकन की बात कही जा रही है, या जैसे उनके लिए मैंने बताया था फॉर्मेटिव और समेटिव की बात हो रही थी, तो फॉर्मेटिव को बढ़ाने की बात कही जा रही थी और समेटिव को कम, यानी कि आपका जो इसके अंदर मूल्यांकन होने चाहिए वो बच्चों की आवश्यकताओं के लिए होना चाहिए, बच्चों की कमियां निकालने के लिए नहीं होना चाहिए, बच्चों को रिमीडियल टीचिंग देने के लिए होना चाहिए, और बच्चों के लिए एक खास निश्चित अवधि के लिए यहां पर होना चाहिए, जिसके बारे में आपका पोर्टफोलियो बात करता है, ठीक है। जिसके बारे में आपका कौन बात करता है, पोर्टफोलियो, यानी जो आपकी फाइल और फोल्डर होता है, ये एक निश्चित समय अवधि के लिए बनाया गया पोर्टफोलियो होता है, जिसमें बच्चे से जुड़ी सभी जानकारी होती है और जो बच्चे का असेसमेंट करने का सबसे बढ़िया तरीका होता है। तो इस पोर्टफोलियो के बारे में आपके एनईपी 2020 में कही गई है। तो शैक्षणिक वर्ष में एक बार ली जाने वाली औपचारिक परीक्षाओं के माध्यम से किया जाना चाहिए, गलत, यानी ये बात हो रही है यहां पर आपके समेटिव असेसमेंट की, ये आपका गलत हो जाएगा। अगला है एक निश्चित अवधि में बच्चे की प्रगति का पता लगाने के लिए महत्वपूर्ण है, बिल्कुल ठीक है, जो अभी मैंने आपको बताया पोर्टफोलियो, तो सेकंड आंसर सही हो जाएगा। सभी शैक्षिक गतिविधियों का केंद्र होना चाहिए, जी नहीं। योग्यता के क्रम में बच्चों को रैंक देना, हम बच्चों को किसी भी आधार पर रैंक नहीं देने के, जैसे हमें हमारे पेरेंट्स रैंक देते थे, टीचर रैंक देते थे, देखो फर्स्ट आ गया, वो सेकंड आ गई, वो थर्ड आ गया और तेरा कुछ भी नहीं आया, तो बीसवें नंबर पर आया, नाक कटा दी, ठीक है। तो पता नहीं कहाँ नाक कट गई, तो रैंक नहीं देनी, तो आंसर आपका सेकंड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, ठीक है। इट्स फोर सर, आज आपने मेरा कमेंट पढ़ा। भाई आप लोग देखो, खुद सोचो, आज आप क्लास के अंदर चालीस हजार लाइव थे, तो सोचो मैं चालीस हजार बच्चे का कमेंट एक साथ पढ़ सकता हूँ। चालीस हजार आबादी इतनी, आपके कई गांव मिलाकर चालीस हजार लोग बनेंगे। तो आप लोग जो अभी चालीस हजार के करीब आए थे, और जब हम लोग टारगेट लेकर चल रहे हैं ना एक लाख के करीब का, आपका किसी किसी का तो जिले के बराबर हो जाएंगे, इतने बच्चे हो जाएंगे एक साथ में। तो क्या सभी के कमेंट पढ़वाना पॉसिबल है? तो आप लोग नाराज मत हुआ करो कि सर मेरा कमेंट नहीं पढ़ रहे, मेरा नाम नहीं पढ़ रहे, ठीक है।
देखिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन का आकलन करने के लिए अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका चयन करना चाहिए। अब बच्चा यहाँ पर क्रिटिकल थिंकिंग कर रहा है तो उस क्रिटिकल थिंकिंग का आपको असेसमेंट करना है, तो आप किस चीज का चयन करोगे? क्रिटिकल थिंकिंग के अंदर क्या होती है? क्रिएटिविटी होती है, जहां पर बच्चा किसी समस्या का समाधान एक से ज्यादा तरीके से करता है, क्रिएटिविटी के माध्यम से करता है। तो आप लोग यहां पर उसका आकलन किस प्रकार से करोगे वो आपको बताना है। क्या आप लोग यहाँ पर ओपन एंडेड क्वेश्चन से करोगे? बिल्कुल ठीक बात है, ओपन एंडेड क्वेश्चन वो क्वेश्चन होते हैं जिसका आंसर जो होता है एक से ज्यादा होता है, बिल्कुल ठीक करेंगे, इसके अंदर क्रिएटिविटी आ जाती है। और जिसके अंदर आपकी रिक्वायर्ड होती है डाइवर्जेंट थिंकिंग, यानी कि अपसारित चिंतन होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है भाई, दोनों के दोनों पॉजिटिव आ गए, जो किससे संबंधित होते हैं? आपकी समालोचनात्मक यानी कि क्रिटिकल थिंकिंग से संबंधित होते हैं। आपका आंसर पहला ही सही हो जाएगा। जैसे इसमें दिया हुआ है कि वे प्रश्न जिनका उत्तर हाँ या ना में होता है, ऑब्जेक्टिव होते हैं, क्लोज एंडेड होते हैं, गलत। एक शब्द के जवाब वाले प्रश्न क्लोज एंडेड गलत। वे प्रश्न जिनमें केवल घोषणात्मक ज्ञान का प्रत्यास्मरण शामिल होता है, गलत। केवल डिक्लेरेटिव नॉलेज नहीं, सभी प्रकार की नॉलेज। इससे पहले जो क्वेश्चन गया था उसमें केवल प्रोसीजरल नॉलेज की बात आई थी, इसलिए वो गलत हो गया। इसमें केवल डिक्लेरेटिव नॉलेज की बात आ गई तो ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर इसके अंदर आपका पहला यहां पर सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। अभिकथन अजर्शन दिया है कि सुविधा वंचित समूह से आने वाले विद्यार्थी जिनके पास सुविधाएं नहीं है, ठीक है, यानी जो गरीब घर से बच्चे आ रहे हैं, उनकी आवश्यकताओं को संबोधित करने के लिए टीचर को उनके सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों को जानना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, क्यों जानना चाहिए? हमारा बच्चा है, चाहे अमीर हो गरीब हो, हमें फर्क नहीं पड़ता, हमारे बच्चे की आवश्यकता को जानो और फिर आवश्यकताओं की उसकी पूरी करो, तभी तो इंक्लूसिव क्लासरूम बनेगी। इंक्लूसिव क्लासरूम ये कहता है कि जहां पर बच्चों को जो भी नीड हो उसको वही सुविधा वो उपलब्ध कराई जाए। वरना आप लोगों ने देखा होगा जो उसको इंटीग्रेट करके जो पढ़ाया जाता था, जो इंटीग्रेटेड एजुकेशन होती थी, उसमें बच्चे की आवश्यकता के लिए उसे दूसरी जगह जाना पड़ता था। अब वहां पर जितनी भी आवश्यकता की जरूरत होगी बच्चों को उसी क्लासरूम में उसी स्कूल के अंदर मिलेगी, तो ये आपका इसलिए बेस्ट माना जाता है, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, उसकी सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भों को जानना चाहिए। अब कारण इसमें दिया हुआ है कि पाठ्यचर्या की जो अभिकल्पना होती है, जो करिकुलम रहता है, ठीक है, उसको इस प्रकार से डिजाइन किया जाता है जो औसत विद्यार्थियों को यानी एवरेज स्टूडेंट्स को ध्यान में रखकर करना चाहिए। गलत, एवरेज स्टूडेंट्स को ध्यान में रखकर करिकुलम को डिजाइन नहीं करना चाहिए, सभी बच्चों की क्षमताओं को ध्यान में रखकर करिकुलम को डिजाइन करना चाहिए और अगर जरूरत पड़े तो उस करिकुलम के अंदर आपको संशोधन भी करना चाहिए, ठीक है। तो ये तो यार आपका गलत है और ये ठीक है, तो ए सही है लेकिन आर गलत है। थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो? थर्ड के साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, अभिकथन यानी कि अजर्शन आपके सामने दिया हुआ है। टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान एक टीचर को विद्यार्थियों को उनकी भ्रांतियों यानी जो उनके मिसकंसेप्शन होते हैं, ठीक है, और बहुत सारे मिसकंसेप्शन होते हैं बच्चे के, मिसकंसेप्शन और जो उनकी वैकल्पिक अवधारणाएं होती है, यानी जो उनके अल्टरनेटिव कंसेप्शन होते हैं, ठीक है, उसको साझा करने का अवसर देना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है। जब आप बच्चों को पढ़ाओगे, खासकर छोटे बच्चों को, तो अलग अलग प्रकार के उसका मिसकंसेप्शन होते हैं। मैंने कहा ना, बच्चा जब स्कूल में ले आता है तो अपने कुछ मिसकंसेप्शन भी लेकर आता है। तो एक टीचर को क्या काम करनी चाहिए, उसके मिसकंसेप्शन को महत्वपूर्ण माननी चाहिए और उस मिसकंसेप्शन को फिर समाधान करना चाहिए और उसको इंकरेज करना चाहिए कि बेटा और तो कोई मिसकंसेप्शन नहीं है, मैं सोल्व कर दूंगा, ठीक है। तो इसको आपको क्या काम करना चाहिए, उन अवधारणाओं को साझा करने का अवसर देना चाहिए कि बेटा और बता, कोई और मिसकंसेप्शन तो नहीं है। तो ये यहां पर आपका अजर्शन यानी अभिकथन ठीक हो जाएगा। इसमें तर्क ये दिया है कि जो आपके मिसकंसेप्शन होते हैं और जो वैकल्पिक अवधारणाएं होती है, अल्टरनेटिव जो आपके कंसेप्शन होते हैं, ये हमेशा आधारहीन होती है, गलत, और सीखने की प्रक्रिया में महत्वहीन होती है, गलत। जो बच्चे के मिसकंसेप्शन होते हैं ना, देखिए कभी आप लोगों ने एक चीज को नोटिस किया है, कभी कभी छोटा बच्चा भी ऐसी बात बोल जाता है जो बड़े बड़े ज्ञानी लोगों को नहीं पता होती। तो बहुत मिसकंसेप्शन बच्चे के पास ऐसे होते हैं, ठीक है। तो आपको कभी भी उसको बिना बेस के नहीं मानना, आधारहीन नहीं मानना। तो यहां पर आपका ये गलत है, ए सही है लेकिन आर गलत है। थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो, ठीक है, यहाँ पर आप लोग भाई सुपर चैट दे रहे हो अलग अलग प्रकार से, वाह भाई वाह। बच्चे जो जॉब लग जाते हैं वो सुपर चैट देते हैं, आप बिना जॉब लगे सुपर चैट दे रहे हो भाई अभी है। <laughs> चलो अगले के ऊपर बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके सामने ये तो हो गया ना हमारा, हाँ नेक्स्ट आपके सामने दिया हुआ है ये रहा। अगला आपके सामने क्वेश्चन कहता है कि अधिगमकर्ताओं यानी जो लर्नर्स होते हैं, जैसा आप लोगों, उनकी व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में रखने के लिए एक टीचर को, अब आपकी विभिन्नताओं को ध्यान में रखना है, अब एक टीचर को क्या काम करना चाहिए, लर्नर्स के पूर्व अनुभव की उपेक्षा करनी चाहिए, गलत। आप लोग अपने बच्चों, तो ये बात भाई अपने बच्चों को इग्नोर करने की बात कर रहा है, कैसे कर सकते हैं हम अपने बच्चों से संबंधित किसी भी चीज को इग्नोर, चाहे बच्चे की जो प्रीवियस नॉलेज है, प्रीवियस एक्सपीरियंस है, हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते। दूसरा दिया है लर्नर्स के पूर्व अनुभवों को शामिल कर उनका संचय करना, बिल्कुल ठीक बात है। बच्चे की जो प्रीवियस नॉलेज है, प्रीवियस एक्सपीरियंस है, वही तो हमें लेसन प्लान के अंदर बताया जाता है कि किसी भी लेसन को स्टार्ट करने से पहले बच्चों को उस लेसन से संबंधित चीजों के बारे में पूछे कि बेटा आप इसके बारे में कुछ जानते हो, तो बच्चा कुछ ना कुछ उससे संबंधित अपने एक्सपीरियंस बताएगा, अपनी नॉलेज वहां पर देगा, तो उसको यहां पर आपको कलेक्ट करना चाहिए, तो इसको महत्वपूर्ण मानना चाहिए। लर्नर्स के आकलन हेतु एक समान तरीका का इस्तेमाल करना चाहिए, एक समान तरीका का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, अलग अलग प्रकार के तरीके या डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन जो आपका सही होता है। सभी लर्नर्स के लिए मानकीकृत, आगे मैं पढ़ता ही नहीं, मानकीकृत पाठ्यचर्या को लागू करना चाहिए, मानक को तो देखते काट दो, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, बी भी यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। प्रतिभाशाली विद्यार्थियों, यानी यहां पर बात हो रही है आपके गिफ्टेड स्टूडेंट्स की बात हो रही है, किसकी गिफ्टेड स्टूडेंट्स की, जिनका आईक्यू लेवल 140 प्लस का होता है, चैलेंजिंग चीजों में उनको ज्यादा मन लगता है, ठीक है, दूसरे बच्चों से जो आपके एवरेज बच्चे होते हैं उनसे भी आपके आगे होते हैं, श्रेष्ठ होते हैं उनसे ज्यादा, ठीक है, तो औसत बुद्धि नहीं होती इनकी। तो गिफ्टेड स्टूडेंट्स की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रभावी यानी कि इफेक्टिव स्ट्रेटेजी है वो आपको बताना है।
उनसे बहुत ही सरल और आसान प्रश्न पूछने चाहिए, गलत। उनसे जो चैलेंजिंग यानी कि चुनौतीपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन पूछने चाहिए, चैलेंजिंग उनसे काम करवाना चाहिए, ठीक है, ये आपका गलत है। उन्हें चुनौतीपूर्ण और उच्च क्रम के काम सौंपना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है, हायर ऑर्डर के और चैलेंजिंग वाले काम उनको सौंपना चाहिए। जानकारी को समझने के लिए अतिरिक्त समय देना चाहिए, गलत। अतिरिक्त समय तो जो आपका आरबीडब्ल्यूडी एक्ट 2016 है, जो दिव्यांग लोगों के अधिकारों की बात करता है, वहां पर दिव्यांग बच्चों के लिए एक्स्ट्रा टाइम देने की बात कही गई है। तो गिफ्टेड बच्चे आपके दिव्यांग बच्चे थोड़ी है जिनको आप एक्स्ट्रा टाइम देंगे, ये तो थोड़ा सा इशारा देते ही चीजों को समझ जाते हैं, ठीक है, तो हम उनको एक्स्ट्रा टाइम नहीं देंगे। उनसे सफलता की कम उम्मीदें रखना, और किससे रखेंगे? अगर गिफ्टेड से नहीं रखोगे तो गधों से रखोगे सफलता की उम्मीद, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका ये आंसर सही हो जाएगा, सेकंड आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यानी यहां पर दिया हुआ है आपके सामने कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। आपको ध्यान होगा पियाजे की चार अवस्थाएं, तीसरी उसके अंदर अवस्था कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, जिसमें बच्चा सात साल से लेकर ग्यारह साल तक का होता है। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के बच्चों के लिए एक टीचर को क्या काम करना चाहिए, देखते भाई क्या काम करना चाहिए। अब हमें यहां पर पियाजे के अकॉर्डिंग नहीं करना, किसी मनोवैज्ञानिक के अकॉर्डिंग नहीं करना। आज की जो संपूर्ण क्लास है वो हमारी टीचर स्टूडेंट के रिलेशन के ऊपर बात कर रही है। हालांकि पियाजे ने भी जो बातें करी थी, जो उनके सिद्धांत का इंप्लीमेंटेशन हुआ था शिक्षा के अंदर, वो सभी पॉजिटिव था, जहां पर बच्चा एक्टिव होता था, चाइल्ड सेंटर्ड की बात करता था, ठीक है। तो एक टीचर को क्या काम करना चाहिए, अमूर्त संरचनाओं पर, यानी कि यहां पर बात आपके सामने आ गई एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट की बात आ गई, उससे सरोकार करने के लिए खूब अभ्यास कराना चाहिए। गलत, ये आपका फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज के अंदर होता है, क्योंकि अमूर्त संरचनाएं बच्चा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में बनाता है, ना कि मूर्त में। वस्तु और विचारों को जटिल से वर्गीकृत करने के मौके मुहैया कराने चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। यहां पर बात आ गई किसके, यहां पर बात आ गई वर्गीकृत करने की, यानी कि क्लासिफिकेशन करने की बात आ गई। तो बच्चा जो वर्गीकरण करता है वो आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में करता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा लगभग जितने भी ऑपरेशन होते हैं उनको यहां पर करना सीख जाता है। सेकंड ठीक है। ऐसी समस्या देनी चाहिए जो उच्च स्तरीय मूर्त सोच पर आधारित है, आपकी फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज पर होगी। ऐसी समस्या देनी चाहिए जो तर्कपूर्ण वैज्ञानिक समझ की आवश्यकता है, ये भी आपकी फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज के अंदर होगी, क्योंकि बच्चा यहां पर जो चिंतन करता है वो एक वैज्ञानिक की तरह करता है, तर्कपूर्ण चिंतन करता है, ठीक है। तो आंसर इसमें सेकंड आंसर यहां पर आपका ठीक है, जो ये बच्चा यहां पर क्लासिफिकेशन करना शुरू कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ये कहता है आपके सामने रमेश रमेश साइंस के सब्जेक्ट को पढ़ाते समय अन्वेषण, प्रयोग और विभिन्न व्यवहारिक गतिविधियों के माध्यम से बच्चों को नया ज्ञान में समझ बनाने के अवसर प्रदान कर रहा है। किसके माध्यम से? वो उनको एक्सप्लोर करने के लिए बोल रहा है, एक्सपेरिमेंट करने के बोल रहा है और वेरियस आपकी प्रैक्टिकल एक्टिविटीज के माध्यम से ज्यादा से ज्यादा अवसर प्रदान करने के लिए कह रहा है। यानी कि रमेश आपका एक रचनावादी शिक्षक है जो आपको बच्चों को अपना ज्ञान के निर्माण करने की बात कर रहा है, उनके रचना करने की बात कर रहा है। तो वह यहां पर किसको बढ़ावा दे रहा है? क्या यहां पर वो साइंटिफिक रीजनिंग को बढ़ावा दे रहा है? बिल्कुल ठीक बात है, साइंटिफिक रीजनिंग को बढ़ावा दे रहा है। एनईपी 2020 ने भी कहा हुआ है कि बच्चों को आपको साइंटिफिक लर्निंग करानी है, जिसमें बच्चा एक वैज्ञानिक की तरह से तर्क वितर्क यहां पर कर सके, ठीक है। यहां पर वो आपकी लॉजिकल थिंकिंग को बढ़ावा दे रहा है, ठीक है, तार्किक चिंतन को दे रहा है, लेकिन उनको रटा नहीं रहा है और ना ही पैसिव इमिटेशन कर रहा है, यानी कि आपका निष्क्रिय होकर नकल कर रहा है, नकल वो भी निष्क्रिय होकर, ठीक है। तो आंसर इसमें आपका पहला और दूसरा आंसर हो जाएगा, केवल पहला और दूसरा, फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते भाई आपके <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थोड़ा सा मैं पानी पी लूं भाई, उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देखते क्या है। होटल कैसी है, इसमें पानी गिर गया, ठीक है। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा जो आपके सामने दिया हुआ है। अभिकथन यानी कि अजर्शन आपको दिया है कि विद्यालयों को नवीन ज्ञान के सर्जन की ओर लक्षित पाठ्यचर्या पर बल देना चाहिए। अब यहां पर स्कूल की जिम्मेदारी आएगी। अरे भाई चाहे स्कूल आ जाए, चाहे टीचर आ जाए, चाहे पूरी शिक्षण व्यवस्था आ जाए, मंत्री संतरी कुछ भी आ जाए, अगर हमें बच्चों के नवीन ज्ञान यानी उनकी जो न्यू नॉलेज है उसको कंस्ट्रक्ट करना है, यही बात तो आपका कंस्ट्रक्टिविज्म कहता है, जहां पर बच्चा नई नॉलेज को अपने आप से कंस्ट्रक्ट कर सके एक्टिव होकर, तो उसको लक्षित करने पर पाठ्यचर्या पर बल देना चाहिए, ठीक है। और तर्क इसमें दिया है कि बच्चों में अध्यापक के सहयोग से नवीन ज्ञान के सर्जन और उसकी व्याख्या करने की क्षमता होती है। मैंने कहा था प्रत्येक बच्चे में सीखने की क्षमता होती है, बट उसको थोड़े सपोर्ट की जरूरत होती है, चाहे उसका टीचर हो, फैमिली हो, यानी कि समाज के संपर्क में आने पर वो उसको नए ज्ञान को अर्जित कर लेता है। तो दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या कर रहा है। तो यहां पर आपका कहा है दोनों सी और आई की सही व्याख्या करता। हाँ, पहला आंसर यहाँ पर आपका सही है। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहाँ पर जा रहे हो फर्स्ट के साथ यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। आ, एक और सुपर चैट आई है, सर आप तो गोड हो हमारे लिए, कम है ये मेरे लिए सर। अरे नहीं, आ, मैं तो भाई वैसे ही मजाक करता हूँ, ये सुपर चैट मत भेजा करो। देखा आप लोग जो सौ रुपये दो सौ रुपये कुछ भी भेजते हो, इससे बढ़िया तो बेचारे किसी जानवर को आप लोग खिला दिया करिए, किसी गरीब को मदद कर दिया करिए, क्योंकि देखिए भगवान ने अभी मुझे सक्षम बनाया हुआ है, तो आप लोगों की सुपर चैट से मतलब मुझे इतना वो नहीं होगा। तो अगर आप जैसे सुपर चैट का आपका मन आया कि सर को सुपर चैट करनी है, मेरा मन आ रहा है, जो बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं आ नहीं पाते वो सुपर चैट भेजते हैं, तो आप लोग उस पैसों को किसी जरूरतमंद को दे दिया करो, ठीक है। मुझे जरूरत नहीं है, मतलब ठीक है, अगर जरूरत होगी तो मैं आपसे मांग लूंगा, जब भी मुझे दस बीस लाख की जरूरत होगी तब दे देना, ठीक है। चलिए भाई अगले के ऊपर नजर डालते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, ठीक है, फिर देखता हूं कितने देते हो। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि विद्यालय को किस पर बल देना चाहिए। अब बताओ स्कूल को किस पर बल देना चाहिए? सीखी गई सामग्रियों को ज्यों का तो कह देना, यानी रटने की बात करी जा रही है, रिप्रोडक्शन की बात करी जा रही है, तो भाई हम नहीं कराने के उसका रिप्रोडक्शन, हमको तो बच्चों को चीजें समझानी है। पाठ्य पुस्तकों से सीखना, जी नहीं। अब देखो यहां पर क्या होगा सर, किताब ही नहीं पढ़ोगे। अच्छा एक बात बताओ, जो आप लोग यहाँ सीटेट के लिए पढ़ रहे हो, सीडीपी के लिए किसी ने कोई किताब ली है क्या?
मैं इतना आपको आश्वासन देता हूं, अगर आपने कोई भी किताब नहीं पढ़ी हो, सिर्फ ये मेरी क्लास देख लेना, और जो अभी आपकी सीडीपी की मैराथन क्लास आने वाली है सात जनवरी को, उसको देख लेना। उससे बाहर शायद एक दो क्वेश्चन ही होंगे, वरना ज्यादातर वही से आपको देखने को मिल जाएंगे। और जिस तरीके से मैं आपको समझाता हूँ, आपको पता है मैं कोई भी किताबी भाषा मेरी होती नहीं है, सब प्रैक्टिकल लैंग्वेज होती है जो अनुभव के आधार पर होती है। तो यहाँ पर आप लोग किताबों के माध्यम से जब मैं आपको नहीं पढ़ा रहा, तो यहाँ पर छोटे बच्चों को कैसे पढ़ा रहे हो भैया आप? यहाँ पर आपको कैसे कराना है? संदर्भ रहित अधिगम गलत, संदर्भ रहित नहीं होना चाहिए, डीकंटेक्सचुअलाइजेशन नहीं होना चाहिए, कंटेक्सचुअलाइजेशन होना चाहिए, संदर्भ रहित होना चाहिए। अगर मैं आपको सीडीपी पढ़ा रहा हूं तो सीडीपी के सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाऊं, अगर मैं आपको जॉब वाले एग्जाम की तैयारी करा रहा हूं तो उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ाऊं। यहां पर बात होती है रचनात्मक अधिगम यानी कि कंस्ट्रक्टिव लर्निंग की बात होती है, ठीक है। तो विद्यालय में किस पर बल देना चाहिए? कंस्ट्रक्टिव लर्निंग पर बल देना चाहिए। आंसर आपका डीडी आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट की ओर बढ़ते, ये रहा हम लोग भाई फिफ्टी की ओर लगने वाले हैं, अर्धशतक हमारा लगने वाला है। इसके बाद विद्यार्थी सीखने के प्रति अभिप्रेरित होते हैं यदि कार्य कैसा होता है। आप लोग मोटिवेट कैसे होंगे ये बताओ मुझे, आप लोग मोटिवेट कैसे होंगे यदि कार्य कैसा होगा? इररिलेवेंट होगा। अगर मैं आपको ये कहूं भाई रोज मेरी आके वीडियो देखे आपको ज्ञान की प्राप्ति होगी, रोज आके वीडियो देखे, पता क्या कहूं, अरे बाहर में जा, पता नहीं रोज आके कहना शुरू कर देता है, हमें और कोई काम नहीं है क्या? आप लोग आके इसलिए पढ़ रहे हो, रात रात तक इसलिए पढ़ रहे हो क्योंकि आपका रिलीवेंट है। क्यों? इसको पढ़ने के बाद आपका एग्जाम पास होगा इसलिए आ रहे हो। वरना अगर मैं रोज रोज बुलाऊंगा ना आकर पढ़ लो, को, कोई नहीं पढ़ेगा, अरे बाद में पढ़ लेंगे, बाद में ज्ञानी पढ़ लेंगे, बन लेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को जो मोटिवेशन मिल रहा है ना, मोटिवेशन इररिलेवेंट होने से नहीं, रिलेवेंट चीजें पढ़ रहे हो एग्जाम के लिए, तो आप लोग यहां पर आ रहे हो, ठीक है। वरना मजाला कोई पढ़ा दे, हमें भी मजाला कोई पढ़ा दे उस टाइम पर। बिना किसी चुनौती वाला हो भाई, आपके लिए अनचैलेंजिंग नहीं है, चैलेंजिंग है। एग्जाम पास नहीं करोगे, नौकरी नहीं लोगे तो क्या बात बनेगी आपकी? उनके जीवन से संबंधित होने चाहिए, तो आपके जीवन से संबंधित है। क्यों? एग्जाम पास करना है, वरना जीवन इतना अच्छी प्रकार से नहीं चलेगा फिर जितना प्रकार से सोच रहे हो, ठीक है। <laughs> तो आंसर आपका थर्ड हो जाएगा। बहुत ही अमूर्त होना चाहिए, बहुत तो नहीं होना चाहिए, अमूर्त कह सकते हो, वरना अगर बच्चे के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो मूर्त होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर आपका थर्ड यहां पर सही हो जाएगा। ये भाई मैं हमारे सचिन सर की हो गई भाई आपकी फिफ्टी पचास हो गए, और बैट में घुमा देता हूं यहाँ पर पचास, ठीक है। उसके बाद हेलमेट निकालेंगे सौ पर, ठीक है। आज नहीं है सौ आपके, ये आपको देखने को मिलेंगे मैराथन में, उस दिन हम शतक करेंगे, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने है, इसके बाद अभी भी क्वेश्चन है, खत्म नहीं है आपके, ठीक है। एक निर्दिष्ट लक्ष्य तक पहुंचने के लिए, अब मान लीजिए निर्दिष्ट लक्ष्य मैंने आपके लिए रख दिया कि भाई आपको अपना एग्जाम पास करना है, ठीक है, सीटेट का एग्जाम पास करना है। स्टूडेंट्स को उनकी संज्ञानात्मक क्षमता है, यानी जो उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज होती है, जो कॉग्निटिव एबिलिटीज यानी जो आपका मानसिक विकास हुआ है, जिन जिनके माध्यम से हुआ है, तर्क करके हुआ है, समस्या समाधान करके हुआ है, तो कॉग्निटिव एबिलिटीज पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करके, बिल्कुल ठीक बात है, एनकरेज करना चाहिए। एक शिक्षक निम्नलिखित के किसके विकास को सुगम बनाता है? क्या यहाँ पर वो डिक्लेरेटिव नॉलेज को बनाता है? देखिए घोषणात्मक ज्ञान, यहाँ पर घोषणात्मक ज्ञान हो जाएगा जब मैंने बताया किसी चीज के सभी पहलू के बारे में आप लोग यहाँ पर सीख रहे हो, ठीक है, तो उस पर भी यहाँ पर चिंतन कर रहा है, बट उसने कह दिया कॉग्निटिव एबिलिटीज पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करना है, यानी कि चिंतन पर भी चिंतन करना है, जो चीज मैंने आपको बताई। प्रोसीजरल नॉलेज किसी प्रोसीजर के थ्रू नॉलेज नहीं करी जा रही, मेटाकॉग्निशन हो जाएगा, रोट मेमोराइजेशन को तो देखते रट्टा मार देना। अधिसंज्ञान, परासंज्ञान जिसको मोटा मेटाकॉग्निशन कहते हैं, जब आदमी अपनी सोच के बारे में सोचता है, तो आंसर थर्ड यहां पर सही हो जाएगा। ये भाई हमारी 50 लग गई। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और टीचर स्टूडेंट रिलेशन के ऊपर जो जो क्वेश्चन बनते हैं, जिस प्रकार के एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनते हैं, वो यहां पर आपको देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि एग्जाम भाई आपका ये नहीं है कि आपका हार्ड आता है, एग्जाम के अंदर आसान क्वेश्चन आते हैं, मॉडरेट भी आते हैं और कुछ आपके हार्ड भी आते हैं। तो आज की क्लास के अंदर जो Pedagogy है टीचर स्टूडेंट रिलेशन के ऊपर इजी टू मॉडरेट है, उसके बाद ज्यादातर आपकी मॉडरेट टू हार्ड चलेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यार ये रिपीट हो गया क्वेश्चन हमने दिया हुआ है ना, ठीक है, तो एक क्वेश्चन रिपीट हो गया 51 वाला, इसको मैं करा चुका हूं, ये गलती से पीडीएफ के अंदर आ गया। जब ये बोनस नंबर है, ऐसे एग्जाम के अंदर भी एक आधा तुम्हें बोनस नंबर मिल जाता है, यानी ये नंबर सभी बच्चों के लिए बोनस है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं पहले करा चुका हूं, तो दोबारा ये वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर क्या दिया हुआ है। अगला आपके सामने दिया हुआ है अभिकथन, यानी कि अजर्शन दिया हुआ है। एक अध्यापक को क्लास में कई प्रकार की अध्यापन अधिगम सामग्री और शैक्षिक संसाधन प्रदान करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारा बच्चा है, जो भी अपना टीचिंग लर्निंग मटेरियल है करो प्रोवाइड, ठीक है, हमें नहीं पता कितने महंगे कितने नहीं है। अगर मेरा बच्चा सही से नहीं सीख रहा तो अलग प्रकार की जो स्ट्रेटेजी है उसको अपनाओ, क्यों? हमारा बच्चा है, ठीक है। तो उसको संसाधन प्रदान करनी चाहिए, अलग अलग प्रकार के मेथड यूज करने चाहिए और स्टूडेंट्स को उन्हें जांचने के लिए प्रोत्साहित भी करना चाहिए कि बेटा जो मैं मेथड पढ़ा रहा हूँ वो ठीक है गलत है, बताओ भाई, आप लोग बताओ, जो इस मेथड से मैं आपको पढ़ाता हूँ समझाता हूँ वो आप जांच कर बताओ क्या वो ठीक है गलत है, ठीक है, बताओ जल्दी से। अब इसमें तर्क दिया है, एक सहायक माहौल में विद्यार्थी जो होते हैं अपने ज्ञान का निर्माण करने में सक्षम हो जाते हैं। यही तो बात रचनावाद करता है, ताकि बच्चों को मैं ऐसा कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दे दे जो बच्चों के लिए आपका इस प्रकार से फैसिलिटेट किया हो, ताकि बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण खुद कर सके, खुद से लर्निंग कर सके, ठीक है। तो आपके दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार से व्याख्या भी व्याख्या भी कर रहा है, तो आंसर आपका फर्स्ट यहां पर सही हो जाएगा, बिल्कुल ठीक बात आप लोग यहां पर दे रहे हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि कक्षा में विविधता जो होती है वो अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में क्या होती है। जैसे हमारी क्लासरूम में जो डाइवर्सिटी आपको देखने को मिली है अलग अलग प्रकार की, ठीक है, ये आपकी लर्निंग के अंदर प्रोसेस के अंदर क्या रहती है, जरा उसके अंदर आपको बताना है, ठीक है।
नाइस नाइस सर, क्वेश्चन कराए 90। अरे टेंशन मत लो, ये आप जब इनको सभी को कंबाइन कर लोगे ना सभी संपूर्ण को, तो आप लोग देखना कि 90 से पता नहीं कितने हो गए सभी क्लास को, तो इसलिए मैं अलग अलग संपूर्ण दे रहा हूं आपको, ठीक है। तो बताओ भाई, जो विविधता होती है उसको क्या काम करना है? समस्या मानना नहीं, समस्या मानने का मतलब है हमारे बच्चों को समस्या मानना है, आपको इसको संसाधन के रूप में मानना है, रुकावट बाधा नहीं मानना, रिसोर्स के रूप में मानना है, ठीक है। तो समझ गए कि बच्चा और बच्चे से जुड़ी कितनी चीज महत्वपूर्ण है। ये तो आसान क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया कि वंचित समूहों से संबंधित विद्यार्थियों के सफल समायोजन हेतु निम्न में से क्या बाधा बन जाती है। अगर कोई वंचित समूह से आ रहा है और उन बच्चों का इंक्लूजन आपको अपनी क्लासरूम में करना है तो क्या उसमें प्रॉब्लम बन जाती है, वो आपको बताना है, ठीक है। हाँ सर, अभी कितने क्वेश्चन है? अभी है भाई, आप नजर डालो इसके ऊपर। सांस्कृतिक और धार्मिक विविधता का समारोह होना, उनके सामाजिक समूह से संबंधित प्रेरणा स्रोत की अभिस्वीकृति होना, विभिन्न प्रथाओं में अंतरों को प्रकाशित करना और उनमें पदानुक्रमता स्थापित करना, या फिर एक साझी राष्ट्रीय अस्मिता मनोगत करना और संबद्धता के भाव को बढ़ाना। बताओ भाई आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो, ठीक है। आओ क्वेश्चन सर, ठीक है, कितने थे हमारे? ठीक है, अभी दस और बचे हैं, ठीक है, दस और बचे। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? थर्ड, बिल्कुल ठीक बात है। देखो अलग अलग प्रथाओं में अंतर को प्रकाशित कर दिया। अरे भाई प्रकाशित क्यों कर दिया? अलग अलग प्रकार के यहाँ पर बच्चा आ रहा है, अगर उसको समावेशन करना है तो आपको डिफरेंशिएट करना कि कौन किस रिलीजन का है, कौन किस कास्ट का से है, कौन किस कौन किस जगह से आ रहा है, कौन अमीर है कौन गरीब है, ठीक है, ये आपकी बात बन जाएगी। वरना सांस्कृतिक और धार्मिक विविधता का समारोह मनाओगे, विविधता को एक समारोह के रूप में दोगे, सम्मान दोगे, तो आपको हेल्प करेगी, बाधा नहीं डलेगी। और उनके सामाजिक समूह से संबंधित प्रेरणा स्रोत को अभिस्वीकृति दोगे, ये आपको आ, सम, वो देगी, हेल्प करेगी। और एक साझी राष्ट्रीय अस्मिता मनोगत करोगे और संबद्धता के भाव को बढ़ाओगे कि बेटा देखो हम इंडियन है, हम हम भले ही धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, भाषा के आधार पर अलग अलग हो, लेकिन है हम सब एक है, ठीक है। तो विविधता में जो एकता की बात करी जाती है हमारे देश के अंदर, वो यूं ही नहीं करी जाती, ठीक है। तो आंसर इसमें ये नेगेटिव दिया हुआ है, हमारे देश की विविधता के खिलाफ दिया हुआ है, तो आंसर ये गलत हो जाएगा, ये बाधा बन जाएगी। ध्यान रखना, आप लोग अब टीचर बनने वाले हो, यानी टीचर जो होता है देश का निर्माण करने वाला होता है, तो आप अपने रिलीजन, अपनी कास्ट, अपनी सामाजिक आर्थिक तौर पर कभी ना तो लोगों में भेदभाव करना और ना अपने बच्चों के अंदर भेदभाव करना, ठीक है। ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। अगला देखिए आपके सामने दिया हुआ है क्वेश्चन, औपचारिक शिक्षा में, यानी जहां पर बच्चा स्कूल में प्रवेश ले लेता है औपचारिक शिक्षा, वरना उससे पहले उसकी अनौपचारिक शिक्षा होती है जो बच्चा घर वाले उसको सिखाते हैं, ठीक है। जो औपचारिक शिक्षा में प्रवेश करने से पूरी बच्चे अपने आसपास पड़ोस के बारे में, जैसे कि उन वस्तुओं और घटनाओं के बारे में जिनसे वे समागम करते हैं, एक संपन्न समझ विकसित कर लेते हैं।
एक अध्यापिका को उनकी इस तरीके की समझ को क्या काम करनी चाहिए। देखिए औपचारिक शिक्षा तो बच्चा बाद में लेता है, स्कूल में तो बच्चा अब जैसे अगर मैं बाल वाटिका के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूं तो तीन साल के बाद चला जाता है बच्चा, ठीक है, वरना तो छह साल का बच्चा आपका फर्स्ट क्लास के अंदर होता था। लेकिन अगर बच्चा फर्स्ट क्लास के अंदर जा रहा है उससे पहले तो उसको अनौपचारिक शिक्षा मिलती है ना, और किससे मिलती है? उसके घर वालों से मिलती है उसको, ठीक है। तो अगर इस प्रकार की उसको शिक्षा मिलती है अनौपचारिक शिक्षा जो उसके घर वालों ने जो उसको अलग प्रकार से दी है, तो एक टीचर को उनकी जो समझ है बच्चों की उसको क्या काम करना चाहिए? पूरी तरीके से नकार देना चाहिए, हम तुम्हें नकार देंगे, तुम अगर हमारे बच्चों को नकारोगे। मानकीकृत, अरे आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, मानकीकृत पाठ्यक्रम से बदल देने का प्रयास करना चाहिए, गलत, ये मानक को तो देखते उड़ा दिया करो। उनके ज्ञान को अग्रसर करने के लिए महत्वपूर्ण समझना चाहिए। क्या समझना चाहिए? हमारा बच्चा भी महत्वपूर्ण है और हमारे बच्चे की किसी प्रकार की अनौपचारिक औपचारिक दोनों शिक्षा महत्वपूर्ण है। अधिगम के लिए दोषपूर्ण और महत्वहीन मानना चाहिए। तुम होगी दोषपूर्ण, ठीक है, हमारा बच्चा दोषपूर्ण नहीं है ना, उसकी किसी प्रकार की नीति दोषपूर्ण है, तो ये भी आपका गलत है। थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो? थर्ड के साथ यहां पर जा रहे हो। सर आज नेट खत्म हो गया, सॉरी, कोई बात नहीं भाई, नेट तो अब आपके एग्जाम तक खत्म ही होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन देखे सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। एनईपी 2020 निम्नलिखित में से किसको प्रस्तावित नहीं करती है, वो आपको बताना है। लर्निंग how to learn, सीखने को किस प्रकार सीखा जाए। सीटेट के एग्जाम को पास करने से पहले यह जरूरी है कि सीटेट के लिए आपको पढ़ना क्या है, यानी सीखने को कैसे सीखना है। लर्निंग how to learn की बात करता है आपका एनईपी 2020 कि हमें अपने बच्चों को ऐसे सिखाना है, तो कोई भी चीज सिखानी है तो पहले उसको तरीका बताना है। अगर आपको सीटेट का एग्जाम पास करना है तो भाई ये तरीका आपके करने है, ठीक है, तो इसको बढ़ावा देने की बात करती है। दूसरा है कंटेंट में बढ़ोतरी, जी नहीं, कंटेंट में बढ़ोतरी नहीं, कंटेंट में कमी की बात करता है। छोटे बच्चों को हमें कंटेंट कम देना है, जैसे मैंने आपको बताया हुआ है जो आपका 92 के अंदर यशपाल कमेटी आई थी, तो यशपाल कमेटी ने आपकी एक रिपोर्ट दी, शिक्षा बिना बोझ के, लर्निंग विदाउट बर्डन। यानी यहां पर बात कही गई थी कि जो बच्चा आपने जैसे स्कूल के अंदर देखा होगा कितने भारी भरकम बैग लेकर जाता है, जो उसके ना सिर्फ शारीरिक बल्कि उसके मानसिक स्वास्थ्य पर भी असर डालता है। तो इस प्रकार से जो बच्चों का जो कंटेंट उसको दिया जा रहा है, चाहे उसको किताबों के माध्यम से दिया जा रहा हो, चाहे उसको स्कूल में वो दिया जा रहा हो, तो उस कंटेंट को आपको सुगम्य बनाना है, उसको ईजी बनाना है, और जहां बच्चा उसको समझ सके, ना कि भारी भरकम किताबें और बैग कॉपियां उसको देनी है। तो एक बढ़ोतरी की नहीं कमी की बात करता है। 360 डिग्री रिपोर्ट कार्ड की बात करता है, बिल्कुल ठीक बात है। 360 डिग्री का आपका होलिस्टिक प्रोग्रेस रिपोर्ट कार्ड मिलेगा, यानी यहां पर जो बच्चों का आकलन होगा जिसमें सभी प्रकार के डोमेन शामिल होंगे, चाहे आपका कॉग्निटिव हो, अफेक्टिव हो, चाहे आपका साइकोमोटर डोमेन हो, चाहे पेरेंट्स असेसमेंट करे, स्कूल करे, टीचर करे, उसके पीयर ग्रुप उसका असेसमेंट करे, ठीक है। तो इसकी बात यहां पर करता है, बिल्कुल ठीक है। मानकीकृत, अरे ये क्यों आ गया मानकीकृत, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर हो जाएगा किसको प्रस्तावित नहीं करती, तो ये नेगेटिव और ये नेगेटिव, सेकंड और फोर्थ। क्या आंसर हो जाएगा आपका? सेकंड और फोर्थ। फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। किसके साथ आप लोग जा रहे हो? फर्स्ट के साथ, ठीक है।
चलिए भाई अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। कक्षा में परिचर्चा यानी डिस्कशन के दौरान क्या एक शिक्षिका को विद्यार्थियों के गलत उत्तर सही करने चाहिए? ऐसा हमारे साथ होता था जब हम स्कूल में पेपर देते थे ना, तो हमने मान लीजिए कोई गलत कर दिया तो हमारी टीचर क्या काम करती थी, पहले तो गुद्दी पर एक मारा, ये गलत है, ये वाला सही कर, तो बहुत अच्छी लगती थी वो सब मैडम हमें जो इस प्रकार से गलत करती थी, ठीक है। लेकिन आपको नहीं करने वाला काम, ठीक है। हमें तो देवता लगता था ऐसा टीचर जो हमें पेपर के टाइम में आकर मदद करवाता था कि ये टीचर सबसे बढ़िया है, और जो नकल नहीं करवाता था ना, ऐसा मन करता था बस पेपर खत्म होने के बाद इन्हें सेट कर दो, इन्हें तोड़ दो बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना, अगर आपके गलत उत्तर को सही कर रहा है तो क्या एक टीचर को क्या काम करना चाहिए ऐसे विद्यार्थियों के साथ, ठीक है। क्या शिक्षिका को विद्यार्थियों के गलत उत्तर सही करनी चाहिए? आप कहोगे हाँ सही कर दो, ठीक है, हमारे भी सही करे, इनके भी सही कर दो। नहीं, बच्चों की त्रुटियों को तुरंत संशोधन करना चाहिए, गलत। जो बच्चों की गलतियां होती है, मैंने आपको कहा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक महत्वपूर्ण भाग होती है, जब तक बच्चा गलती नहीं करेगा सीखेगा कैसे। अगर एक पॉइंट ध्यान रखना, अगर बच्चा कोई गलती करता है, जैसे हम लोग गलती करते थे, जैसे हमने कुछ गलती करी एक थप्पड़ मुंह पे लगा या मुर्गा बना दिया, मतलब आप लोग बने होंगे, या हाथ खड़े कर दिए। आपको एक बात ध्यान रखनी है, अगर बच्चा कोई गलती कर रहा है तो उसको तुरंत नहीं आपको समाधान करना, कुछ समय के बाद उसको समाधान करना है, ताकि बच्चा अपना चिंतन उसके ऊपर जो समस्या समाधान कर रहा है उसके ऊपर कर पाए, ठीक है। तो गलत उत्तर को सही नहीं करना चाहिए और बच्चों को अभिव्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए बिना गलत होने के भाव से कि बेटा कोई बात नहीं, गलती कर रही है कितना भी कर, ठीक है, और गलती कर ले, टेंशन मत ले, ये तो भाई सीखने का एक प्रोसेस है। तुम्हें पता है हमारे जो पहले टीचर थे तो हमें बहुत मारते थे गलती के ऊपर, तुम बच रहे हो, ठीक है, ये बहुत गनीमत की बात है। तो यहाँ पर उनको डर नहीं दिखाना किसी भी तरीके का, गलती करने देनी है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का महत्वपूर्ण हिस्सा होती है। तो गलत को उत्तर को सही नहीं करना। तो सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। किसके साथ जा रहे हो? बिल्कुल ठीक बात है, बीबी के साथ जा रहे हो, ठीक है। गलत उत्तर हमेशा संज्ञानात्मक स्पष्टता की कमी को दर्शाता है। गलत संज्ञानात्मक स्पष्टता की कमी को नहीं, ज्यादा को दर्शाता है। पता लगता है टीचर को बच्चा कहाँ गलती कर रहा है, कितनी गलती कर रहा है। बच्चे स्कूल में सही जानकारी प्राप्त करने के लिए आते हैं, अच्छा देख लो, इसलिए उनके उत्तरों को तुरंत सुधारना चाहिए, तुरंत नहीं सुधारना चाहिए, कुछ समय के बाद सुधारना चाहिए। आंसर आपका सेकंड सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन दिया है, एक बाल केंद्रित शिक्षा में, यानी यहां पर बात हो रही है चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की बात हो रही है, शिक्षिका की कोई भूमिका नहीं होती। पढ़ाएगा कौन भाई चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में, पढ़ाएगा कौन अगर शिक्षिका की भूमिका नहीं होती? पढ़ लो आप लोग भी सारे अपने आप पढ़ लो। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, जब तक टीचर नहीं होगा पढ़ाएगा कौन? शिक्षिका की सक्रिय भूमिका होती है तथा विद्यार्थी की निष्क्रिय होती है। गलत, विद्यार्थी की तो सक्रिय होती है भूमिका, ठीक है, और टीचर यहां पर इतना एक्टिव नहीं रहता जितना बच्चा रहता है चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन के अंदर, ठीक है, ये गलत, इसने हमारे बच्चों को निष्क्रिय कह दिया, इसकी इतनी हिम्मत।
विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका होती है, अब सही कहा है, बच्चा एक्टिव होकर सीखता है और शिक्षिका निष्क्रिय होकर सीखती है। यार शिक्षिका निष्क्रिय कैसे हो जाएगी? आपने देखा होगा कुछ सरकारी स्कूल के अंदर टीचर यूं पड़े रहते हैं, यूं सोते रहते हैं। मैं एक रिपोर्ट देख रहा था, टीवी के अंदर आ रही थी, टीचर यूं लेटा हुआ था, उसके आगे ये बिहार की खबर है आई थिंक, ठीक है। तो वहां पर बिहार के जो आपके के के पाठक जी है वो पहुंच गए, तो टीचर एकदम नींद से उठ गया, तो उन्होंने उनसे पूछा एकदम कि और तुम सो रहे हो क्लास के अंदर? नहीं, के के पाठक नहीं थे, किसी और ने वो वीडियो बनाई थी। कहने लगा नहीं मैं सो नहीं रहा था, मैं आंख बंद करके कुछ सोच रहा था। <laughs> तो आपको ध्यान रखना है, टीचर और स्टूडेंट दोनों की सक्रिय भूमिका होनी चाहिए, तभी यहाँ पर आपका चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का कंसेप्ट माना जाएगा। तो फोर्थ आंसर के साथ आप लोग यहाँ पर चले जाओगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। ऐसे बहुत बहुत चीजें होती है, आप लोग देखोगे जो स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल होते हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट के स्कूल के अंदर ज्यादातर टीचर आपको यूं कुर्सी पर लेटे हुए मोबाइल के अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये ज्यादातर, मतलब मैं सभी की बात नहीं कर रहा, ठीक है, हर डिपार्टमेंट के अंदर कुछ ना कुछ ऐसे होते हैं, तो ज्यादातर के अंदर होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने, एक और मैं देख रहा था, एक टीवी न्यूज रिपोर्टर वाला, हालांकि जो ये रिपोर्टर होते हैं ना, जब आपकी जॉब लग जाएगी जब आपको पता चलेगा कितने नेगेटिव होते हैं। पता है ये अपने काम पर ध्यान नहीं देते, ये पैसे लेते हैं टीचर से, ठीक है, टीचर्स की किसी ना किसी कमी के आधार पर उससे पैसे लेते हैं। एक रिपोर्टर गया, उसने टीचर के मुंह पर लगाया, हाँ तुम यहाँ बैठे हो और तुम काम नहीं कर रहे हो। टीचर ने पकड़ा गला, तू इधर आ जा। <laughs> तो ऐसे उसने रिपोर्टर को तोड़ दिया। क्या उसने सही करा या गलत करा? कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ, पता लग जाएगा क्या उसने सही करा टीचर ने या गलत करा उस रिपोर्टर को जो लपेटा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सृजनात्मकता यानी कौन सी क्रिएटिव विद्यार्थियों की पहचान संबंधी विशेषता नहीं है? यानी जो हमारा बच्चा यहाँ पर क्रिएटिव है, हमारे क्रिएटिव बच्चों की कौन सी विशेषता नहीं है, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। जरा उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। हायर ऑर्डर प्रॉब्लम सॉल्विंग, बिल्कुल ठीक बात है, क्रिएटिव बच्चों के अंदर तो वैसे भी होता है आपका H O T S, higher order thinking skill, यानी इस प्रकार के आपके चिंतन कौशल होते हैं जो आपके हायर ऑर्डर के होते हैं, जिसमें बच्चा संश्लेषण करता है, विश्लेषण करता है, मूल्यांकन करता है। कन्वर्जेंट थिंकिंग नहीं होगा भाई आपका, डाइवर्जेंट थिंकिंग होगा। क्या होगा? डाइवर्जेंट थिंकिंग होगा। तो इसमें कौन सी विशेषता नहीं है? अभिसारी सोच हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अपसारी होगा। वो नवाचारी प्रयोग करता है। अब देखो एक राज और आपको बताता हूं, पहले आपको वो देख लो, आ, सही क्या गलत क्या। <laughs> सही किया, सारे सही बता रहे हो। देखो एक नीतू पटेल ने लिखा है बस कि गलत किया। भाई एक बात बताओ आपको, अभी तो आपको ऐसा लग रहा होगा गलत किया, क्यों? क्योंकि न्यूज वाले ऐसे बताते हैं कि देखो रिपोर्टर को पीट दिया। तो जब वो अपनी जाति वाली के लिए अपना लड़ रहे हैं न्यूज रिपोर्टर वाले, तो अपने टीचर के लिए आप अपनी जाति के लिए नहीं लड़ सकते। जब आप टीचर बन जाओगे, जब देख रहे हैं न्यूज रिपोर्टर वाले कितने परेशान करते हैं टीचर को, बहुत परेशान करते हैं, तो सही किया, ठीक है। अगर स्कूल में बिना किसी जानकारी के कुछ भी मुंह उठाया और एक माइक लेकर पहुंच गए टीचर के सामने कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, पता है टीचर के ऊपर कितना प्रेशर होता है। एक न्यूज रिपोर्टर को क्या पांच सौ का कैमरा वो लिया, कैमरा सा एक वो लिया माइक, घुस गए।
सख्त आदेश है, ऊपर शासन से सख्त आदेश है कि टी स्कूल के अंदर कोई इस प्रकार की जो आपका न्यूज़ रिपोर्टर घुस नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये जो मीडिया जो, जो होती है, होती है ना, गलत अधिकारों का अगर अपना यूज कर रही है तो उसका तो सजा यही होगी। तो भाई हम तो अपनी टीचर बिरादरी के साथ है यहाँ पर <laughs> ठीक है। तो यहाँ पर जो नवाचारी प्रयोग है, अब देखिए एक समस्या और आती है, जो यहाँ पर कुछ टीचर इनोवेटिव आइडियाज लाता है ना, उसको कह देते हैं नवाचारी, उससे सारे टीचर चिढ़ते हैं, अरे नवाचारी कुछ ना कुछ नया लाता है। बताओ क्यों? जैसे ही टीचर कुछ नवाचारी प्रयोग लाता है उसका इंप्लीमेंटेशन फिर करना होता है बाकी टीचर्स को, तो कहते हैं कि इसके नवाचार की सजा हमें मिल रही है। तो नवाचार करना, लेकिन चुपचाप ज्यादा हाउल्ला मत करना, वरना बाकी के टीचर लोग आपसे नाराज हो जाएंगे, ठीक है। वरना नवाचारी प्रयोग होना चाहिए, तब ये क्रिएटिविटी को बढ़ाते हैं। जिज्ञासा की प्रबल संभावना होती है, बिल्कुल ठीक बात है, जो क्रिएटिव बच्चे होते हैं। तो कौन सी नहीं होती है, सेकंड आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, बी आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है, अगले के ऊपर यहाँ पर बढ़ते हैं, ठीक है। सही किया, सही किया सर, सही तो करेगा भैया आपका, जब इस प्रकार से अपने अधिकारों का हनन करेगा तो दूसरा बंदा क्या काम करेगा, ठीक है। अगला आपके सामने दिया हुआ है कि दृष्टिबाधित विद्यार्थी। अब देखिए मैंने क्या बताया, बच्चा अपना बच्चा है, चाहे वो दृष्टिबाधित हो यानी कि विजुअल इंपेयरमेंट हो, चाहे आपका ऑडियो इंपेयरमेंट हो, चाहे उसको देखने के अंदर दिक्कत हो, सुनने के अंदर दिक्कत हो। और इससे पहले मैंने आपको आरपीडब्ल्यूडी एक्ट बताया हुआ है। आरपीडब्ल्यूडी एक्ट के अंदर जो आपके दिव्यांग लोग हैं उनके अधिकारों की बात यहाँ पर की गई है, उनको किस प्रकार से अलग अलग फैसिलिटीज आप लोग दे सकते हो सामान्य बच्चों के मुकाबले में, बट पढ़ाना उनको सामान्य के साथ ही है, समावेशन तभी आपका कंप्लीट माना जाएगा, ठीक है। तो दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को सहजता के साथ शामिल करने के लिए, यानी इंक्लूसिव क्लासरूम के अंदर इनको यहां पर आपको शामिल करना है, अध्यापक को क्या काम करना चाहिए। देखिए जब भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए, दृष्टिबाधित वाला आ जाए, तो अगर कोई बच्चा देख नहीं पाता तो पता है क्या काम करना पड़ेगा आपको, आपको सिटिंग अरेंजमेंट आपको फ्लेक्सिबल रखना पड़ेगा। अगर कोई बच्चा देख नहीं पाता, ठीक है, तो आप उसको पीछे से आगे बुला लो कि बेटा यहां से देख लो, यहां से आपको मेरी आवाज भी सही सुनाई देगी और यहां से थोड़ा सा आप देख भी सकते हो, अगर उसको देखने के अंदर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, ठीक है, उसका विजन कम है। अगर किसी बच्चों को दृष्टिबाधित के अलावा यहाँ पर श्रवण बाधित है, यानी कि सुनने से संबंधित प्रॉब्लम है, तो आपको उसको जो इक्विपमेंट यूज करने हैं, जो मेथड यूज करने हैं, तो आप फिर उसको देखने वाले यूज करना। जैसा आपने देखा होगा साइन लैंग्वेज को यूज किया जाता है। लैंग्वेज के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं, ओरल लैंग्वेज मौखिक भाषा, लिखित भाषा और आपकी साइन लैंग्वेज यानी कि सांकेतिक भाषा, जो संकेतों में यहाँ पर पढ़ाते हैं। तो इस प्रकार की लैंग्वेज का यूज करना चाहिए, ठीक है। अब टीचर को क्या काम करनी चाहिए? जितनी अधिक संभव हो सके अधिक से अधिक सूचनाएं श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड पर लिखनी चाहिए। जब उसको देखने के अंदर दिक्कत है तो ब्लैक बोर्ड पर क्यों लिखवा रहे हो, गलत आपका। कक्षा में समर्थक उपकरणों का प्रयोग बाधित करना चाहिए, बाधित नहीं बढ़ाना चाहिए भाई आपका, तभी तो बच्चा ऐसा कंफर्टेबल तरीके से सीखेगा। लिखित सूचनाओं को मौखिक रूप से संप्रेषित करना चाहिए, ठीक है, यहां पर ओरली उनको बतानी चाहिए, कम्युनिकेट करके यहां पर बतानी चाहिए, ये ठीक है। इन विद्यार्थियों को केवल बहुत ही सरल से काम देना चाहिए, गलत, बाकी बच्चों की तरह इनको समान ट्रीटमेंट आपको देना है, ठीक है, ताकि इन बच्चों के बीच में नेगेटिव भावना ना आ पाए। तो आपको ध्यान रखना है, अगर दृष्टिबाधित आ गई तो कोई भी इनको समाधान ऐसा नहीं करना जिसमें इनको देखना पड़ रहा है। अगर श्रवण बाधिता की यानी कि सुनने के संबंधित आ जाएगी तो कोई भी इक्विपमेंट इक्विपमेंट ऐसा नहीं देना जिसमें इनको सुनने की चीज दी जा रही है, जैसे लेक्चर मेथड हो गया, ठीक है। जैसे अगर देख नहीं पा रहा तो ब्रेल बुक्स का यूज कर लो, जो ब्रेल बुक्स होती है पॉइंट उभरे रहते हैं आपके, ठीक है। तो आंसर इसके अंदर आपका क्या है, थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सीख है, तो इनको मौखिक रूप से संप्रेषित करना चाहिए। थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है भाई, वेरी गुड वेरी गुड। अभी खत्म नहीं हुए भाई, अभी खत्म नहीं हुए <laughs> अभी ये टीचर स्टूडेंट का रिलेशन आज बिल्कुल पक्का कर लोगे आप लोग, ठीक है। अभी खत्म नहीं हुए, रुके रहो रुके रहो। अगला आपके सामने है एक सामाजिक संरचनात्मक कक्षा में, यानी कि एक सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में, ठीक है। सामाजिक संरचनात्मक क्लासरूम कैसी क्लासरूम है, जहां पर बच्चा आपस में कनेक्ट करके रचनात्मक तरीके से सीख रहा है, ये सामाजिक संरचनात्मक कक्षा होगी, जिसके बारे में आपके वाइगोत्स्की की बात करते हैं। वाइगोत्स्की कैसे रचनावाद की बात करते हैं, सामाजिक रचनावाद की बात करते हैं आपके वाइगोत्स्की, ठीक है। तो सामाजिक संरचनात्मक कक्षा में कौन सी आकलन विधि सबसे उपयुक्त यहां पर रहेगी, वो आपको बताना है भैया, ठीक है। कौन सी रहेगी, कोलेबरेटिव मेथड, कोऑपरेटिव मेथड, बिल्कुल ठीक है, आंसर आपका पहला ही से हो जाएगा। एक शब्दोत्तर वाले वस्तु पर परख प्रश्न गलत, मानक फिर आगे देखते गलत कर दो, मात्र स्मरण पर आधारित नहीं रहेंगे, समझ पर आधारित रहेंगे, क्योंकि वाइगोत्स्की भी ये बताते हैं कि बच्चों को रोट लर्निंग नहीं, बच्चा आपका निष्क्रिय से सक्रिय की ओर बढ़ता है, यानी पैसिव टू एक्टिव की ओर बढ़ता है, जो आपके वाइगोत्स्की प्याजे दोनों बताते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, कोलेबरेटिव और आपका या कोऑपरेटिव होता है, ये आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, इसके ऊपर नजर डालते हैं। अभी कथन आपके सामने दिया हुआ है, एक शिक्षक को कंटेंट को पढ़ाने के लिए उससे संबंध एवं संगठित तरीके से प्रस्तुत करने चाहिए। मैं भी तो ऐसे कर रहा हूं ना कंटेंट को, देखो आज मैं आपके लिए संपूर्ण Pedagogy लाया हूं जिसके अंदर टीचर स्टूडेंट का रिलेशन आ रहा है, बच्चों को कैसा आपको टीचिंग मेथड्स का और पेडागोजिकल स्ट्रेटेजी का यहाँ पर यूज करना है, उसके बाद फिर मैं कंटेंट से रिलेटेड क्वेश्चन लाऊंगा और फिर बाद में मैराथन, ऐसी कर रहा हूं ना। तो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या सीधा उठा के कुछ भी करना चाहिए? इसमें तर्क यह दिया है कि सीखना एक निष्क्रिय प्रक्रिया है, यानी सीखने को इसने पैसिव प्रोसेस मान दिया। दोनों से ये एक गलत है, क्या ठीक है जल्दी बताओ, तब तक मैं पानी पी लूं भाई, मैंने पानी तब अभी तक नहीं पिया है, तब तक मैं पानी पी लूं, ठीक है। बताइए इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। दो घंटे हो गए आज हमारी क्लास को, दो घंटे होने वाले हैं, ठीक है भाई आपके, ठीक है। किसके साथ जा रहे हो भाई? थर्ड थर्ड सीसी के साथ जा रहे हो, ठीक है भाई, आगे देखते हैं। चलो मुझे ध्यान नहीं रहा, आज मैं क्लास के चक्कर में खाना खाना भी भूल गया। नहीं खाना खा लिया भाई मैंने, मुझे पता ही नहीं आज खाना खाया नहीं खाया। बताओ, देखो सीखना आपका पैसिव प्रोसेस नहीं है, सीखना आपका एक्टिव प्रोसेस है, सीखना आपकी सक्रिय प्रक्रिया है ना कि निष्क्रिय प्रक्रिया। तो आप जो थर्ड दे रहे हो कि ए सही है, बिल्कुल ठीक बात है, ए ठीक है, मैं भी तो आपके लिए ऐसी करता हूं, लेकिन आर गलत है। सीखना निष्क्रिय नहीं, सीखना आपका कैसी प्रक्रिया है, सक्रिय प्रक्रिया है, ठीक है।
अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा सामने स्क्रीन पर। एनईपी 2020 क्या प्रस्तावित करती है? क्या प्रस्तावित करती है? विद्यालय की जो पाठ्यचर्या है, यानी जो स्कूल का जो करिकुलम है, उसके कंटेंट में कटौती, बिल्कुल ठीक बात है, उसमें कटौती की बात करती है, कंटेंट में कटौती की बात काम करती है, जो इससे पहले भी मैंने आपको बताया। स्कूल के पाठ्यचर्या के लचीलेपन में वृद्धि, बिल्कुल ठीक बात है, कटौती करके उसमें लचीलापन करो, फ्लेक्सिबिलिटी रखो, ताकि बच्चों के अकॉर्डिंग उसमें कुछ संशोधन किया जा सके। रटंत अधिगम को महत्व देता है, गलत, रोट लर्निंग को महत्व नहीं देता, कंसेप्चुअल आपकी लर्निंग को महत्व देता है, ताकि बच्चा समझ सके। और वही बात सीटेट में भी करनी है आपको। जो मैं आपको चीजें कराऊंगा उनको अच्छी तरीके से समझ लेना, उन्हीं को घुमा फिरा के एग्जामिनर देता है एग्जाम के अंदर, और कुछ चीजें तो आपके सेम एज it is भी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। बट आपको रोट लर्निंग नहीं करनी, चीजें समझनी है, तभी मैं इतना डिटेल में पढ़ाता हूँ, तभी क्लास लंबी चलती है, ठीक है। क्योंकि बहुत सी चीजें आप लोग अगर समझ लोगे ना तो आप लोग कितने क्वेश्चन लगा लोगे, और रटोगे तो लिमिटेड लगाओगे। विवेचनात्मक चिंतन को महत्व देता है, बिल्कुल ठीक बात है, क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ावा देने की बात करते हैं, सिर्फ इसके अंदर आपका एक गलत है, रटंत महत्व को बढ़ावा नहीं देती, बाकी पहला दूसरा चौथा आंसर आपका सही हो जाएगा, पहला दूसरा चौथा आंसर सही हो जाएगा, यानी कि थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपके सामने है, जस्ट <coughs> रुको यार एक सेकंड, एक सेकंड रुको भाई, ये देखते हैं भाई, अजरसन आपके सामने। अध्यापकों को पढ़ाई जाने वाली अवधारणा यानी जो कंसेप्ट होते हैं उनके बारे में स्टूडेंट्स के सहज यानी जो नए सिद्धांत होते हैं, नए नवेले सिद्धांत होते हैं, बिल्कुल नए सिद्धांत होते हैं, उनके बारे में जानना चाहिए, बिल्कुल जानना चाहिए, ठीक है। और उसी के आधार पर पाठ आगे बढ़ाना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। अगर आप बच्चे को कोई कंसेप्ट पढ़ा रहे हो तो बच्चे की जो भी कुछ शुरुआत की जो उसके अवधारणा है, कंसेप्ट है, तो उनको जाननी चाहिए और तभी पाठ को आगे बढ़ाना चाहिए। एक टीचर की अच्छी निशानी होती है। तर्क इसमें दिया है, रीजन इसमें दिया है कि विद्यार्थियों के सहज जो सिद्धांत होते हैं एक प्रकार की वैकल्पिक अवधारणा यानी कि जो अल्टरनेटिव बिलीफ्स होते हैं, कंसेप्ट होते हैं, और आगे के अधिगम में बहुत मायने रखते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। शुरुआत से अगर बच्चे को कोई ऐसे कंसेप्ट है, शुरुआत की कोई अवधारणा है, अगर आपने उनको समझ लिया, अगर गलत है तो उसको सही कर दिया, ठीक है, और अगर सही है तो उसको और आगे बढ़ा दिया, उसको मॉडिफाई कर दिया, तो आगे के लिए भी उसका बड़ा महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। आप लोग डेवलपमेंट के अंदर पढ़ते हो, डेवलपमेंट के अंदर क्रिटिकल पीरियड देखने को मिलता है। क्रिटिकल पीरियड का मतलब होता है अगर बच्चे के बचपन में यानी उसके चाइल्डहुड के अंदर अगर उसके साथ कोई समस्या हो जाती है तो उसके पूरी जिंदगी भर उसके विकास के ऊपर प्रभाव डालती है। तो विकास के दौरान जो आपकी अपरिवर्तनीय क्षति होती है उसको क्रिटिकल पीरियड कहा जाता है आपके डेवलपमेंट का। ये बात मैंने आपको पढ़ाई थी। तो यही बात इसके अंदर हो रही है कि अगर उसके किसी प्रकार के ऐसे सिद्धांत है तो उनको जानना चाहिए, उसको आगे बढ़ाना चाहिए। तो दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या कर रहा है, तो आंसर पहला इसके अंदर <clears throat> आपका सही हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनसीएफ 2005, एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर यानी कि प्राइमरी लेवल पर गणित पाठ्यक्रम को डैश पर सबसे कम केंद्रित करना चाहिए। देखिए एनसीएफ 2005, आ, इस बार मैंने एनसीएफ नहीं पढ़ाया, वरना हर बार सीटेट के अंदर पढ़ाता हूँ, चाहे तो पुराने वाला देख लेना, कहोगे तो एक बार मैं भी इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो किस पर सबसे कम ध्यान बात करने की केंद्रित करता है, ठीक है, ये बात करता है आपका प्रासंगिक गणितीय शब्दावली के विकास की बात करता है, बिल्कुल ठीक बात है भाई। जो भी रिलेवेंट मैथमेटिकल वोकैब है, जोड़ घटा गुणा भाग असेंडिंग डिसेंडिंग, इन सभी का बच्चों का विकास करना चाहिए, उसकी बात करता है। दिक स्थान संबंधी समझ के विकास की बात करता है, बिल्कुल ठीक बात है। स्पेशल अंडरस्टैंडिंग को ज्यादा डेवलप करने की बात करता है, जो आपने हावर्ड गार्डनर के अंदर आपका स्पेशल इंटेलिजेंस सुना होगा, जहां पर आदमी अपने अमूर्त तथ्यों के आधार पर चिंतन करता है। और मैथमेटिक्स की प्रकृति कैसी होती है, तार्किक होती है, तो बच्चा इसमें तर्क करता है मैथ्स के अंदर, ठीक है। तो मैथ्स का नेचर होता है आपका, तो इसमें इस प्रकार की स्पेशल अंडरस्टैंडिंग को बढ़ावा देने की बात करता है। इसने कहा किस पर कम केंद्रित करता है, पर प्रतिमानों की पहचानों की बात करता है, बिल्कुल ठीक बात है। पैटर्न तो आपको एनसीईआरटी के अंदर दिए हुए, एनसीईआरटी के अंदर कई चैप्टर है आपके पैटर्न के नाम से, ठीक है, और वहां पर क्वेश्चन भी आते हैं मैथमेटिक्स के अंदर। एक आपका न्यूमेरिकल के अंदर आ जाता है, कोई पैटर्न दे देता है, ठीक है, पजल्स दे देता है, जिसको आप लोग कभी कभी रीजनिंग का क्वेश्चन कह देते हो, और एक आपका Pedagogy के अंदर आता है, ठीक है। तो इसको हल, इसकी पहचान करनी है, बिल्कुल ठीक है। समस्याओं को हल करने के लिए मानक कलन विधियों का उपयोग करना चाहिए। देखिए जो आपके एल्गोरिथम मेथड है ये बच्चे की क्रिएटिविटी को खत्म करते हैं, इसलिए सबसे कम केंद्रित ध्यान आपके एल्गोरिथम मेथड पर करता है। फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। एल्गोरिथम मेथड क्या काम करते हैं, समस्या के एक ही समाधान की तरफ आपको बढ़ावा देते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो फोर्थ आंसर यही सही हो जाएगा नेगेटिव का। अगला और लास्ट क्वेश्चन हमारा लास्ट है, हाँ, अगला और लास्ट क्वेश्चन है हमारा। इसके बाद आप लोग अपना स्कोर बताना, ईमानदारी से अपना स्कोर बताना, ताकि मुझे एक फीडबैक मिल जाए कि आपका स्कोर कितना आ रहा है, ताकि मेरी ये जो अगली क्लास है तो मुझको उसके अकॉर्डिंग हेल्प मिल जाए कि भाई मुझे आपका लेवल किस प्रकार से रखना है, ठीक है। तो ईमानदारी से बताना। अगला क्वेश्चन आपके सामने लास्ट क्वेश्चन है 66। अभिकथन यानी कि एजर्शन आपको दिया हुआ है कि विद्यालयों को ऐसी शिक्षण शास्त्रीय प्रविधियों को बढ़ावा देना चाहिए, उन्हीं के बारे में तो हम लोग पढ़ रहे हैं, कौन कौन सी उसको पेडागोजिकल स्ट्रेटेजी को अपनाना चाहिए जो केवल सीखी गई सामग्री के पुनरुत्पादन पर जोर ना दे, ठीक है, जो सीखी गई पुनरुत्पादन पर उस पर जोर ना दे, यानी जो बच्चे ने चीजें सीखी है बार बार उसी को रिपीट ना करे, यानी बार बार उसकी ड्रिल एंड प्रैक्टिस ना करे। तो बिल्कुल ठीक बात है, स्कूल को ऐसी पेडागोजिकल स्ट्रेटेजी को बढ़ावा देना चाहिए। ये बात क्या है, ठीक है आपकी। संवेग और संज्ञान आपके क्या है, एक दूसरे से पृथक है, गलत, एक दूसरे से पृथक यानी अलग अलग नहीं है, एक दूसरे से रिलेटेड, यानी कि एक दूसरे से आपके संबंधित रहते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। जब तक आपको ये नहीं पता होगा कि किस जगह पर कौन से इमोशन का यूज करना है तो आपका जो कॉग्निशन है वो ठीक नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आपका ये गलत है, तर्क गलत है, अजर्शन ठीक है, तो ए सही है लेकिन आर गलत है। थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहां पर आपकी संपूर्ण क्लास मैंने करा दी, जिसके अंदर मैंने आज आपको मोस्टली जितनी भी क्वेश्चन थे वो सिर्फ आपके स्टूडेंट और जो टीचर का रिलेशन होता है और जो बच्चों पर आधारित आपके क्वेश्चन है वो आज की क्लास के अंदर मैंने आपको कराया। इसके बाद संपूर्ण क्लास आपकी हिंदी की भी आएगी, इंग्लिश आएगी, ईवीएस आएगी, ईवीएस की एनसीईआरटी और Pedagogy आएगी, उसके अलावा आपकी सोशल साइंस आएगी, साइंस आएगी और आपकी मैथ्स Pedagogy आएगी, ठीक है। तो ये अब जो आप लोग अब जितनी Pedagogy पढ़ोगे वो Pedagogy इस Pedagogy से बिल्कुल अलग पढ़ोगे, आपको अलग ही प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो अब आपके सामने संपूर्ण क्लास आने वाली है, ठीक है। ये ऐसी Pedagogy अब आपको देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि आज ये वाली हमने कंप्लीट कर दी जो हमारे इस पॉइंट पर आधारित थी आपकी, ठीक है। अब आप लोग मुझे स्कोर बता दीजिए, आपका स्कोर कितना हुआ और आपको क्लास कैसी लगी वो भी जरा कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि आपको क्लास कैसी लगी। I hope आपने इंजॉय किया होगा। अगर इंजॉय किया हुआ तो क्लास को लाइक कर देना, अपने दोस्त यार के पास शेयर जरूर कर दिया करो, अपने दोस्तों को जरूर बता दो कि भाई ऐसे ऐसे क्लास चल रही है, कर लो, पास हो जाओगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो डेली आप लोगों को मेरे 8 पी एम 8 बजे क्लास मिलती है वो आपको मिलती रहे, ठीक है। कोर्स चाहिए, सभी सब्जेक्ट आपको अभी भी पढ़ने हैं तो आप लोग पढ़ सकते हो, कंटेंट इसके अंदर आपको मिल जाता है, ठीक है। फिर कोई भी एक रुपया लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। अब आप लोग बताइए भाई कितना आपका स्कोर हुआ है, जरा मैं एक एक करके नजर पढ़ लूँ, मेरा गला भी थोड़ा बैठ गया, ठीक है। ठीक है भाई, ईमानदारी से बताना भाई आपका, ठीक है। हाँ, निरंजन मिश्रा के है 59, ठीक है भाई आपके। सपना यादव के भी है, गुड नाइट बोलिए। प्रदीप शुक्ला के है 60 नंबर है, दीप मेहरा के 53 है, ठीक है। सर बीपीएससी टीचर के लिए नया बैच कब आएगा? सीटेट के बाद कर दूंगा मैं, ठीक है। प्रिया कुमारी के 63 है, अपूर्वा गोडसे के 62 है, जनार्दन सिंह के 60 है। यार कितनी बढ़िया है, आप लोग जो 60 60 प्लस ला रहे हो, तैयारी बहुत बढ़िया है, ठीक है। राजीव कुमार 61 है, भास्कर कुमार 62 है, सफूरा नाज 6, अच्छा ये 6 लिख रही है, 60 लिख रही है। साक्षी रोय 62 है, अक्षय यादव 46 है। पहला बच्चा आया जो 60 से कम आया, वरना तो ज्यादातर बच्चों का आपके 60 प्लस आ रहे हैं। इसका मतलब जो ये वाली Pedagogy के इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं उसके अंदर आपको मुझे नहीं लग रहा दिक्कत होने वाली है, ठीक है। उसके अलावा भाई चांदनी कुमारी के 62 है, शोभा रानी के 63 है, वेरी गुड भाई। मोनिका पटेल 61 है, कुमकुम गुप्ता 62 है, ठीक है। और उसके अलावा अशोक राय आपके 60 है, बिहारी लड़की 61 है। कैसे कैसे नाम लिखते हो भाई। स्मृति यदुवंशी के 64 है, परवेश फैक्ट के आपके 65 है, अनीता मीना 63 है, सिंकी यादव 53 है। पहला बच्चा आया आपका, दूसरा बच्चा जो 60 से नीचे है, वेरी गुड भाई, आपका <laughs> स्कोर आपका अच्छा है। चलिए कल मिलता हूँ आप लोगों से 8 बजे किसी दूसरी क्लास में, तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना और टेंशन मत लेना बिल्कुल भी अपने एग्जाम के लिए। Thank you.